एकाएक शकुन को लगा जैसे प्यास के मारे उसका गला सूख रहा है। सर्दी में कभी रात में प्यास नहीं लगती, पर आज तो प्यास के मारे गला जैसे चिपक सा गया है और इतनी देर से उसे पता ही नहीं चला। शकुन उठी, उसने बत्ती जलाई और पानी पिया। लौट कर उसने देखा बंटी सोया हुआ है, गर्दन तक रजाई ओढ़े। एकाएक उसे लगा जैसे बंटी नहीं अजय सो रहा है। कितना मिलता है उसका चेहरा, केवल चेहरा ही। बहू जी मत चढ़ाओ इतना सिर, आखिर औलाद तो उसी बाप की है। वे खड़े खड़े थालियां फेंकते थे और ये कटोरी। कभी कभी आश्चर्य होता है कि कैसे आदमी एक छोटे से अणु में अपना चेहरा, मोहरा, आदत, स्वभाव, संस्कार सब कुछ अपने बच्चे में सरका देता है। बंटी को देखकर ही एक बार वकील चाचा ने कहा था, और एक अजीब सी बेचैनी शकुन के मन में घुलने लगी। केवल बेचैनी ही नहीं, एक खींच, एक हल्का सा आक्रोश। सारी जिंदगी अजय शकुन को, शकुन के हर काम और बात को, उसके सोचने और उसके रवैये को गलत ही तो सिद्ध करता रहा है। शकुन बहुत स्वतंत्र है, शकुन बहुत डोमिनेटिंग है, शकुन ये है, शकुन वो है। पता नहीं गलत कौन था, वो या अजय, जो भी हो, पर सात साल तक गलत होने के अपराध बोध को उसने किसी न किसी स्तर पर हर दिन ही झेला है। और अब ये बंटी ठीक उसी तरह उसे गलत और अपराधी सिद्ध करने पर तुला हुआ है और शायद सारी ज़िंदगी उसे गलत ही सिद्ध करता रहेगा, ठीक उसी तरह जैसे। पर नहीं, अब वो सब कुछ पहले की तरह अपने ऊपर ओढ़ती नहीं चली जाएगी। बंटी उसके और अजय के बीच सेतु नहीं बन सका तो वो उसे अपने और डॉक्टर के बीच में बाधा भी नहीं बनने देगी। लेकिन तब और शकुन ने खट से बत्ती बुझा दी। मन के सारे संशय, सारी दुविधाएं चारों ओर फैले हुए अंधेरे में ही डूब जाएं। बस। बंटी सवेरे सोकर उठा तो जाने कैसी निरीहता उसके चेहरे पर छाई हुई थी। एक अजीब सा सहमापन, एक अजीब सी बेबसी। कहाँ, ये तो बिल्कुल बंटी है, इसमें अजय कहाँ है? हर बात के लिए उस पर निर्भर करने वाला बंटी, उसी का पाला पोसा और बड़ा किया हुआ बंटी। अजय तो शकुन के सामने कभी इतना निरीह, कभी इतना बेबस हुआ नहीं। और रात में हल्के से आक्रोश की जो परतें मन पर जमी थीं, बंटी की उस निरीहता के सामने सब एक एक करके बह गईं। पर अब बंटी में अजय को देखकर एकाएक कुछ निर्णय ले डालने का जो एक रास्ता शकुन को दिखाई दिया था, वो फिर जैसे कहीं गुम हो गया। और शकुन जहाँ थी वहीं लौट आई, उतनी ही परेशान, उतनी ही दुविधाग्रस्त। अपनी परेशानी के क्षणों में आजकल उसे बस डॉक्टर ही याद आते हैं। किस सहजता और आसानी से वो उसकी हर समस्या और परेशानी को अपने ऊपर ओढ़ लेते हैं और उसे मुक्त और निर्द्वंद कर देते हैं। पर बंटी को लेकर कल चाहे शकुन को परेशान देखकर डॉक्टर ने कुछ न कहा हो, लेकिन उन्हें क्या बुरा नहीं लगेगा? उन लोगों ने शादी की तारीख तय की थी और उस खुशी में ही शकुन ने सबको अपने घर बुलाया था, पर बंटी ने और तब से ही मन जाने कैसी कैसी शंकाओं से भरा हुआ है। बंटी की बात तो डॉक्टर से भी नहीं कर सकती, जिस तरह बहुत चाहने पर भी वो कभी अजय की कोई बात नहीं कर पाई। कंपनी बाग से लौटने के बाद उस दिन बंटी जिस तरह रोया था और उसके बाद से जिस तरह वो कटा कटा रहता था, डॉक्टर को लेकर जिस तरह एक मासूम सा विरोध उसके मन में उफनता रहता है, शकुन सब समझती है। पर जाने कैसा एक आश्वस्त भाव उसके मन में समाया रहता था इन दिनों कि उसने सोच लिया था कि सब ठीक हो जाएगा। बस जहाँ तक संभव होता वो बंटी को डॉक्टर से बचा कर रखती। पर कल जैसे उसके उस आश्वस्त भाव में एक दरार सी पड़ गई। लेकिन आश्वस्त भाव में ही नहीं, जैसे उसके और डॉक्टर के बीच में भी कहीं कोई अनदेखी अनजानी सी दरार पड़ गई, जिसे वो महसूस कर रही है, जो उसे भीतर ही भीतर कचोटे डाल रही है। सचमुच यदि ऐसा हुआ तो डॉक्टर का अध्याय तो समाप्त हुआ और ऐसी पूर्णता के साथ समाप्त हुआ कि उसे अब वो अपने सामने भी नहीं खोलते, चाहे तो भी नहीं खोल सकते। पर उसका अध्याय कहीं कुछ समाप्त नहीं हुआ। अपनी अगली कड़ी के साथ जो का त्यों उसके साथ चिपका हुआ है, वो कभी समाप्त भी नहीं होगा। अजय ने तो अपनी स्लेट पर से उसका नाम, उसका अस्तित्व धो पोछ कर एक नई ज़िंदगी शुरू कर दी है, शायद बहुत सुखी, बहुत भरी पूरी, पर उसकी स्लेट को तो। और फिर अजय को लेकर मन में ढेर ढेर कटुता उभर आई। साथ ही ख्याल आया कि बंटी यदि सहज ढंग से अपने को उसके और डॉक्टर के बीच में से समेट नहीं लेता तो वो उसे अजय के पास भेज देगी। अजय उसे ले जाना भी तो चाहते थे। अब क्या हुआ? इधर तो न कोई खबर न कोई सूचना, लेकिन वो भेज देगी। बंटी को दरार ही बनना है तो मीरा और अजय के बीच में बने। अजय भी तो जाने कि बच्चे को लेकर किस तरह की यातना से गुजरना होता है, कि पुरानी स्लेट इतनी जल्दी और आसानी से साफ नहीं होती। पर तभी बंटी का वो निरीह, सहमा और बेबस सा चेहरा उभर आया। मम्मी, मैंने तो पापा से कह दिया कि मम्मी के बिना मैं कहीं जा ही नहीं सकता। मम्मी, मैं तुम्हें कभी कभी नहीं छोड़ूंगा। मत रो मम्मी, मत रो प्लीज़। और शकुन रो पड़ी, फूट फूट कर रोती रही। इस यातना से डॉक्टर भी उसे कैसे उबारेंगे? उसके पास ऐसा कोई सुख नहीं, पर ऐसी यातना जरूर है जिसे वो किसी के साथ शेयर नहीं कर सकती। इस समय डॉक्टर के बगल में बैठकर भी शकुन का मन कहीं से हल्का नहीं हो पा रहा था। बार बार बात शुरू होती और जैसे बीच में ही टूट जाती। पता नहीं डॉक्टर क्या सोच रहे हैं, पर शकुन को लग रहा है कि जैसे उन दोनों के बीच कहीं कोई है, शायद बंटी, बंटी के बहाने शायद अजय। क्या बात है, तुम कुछ परेशान नजर आ रही हो शकुन? कह दे शकुन। पर क्या कहे कि बंटी डॉक्टर और उसके संबंध को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है, कि उसे बहुत दिनों से इस बात का आभास था, पर बंटी को लेकर परेशान हो।
इतनी देर से जिस प्रसंग को बचा रही थी, आखिर वो आ ही गया। शकुन के चेहरे पर एक अजीब सी बेबसी उभर आई, जैसे वो कोई अपराध करते हुए पकड़ ली गई हो। देखो शकुन, बंटी थोड़ा प्रॉब्लम बच्चा है तो उसकी प्रॉब्लम को तो झेलना ही होगा। शकुन को लगा डॉक्टर जैसे कह रहे हों, इन्फ्लुएंजा है तो बदन में तो दर्द होगा ही। इन बातों पर कहीं इस तरह बात की जाती है? और क्या प्रॉब्लम बच्चा है, पागल है, उसका दिमाग खराब है या कि? पर नहीं, डॉक्टर से वो अपेक्षा ही क्यों करती है कि उसी की तरह सदैव होकर उसकी माँ बनकर बंटी के बारे में सोचें। डॉक्टर तो शायद बाप बनकर भी नहीं सोच सकते। पर इसमें इतना परेशान होने की क्या बात है, ये तो बहुत स्वाभाविक है। क्या? एकाएक शकुन चौंकी। डॉक्टर कहीं अजय की ओर तो संकेत नहीं कर रहे? पर उसने तो आज तक डॉक्टर से कभी अजय की कोई बात ही नहीं की, वो कर ही नहीं पाई। ये बंटी का रवैया, तुम्हारे साथ अकेले रहते रहते वो बहुत पजेसिव हो गया है और किसी और को तुम्हारे साथ देख नहीं सकता। तुम किसी और को। और शकुन के मन में कहीं बहुत पहले कहा हुआ वकील चाचा का एक वाक्य तैर गया, तुम जानती हो अजय बहुत ईगोइस्ट भी है और बहुत पजेसिव भी। अपने आप को पूरी तरह समाप्त करके ही तुम उसे पा सको तो पा सको, अपने को बचाए रखकर तो उसे खोना ही पड़ेगा। वो अपने को समाप्त नहीं कर सकी थी, इसीलिए उसे शायद अजय को खोना पड़ा। समाप्त तो अभी भी अपने को नहीं कर सकेगी। अब अपने को समाप्त करने का मतलब है अपने और डॉक्टर के बीच का सब कुछ समाप्त कर देना। पर ये तो शकुन का मन कहीं बहुत गहरे में डूबने लगा। तुम्हें बहुत ही धीरज से काम लेना चाहिए। जानती हो, इस तरह बच्चों के साथ सख्ती करने से वो एकदम चुप्पे हो जाएंगे। बहुत ही सबमिसिव और सहमे हुए और नरमाई से पेश आने से वे उद्दंड हो जाएंगे। डॉक्टर जैसे किसी रोगी को उपचार बता रहे हों, केवल उपचार ही था या कुछ और भी। बंटी में संतुलन लाने के लिए पहले तुम्हें अपने में संतुलन लाना होगा, पर तुम खुद बहुत समझदार हो शकुन। शकुन ने कुछ ऐसी नज़रों से डॉक्टर की ओर देखा मानो इन शब्दों के भीतर की बात को जान ले, असली बात को जान ले। पर डॉक्टर के चेहरे पर कहीं भी तो कुछ नहीं था, कोई शिकन नहीं, कोई छाया नहीं, या कि शकुन की दृष्टि ही धुंधला गई है, कुछ भी देखने की सामर्थ्य उसमें नहीं रही है। वो क्या करे, छलनी हुआ मन सहज भाव से कुछ भी ग्रहण नहीं कर पाता। उसकी आंखें छलछला आईं। डॉक्टर ने बहुत स्नेह से शकुन की पीठ सहलाई तो एक बार मन हुआ वो अपने को डॉक्टर की बाहों में छोड़ दे। तो क्या सचमुच ही डॉक्टर के मन में बंटी को लेकर कोई नाराजगी नहीं, कोई दुर्भावना नहीं? डॉक्टर के उस स्पर्श ने अनायास ही उसके भीतर की गांठ को धीरे से खोल दिया। लेकिन शकुन है कि चाहकर भी जैसे कुछ कह नहीं पा रही है। लेकिन क्या?
तुम नहीं समझोगे डॉक्टर। बंटी बंटी ने अजय को ज्यों का त्यों इनहेरिट किया है। वो कभी मेरे साथ तुम्हें बर्दाश्त नहीं कर सकेगा, मैं जानती हूँ। शकुन को लगा अब वो सारी दुविधा खोल कर रख देगी। तो क्या हुआ? पर शकुन से कुछ भी नहीं कहा गया। जाने कैसी लक्ष्मण रेखा है ये, अपने अहम या स्वाभिमान की, या कि अपने कंगलेपन और अपमान की, कि इसके पार वो किसी और को नहीं आने देना चाहती। क्या बताए कि आगे क्या हो सकता है या कि पहले क्या हुआ था। देखो शकुन, तुम अपने पति की रोशनी में बंटी को देखोगी तो शायद कुछ गलत कर बैठो। मैं जानता नहीं, पर सोच सकता हूँ कि उनके लिए शायद तुम्हारे मन में कटुता होगी, अनजाने ही तुम उसी कटुता को, पर यह ठीक नहीं होगा। और फिर सारी बात को जैसे समाप्त करते हुए बोले, अच्छा तुम बंटी की बात मुझ पर छोड़ दो, इस बात को लेकर अब तुम्हें ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बंटी की बात कैसे छोड़ी जाए ये शकुन नहीं जानती। ये भी नहीं जानती कि सारे समय अपने काम में व्यस्त रहने पर उसके लिए समय कहाँ है। पर इस समय जैसे उसे किसी ऐसे के आश्वासन की ज़रूरत थी, किसी ऐसे सहारे की जो उसके थके हारे मन को संभाल ले, जिस पर वो अपना सब कुछ छोड़कर निश्चिंत हो जाए। बड़ी देर से भीतर ही भीतर एक आवेग था जो घुमड़ रहा था। अपने को डॉक्टर की बाहों में छोड़ते ही जैसे वो फूट पड़ा। डॉक्टर उसकी पीठ उसके कंधे सहलाते रहे, उसे सांत्वना देते रहे। क्या था उन सांत्वना भरे शब्दों में, उस स्नेह भरे स्पर्श में कि शकुन को लगा जैसे उसके भीतर से सारे तनाव अपने आप ढीले होते जा रहे हैं, सारे द्वंद्व अपने आप गलते जा रहे हैं। कहीं भी तो कुछ नहीं, सभी कुछ तो सहज और सुगम हो उठा। सारा रास्ता अकेले अकेले चलकर, सारी परेशानियों से अकेले अकेले लड़कर भी तो ऐसा आत्मविश्वास और ऐसी शक्ति तो उसने अपने भीतर कभी महसूस ही नहीं की, जो आज अपने को पूरी तरह डॉक्टर के हवाले करके वो महसूस कर रही है। अपने को पूरी तरह देकर निर्द्वंद भाव से समर्पित करके आदमी कितना कुछ पा लेता है। मम्मी की शादी हो गई। यूँ शादी जैसा कुछ भी नहीं हुआ था, ना बाजा ना गाजा, ना हाथी ना घोड़ा, ना आतिशबाजी, पर जो कुछ भी हुआ बंटी ने अपनी आंखों से देखा है, शादी के बीच में रहकर देखा है। फिर भी जाने क्यों उस दिन कुछ भी महसूस नहीं हुआ था। लेकिन आज सर्दी की सांझ के इस धुंधलके में खुली छत पर अकेले लेटे जैसे फिर मम्मी की शादी हो रही है, बाहर नहीं बंटी की अपने भीतर हो रही है, मन की परतों पर। और इस बार बंटी केवल देख ही नहीं रहा, महसूस भी कर रहा है। हल्की सी सजावट ओढ़े क्लब का लॉन, परिचित अपरिचित चेहरों के बीच हंसी मजाक, खाना पीना, बधाई हो मुबारक हो, अरे बंटी मिठाई खाओ बेटे, अपनी मम्मी की शादी की मिठाई खाओ। कितने बच्चे जाने, कितनी आवाज़ें थीं, कितनी बातें थीं। आज तो सब मिलजुल कर केवल एक शोर भर रह गई हैं। उस दिन सारे लॉन के पेड़ पौधों पर लाल पीली बिजली के फूल खिले थे, न जाने कितने फूल।
जिनसे रंगीन रोशनी झर रही थी। इस समय भी वो आंखें बंद करे या खोले, चारों ओर फैले हुए वे फूल झिलमिलाते नजर आ रहे हैं। और फूल ही क्यों, या की शादी की वो सांझी क्यों, शादी के पहले की भी तो बहुत सी बातें हैं जो पहले केवल बाहरी हुई थीं, पर इस समय एक साथ मन में डूबती उतराती आ रही हैं। और कितना साफ है वो सब, जैसे अभी अभी हो रहा है। लगता ही नहीं कि वो सब तो हो चुका, लग रहा है जैसे तब हुआ ही नहीं था, बस अभी हो रहा है, बिल्कुल अभी। बंटी अपने टेबल पर बैठा होमवर्क कर रहा है और मम्मी कॉलेज की फाइलें देख रही हैं। तभी गोद में गुड़िया को लटकाए पीछे वाले दरवाजे से टीटू की अम्मा घुसी। मम्मी थोड़ा चौंकी, अरे आप, कहिए कैसे आना हुआ, बैठिए। क्या बताऊं बहन जी, पड़ोस में रहकर भी कभी आना नहीं होता। दोपहर को घंटा आध घंटा निकल भी जाए, पर सवेरे शाम को तो पलक झपकने की भी फुर्सत नहीं मिलती। फिर उसकी ओर देखकर बोली, अब आपके बंटी को देखो कैसा चुपचाप पढ़ रहा है। एक हमारे बच्चे हैं, चौबीस घंटे घर में महाभारत मचा कर रखते हैं। टीटू नहीं आया अम्मा? इस घर में आकर अम्मा कैसा मीठा मीठा बोल रही हैं, तभी तो पूछने की हिम्मत हुई। टीटू कहाँ आएगा, वहाँ कैरम जो जमी हुई है। बंटी जाओ तो बेटे, फूफी से कहो कि चाय बनाए। नहीं बहन जी, मैं तो पीकर आई हूँ, और यूँ सच पूछो तो आज तो मिठाई खाने आई हूँ। मुझे तो कल रात को ही इन्होंने आकर खुशखबरी सुनाई, बोले तुम जाकर बधाई तो दे आओ। यूँ आना जाना चाहे बच्चों तक ही सीमित है, फिर भी पड़ोसी तो हैं ही। और अम्मा के चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कान फैल गई। मम्मी का चेहरा इतना लाल क्यों हो गया? पहले जब डॉक्टर साहब को एक दो बार देखा तो सोचा कोई बीमार होगा, पर जब बंटी ने बताया कि कोई बीमार नहीं है तो सोचा भाई आते होंगे। मम्मी चुप, बस केवल उनकी एक उड़ती सी नज़र बंटी ने अपने चेहरे पर महसूस की। मेरी तो बहन जी, आप जानो दूसरों के घरों में ताक झांक करने की आदत ही नहीं है। अब पड़ोस में रहते हैं तो दिखता तो सभी कुछ है, पर इधर उधर कोई पूछताछ करूं, कुछ कहूं सुनूं, ऐसा मेरा स्वभाव ही नहीं। फिर आप पढ़ी लिखी ठहरी, प्रिंसिपल ठहरी, सो तरह तरह के लोग आएंगे ही आपके पास। मम्मी तो जैसे बुत बन गई हैं। बंटी तो बहुत खुश होगा, बेचारा अकेला डाँव डाँव डोला करे था। मुझे तो सच बड़ा तरस आता था, अब पापा भी मिल जाएंगे और भाई बहन भी। अनायास ही उसकी नज़रें मम्मी से जा टकराई थीं। पता नहीं क्या था उन नज़रों में कि वहाँ और बैठा नहीं रह सका। रात में मम्मी उसे समझा रही थी, तुझे अच्छा लगेगा बंटी, वहाँ बहुत अच्छा लगेगा बेटे। मम्मी ने जितनी बातें कहीं बंटी सब सुनता गया, बिना एक भी प्रश्न किए, बिना जरा भी विरोध किए। बस पापा का चेहरा बराबर आंखों के सामने कौंधता रहा था। बंटी अपने पलंग पर पड़ा है, गर्दन तक रजाई ओढ़े। कमरे में अंधेरा है, सिर्फ मम्मी टेबल लैंप जलाकर अपनी मेज पर कुछ लिख रही हैं। मम्मी हमेशा किसी ना किसी काम में लगी ही रहती हैं आजकल। बंटी को खाने के लिए कहती हैं तो खा लेता है, दूध पीने के लिए कहती हैं तो दूध पी लेता है, जब पढ़ने के लिए कहती हैं तो पढ़ने बैठ जाता है। आधे अंधेरे आधे उजाले में बैठी कैसी लग रही है मम्मी, एकाएक मन में कौंधा, बंगाल की जादूगरनी।
फूफी ने ही सुनाई थी कहानी या शायद पढ़ी थी। उसके आधे शरीर से अंधेरा फूटता था और आधे शरीर से उजाला। जाने कैसा भय मन में समाने लगा। जिस दिन से डॉक्टर साहब वो जादू वाली शीशी इस घर में रख गए हैं, बंटी के मन में एक अजीब सा डर कुलबुलाता रहता है। एक बार तो हिम्मत करके उसने उस शीशी को ढूंढा भी था, सारी दराजें सारी अलमारी पर नहीं मिली। जादू की चीज़ें जादू के ढंग से ही छिपाई जाती हैं शायद। एकाएक मम्मी ने टेबल पर झुकी हुई गर्दन ऊपर उठाई और घूम कर बोली, बंटी। बंटी ने खट से आंखें बंद कर लीं। वही परिचित स्वर, अपनी मम्मी का स्वर, तो मन का डर धीरे धीरे बहने लगा। सो गया बेटा? मम्मी पास आई और एक बार रजाई को ठीक से उसके चारों ओर लपेट दिया। फिर उसी के पलंग पर बैठकर धीरे धीरे उसका माथा उसके गाल सहलाती रही। बंटी को लगा जैसे बिना बोले ही मम्मी फिर आश्वस्त कर रही हैं, तुझे अच्छा लगेगा बंटी, वहाँ तुझे अच्छा ही लगेगा। मम्मी के इस स्पर्श से ही बंटी के मन के भीतर ही भीतर तेजी से कुछ पिघलने लगा। एक बार मन हुआ रजाई उतार कर फेंक दे और मम्मी से लिपट जाए, पता नहीं मम्मी को आश्वस्त करने के लिए या खुद आश्वस्त होने के लिए। पर उमड़ते आवेग को उसने होंठ भींच कर रोक लिया। बहू जी, फूफी की आवाज़ कैसी बदली हुई है। एक बार मन हुआ कि आंख खोल कर देखे कि ये फूफी ही बोल रही हैं। क्या बात हो गई फूफी, मम्मी कितना मीठा बोल रही हैं। बहुत दिनों से उसने मम्मी की ऐसी मीठी आवाज़ ही नहीं सुनी। इतने साल आपकी नौकरी कर ली बहू जी, अब भगवान की नौकरी करेंगे और क्या। कुछ बात भी बताओगी? फूफी चुप, रो तो नहीं रही पर किसी तरह की भी तो कोई आवाज़ नहीं आ रही। तुम भी मुझसे नाराज़ हो फूफी? मम्मी की आवाज़ जैसे पिघल कर थरथरा रही है। अरे हम नौकर आदमी, हम कैसे नाराज़ होंगे, पर भगवान ने जीभ दी है तो बोलेंगे ज़रूर। आप सौ जूता मारेंगी तो हमको तनिको चिंता नहीं करेंगे, पर बोले बिना हमसे रहा नहीं जाएगा। बंटी का मन फिर जाने कैसा कैसा होने लगा। अब आप जो कर रही हैं बालक बच्चा को लेकर, सो आपको शोभा देता है? बड़े आदमियों की बड़ी बात, मुंह पर कौन बोलेगा और काहे बोलेगा, पर फूफी तो मुंह पर ही बोलेगी। अब फूफी भी शादी वाली बात ही कहेगी, मम्मी का शादी करना बुरी बात है। आप तो जानती हैं साहब को लेकर हमारे मन में आज भी कैसा गुस्सा है, पर आप भी वही सब करेंगी, हमसे नहीं देखा जाएगा ये सब। मम्मी ज़रूर बैठी बैठी होंठ काट रही होंगी। मम्मी से जब जवाब देते नहीं बनता तो बस यूं ही होंठ काटती हैं। जवानी यूं ही अंधी होती है बहू जी, फिर बुढ़ापे में उठी हुई जवानी महासत्यानाशी। साहब ने जो किया तो आपकी मट्टी पलीद हुई, अब आप जो कर रही हैं इस बच्चे की मट्टी पलीद होगी। चेहरा देखा है बच्चे का कैसा निकल आया है, जैसे रात दिन खुलता रहता हो भीतर ही भीतर। फूफी, एक सख्त सी आवाज़ कमरे को चीरती हुई इस कोने से उस कोने तक गूंज गई। एक क्षण को बंटी भीतर ही भीतर सहम गया। देखो फूफी, मैं तुम्हारी बहुत इज्जत करती हूँ, अपनी माँ से भी ज़्यादा, पर माँ को भी मैंने कभी अपने बातों के बीच में नहीं बोलने दिया। मुझे याद नहीं कि वे कभी बोली हूँ।
एक क्षण को मम्मी रुकी। यह अधिकार तो मैं किसी को दे ही नहीं सकती। हमने कहा ना बहू जी, आप हमें हरिद्वार भिजवा दो बस। तुम जिस दिन जाना चाहो मैं इंतजाम करवा दूंगी। तुम यहाँ से जो कुछ भी ले जा सकती हो, इस घर पर तुम्हारा उतना ही अधिकार है जितना मेरा। और तो क्या कहूँ। मम्मी के स्वर में अजीब सी नरमाई आ गई। नरमाई नहीं, जैसे मम्मी थक गई हों। तो क्या फूफी चली जाएगी? बिना फूफी के कैसे रहेगा वो? रह सकता है कभी? मम्मी ने उसे क्यों नहीं समझाया कि फूफी तुम्हें वहाँ भी अच्छा लगेगा, वहाँ भी बहुत अच्छा लगेगा। कल वो समझाएगा फूफी को। फूफी मम्मी की बात चाहे माने ना माने, उसकी बात नहीं टाल सकती। फूफी तो उसके बिना कैसे रहेगी, और अगर फूफी ना रुकी तो? खट। मम्मी ने शायद उठकर टेबल लैंप बंद कर दिया। बंद आंखों ने भी महसूस किया कि कमरे का अंधेरा खूब गाढ़ा हो गया है। बंटी ने आंखें खोली। घुप अंधेरे में भी डूबी हुई मम्मी की आकृति बहुत धुंधली सी दिखाई दी। धीरे से वो भी बगल वाले पलंग की रजाई में दुबक गई। फूफी के जाने के बाद बंटी के मन में बहुत कुछ उखड़ बिखर गया और मम्मी की शादी के बाद इस घर में बहुत कुछ उखड़ बिखर गया। एक दिन में ही इस घर का बहुत सा सामान उस घर में समा गया। सोमवार को इस घर की मम्मी भी उस घर में जाकर समा जाएंगी। किसी ने कह दिया कि सोमवार शुभ दिन है, सो मम्मी रुक गई। फूफी नहीं समा सकी तो हरिद्वार चली गई। बंटी है कि जानता है वहाँ समा पाएगा या नहीं। पहले मम्मी ने समझाया था तो बंटी समझ गया था, पर फूफी ने जाकर सब कुछ गड़बड़ा दिया। फूफी के बिना तो उसे कहीं भी अच्छा नहीं लगेगा, यहाँ भी नहीं और वहाँ तो बिल्कुल नहीं। जब से फूफी गई है तभी से फूफी का जाना आंखों के सामने तैरता ही रहता है। जाते जाते भी कैसे फूफी रसोई के बर्तन धो धोकर जमाती रही थी। बंटी कभी मजाक करता था, फूफी बुलाकी राक्षस की जान तोते की टांग में बसती थी, तेरी जान इस रसोई में बसती है, तुझे किसी दिन मारना होगा ना तो। अरे नहीं बसेगी जान रसोई में तो रोटी नहीं मिलेगी खाने को, समझा? जाने क्यों लगता है जैसे फूफी अभी भी अपनी जान यहीं छोड़कर गई और चौके की जान ले गई। चौके की ही क्यों, बिना फूफी के सारा घर ही तो कैसा हो गया। जब रात दिन फूफी घर में रहती थी तो फूफी का होना पता ही नहीं लगता था, बस फूफी है तो है। पर अब फूफी नहीं है तो सारे समय पता लगता है कि फूफी नहीं है तो नहीं है। प्लेटफॉर्म पर खड़ी है फूफी, एक छोटी सी टीन की संदूकची और उस पर रखी है एक गठरी। मम्मी ने बहुत कुछ देना चाहा पर फूफी ने कुछ नहीं लिया, बस बंटी को अपने से चिपका रखा है। आँख के आंसू हैं कि थम ही नहीं रहे हैं। बंटी फूफी से चिपक कर खड़ा है, आंख में एक भी आंसू नहीं। जो कुछ वो देख रहा है बस देख ही रहा है, पर विश्वास नहीं हो रहा कि फूफी सचमुच जा रही है या कि फूफी उसे छोड़कर जा भी सकती है। उसकी छोटी सी हथेली में फूफी का हाथ है जिसे उसने कसकर पकड़ रखा है और इसीलिए फूफी उसके पास है, उसकी पकड़ में है।
मम्मी ने पर्स खोलकर सौ रुपए का नोट देते हुए कहा, फूफी तुम्हें बंटी की कसम है, इसे रख लो। यूं भी पता नहीं मम्मी आगे क्या कहना चाहती थी। नहीं, हमें पाप में मत डालो बहू जी कसम दिलाकर, हम कुछ नहीं लेंगे। भगवान के दरबार में जा रहे हैं, रुपया पैसा का क्या होगा? देना ही है तो एक वचन दे दो कि हमारे बंटी भैया को जैसा आपने बिसरा दिया है आजकल, वैसा और मत करना। बाप के रहते ये बिना बाप का हो रहा, अब माँ के रहते ये बिना माँ का ना हो जाए। और फूफी ने साड़ी से मुंह छिपा लिया। मम्मी की आंखें छलछला आईं। कैसी बातें करती हो फूफी? इससे आगे मम्मी से कुछ नहीं कहा गया। चपरासी ने भीड़ में फूफी को भीतर ढकेल दिया। सीटी, झंडी, फिर सीटी, भीड़, शोर, बदबू और सबके बीच एक कांपता पसीजता हाथ बंटी की छोटी सी हथेली के बीच में से फिसलता चला गया। बंटी उसे और पकड़कर नहीं रख सका और उसके बाद से जैसे एक एक चीज़ बंटी के हाथ से निकलती जा रही है और अब तो शायद वो किसी को पकड़कर नहीं रख सकेगा। लौटते समय बंटी सुन्न सा मम्मी की बगल में बैठा है। बंटी, मम्मी ने प्यार से उसे अपनी बाह में समेटा कि बंटी एकाएक फूट कर रो पड़ा। फूफी को ले आओ मम्मी, फूफी को ले आओ। रोते नहीं बेटे, थोड़े दिनों में अपने आप आ जाएगी, तेरे बिना वो रह सकेगी कहीं भी। थोड़ी देर पहले प्लेटफॉर्म, सामान और रेल के बीच में ही बंटी को लग रहा था कि फूफी कहीं नहीं जाएगी, वो जा ही नहीं सकती। पर मम्मी के कहने पर भी लग रहा है वो नहीं आएगी, वो कभी नहीं आ सकती। दूसरे दिन स्कूल से लौटकर जब माली की बहू ने खाना दिया तो फूफी का जाना जैसे मन को भीतर तक मत गया। उसे याद नहीं कि स्कूल से लौटने पर किसी और ने कभी उसे खाना खिलाया हो। और क्या, फूफी केवल खाना खिलाती थी? खाने के साथ डांट, डांट के साथ लाड़ और भी जाने क्या क्या तो रहता था। पर इस घर से जा सकती है फूफी? उसका तुलसी का चबूतरा, तार के कोने में सूखती मटमैली सी धोती और चोगे जैसा ब्लाउज, आंगन की दीवार में बनी ताक पर रखे सिंदूर से रंगे पुते उसके हनुमान जी, उसके सरौते की खटखट, उसके पसीने की गंध, उसके बेसुरे गले से निकले गीत की कड़ियाँ, उसकी कहानियों के राजा रानी, भूत प्रेत, जादूगर राक्षस, सब कुछ इस तरह समाया हुआ है इस घर में कि यहाँ से वो जा ही नहीं सकती। पर परसों तो ये घर भी छूट जाएगा, तब फूफी भी पूरी तरह छूट जाएगी। तू ऐसे क्यों रहता है बंटी? मैं सच कहती हूँ तुझे वहाँ अच्छा लगेगा, बहुत अच्छा लगेगा मेरे बच्चे। डॉक्टर साहब तुझे कितना प्यार करते हैं, और भी जाने कितनी कितनी बातें, कितने आश्वासन, कितने। अरे कौन बंटी? आओ आओ बेटे, और चार दिन का साथ है, खेल लो। फिर तो बंटी कोठी में चला जाएगा तो पूछेगा भी नहीं कि टीटू किधर बसता है। मोटर में बैठकर आया जाया करेगा कभी कभी। अब तो खूब ठाट बाट होंगे बंटी के। और अम्मा के चेहरे पर वही मुस्कुराहट, होंठ फैलाकर भी अम्मा मुस्कुराती नहीं है, लगता है जैसे कुछ कह रही हूँ। बंटी जानता नहीं, पर कुछ है जो बंटी को अच्छा नहीं लगता। उस दिन के बाद पाँच छः दिन हो गए यहाँ रहकर भी बंटी टीटू के घर नहीं गया।
आज नए घर में जाना है। शाम को चार बजे से ही शुभ समय है। डॉक्टर साहब ने कल आकर बहुत कहा कि आज ही चलो, रविवार का दिन है, सबकी छुट्टी है, शुभ अशुभ कुछ नहीं होता। क्यों बंटी, आज ही चले ना उस घर में, जो तुम्हारी राह देख रही है। बंटी कुछ नहीं बोला, केवल डॉक्टर साहब का चेहरा देखता रहा। वो सचमुच उसी से पूछ रहे हैं। आंख में कहीं जोत का चेहरा उभर आया। शादी वाले दिन के बाद से उसे देखा ही नहीं, ना मम्मी उस घर गई, ना वहाँ के बच्चों को आने दिया। शायद शुभ समय नहीं था। लो, जब इतने दिन रुक गई तो अब एक दिन की बात है, तुम मानो ना मानो, मैं तो अशुभ बेला में कोई भी काम नहीं करूँगी। शुभ अशुभ क्या होता है, कैसे होता है, बंटी नहीं जानता। बस इतना जानता है कि मम्मी ने मना कर दिया है तो अब वे नहीं जाएंगी। कल जाओ, आज जाओ, क्या फ़र्क पड़ता है, बस जाना है तो जाना है। पर मम्मी का कोई शुभ अशुभ है जो जाने नहीं दे रहा है। पर आज तो अब जाना ही है। बंटी स्कूल से लौट आया। मम्मी ने बचा कुचा सामान भी उस घर में भिजवा दिया। बिना बर्तनों की रसोई, बिना कपड़ों की अलमारियाँ, बिना किताबों और मेजपोश की मेजें, बिना दरी कारपेट के फर्श। खिलौनों की खाली अलमारी देखकर एक क्षण को सारे खिलौने आंखों के सामने घूम गए। पापा के भेजे हुए खिलौने। एकाएक ख्याल आया, पापा तो इस घर का ही पता जानते हैं, अब वे आएंगे तो खबर कहाँ भेजेंगे, उन्हें पता कैसे लगेगा? कितने दिनों से पापा ने ना कोई चीज़ भेजी ना खबर। पापा को पता है कि मम्मी ने शादी कर ली है, हम लोग अब नए घर में रहेंगे। इस बार पापा को गए कितने दिन हो गए? एक, दो, तीन, छः, सात, आठ महीने हो गए। तभी डॉक्टर साहब की कार आकर खड़ी हो गई। डॉक्टर साहब नहीं आए, मम्मी भी आती ही होंगी। बंटी बरामदे की सीढ़ियों पर ही बैठ गया। ढलती धूप में उसका छोटा सा बगीचा खूब लहलहा रहा है। पानी देने वाला मोटा सा पाइप बल खाया हुआ घास में पड़ा है। इधर तो उसने अपने बगीचे में पानी भी नहीं दिया। वहाँ का बगीचा तुझे ही ठीक करना है बेटे, मम्मी रोज याद दिला देती थी और बंटी सुन लेता था बस। कोने में आम का पौधा हरी चिकनी पत्तियां लिए झूम रहा है। जब तुम जवान हो गए बंटी भैया तो ये पौधा भी पेड़ हो जाएगा। ब्याह, बच्चे, बौर, आम, तुम्हें बड़े होकर क्या माली बनना है बंटी भैया, जो इतनी खोजबीन कर रहे हो? थोड़ा बहुत काम कर लिया और छुट्टी करो। खटखट करती मम्मी आई। उनकी शॉल का एक छोर जमीन में घिसट रहा है। साथ में हीरालाल और माली भी हैं। पहले मम्मी कॉलेज से आती थी तो चेहरा कैसा थका थका लगता था। आज लग रहा है जैसे कॉलेज से आई नहीं, कॉलेज जाने के लिए तैयार होकर निकली हैं। मम्मी कैसी खुश खुश रहती हैं आजकल। मांग का सिंदूर चमकता रहता है। पहले दिन मम्मी की लाल लाल मांग उसे बड़ी अजीब लगी थी, अब अजीब नहीं लगती, फिर भी नज़र वहीं जाकर अटक जाती है। तू आ गया बेटे, कुछ खाया तो नहीं होगा, चलो अभी चलते हैं। हीरा लाल एक एक करके सारे कमरे बंद करने लगा। मम्मी बंटी के कंधे पर हाथ रखे माली को आदेश दे रही हैं, देखो माली, बंटी भैया के सारे पौधे उखाड़ कर उधर ले आना। मोगरा, गुलाब, मोरपंखी और कौन कौन से पौधे आ सकते हैं बेटे?
एकाएक उनकी नज़र उस आम के पौधे पर गई। ये आम का पौधा आ सकता है वहाँ? आ सके तो ज़रूर ज़रूर ले आना। मम्मी को और भी कुछ याद आया। गाड़ी में बैठकर बंटी ने एक उड़ती सी नज़र अपने घर की ओर डाली और फिर खिड़की पर ठोड़ी टिका ली। अब ये सब पीछे छूट जाएगा। दो चार दिनों से तो वो खुद मनाने लगा है कि इस सबको यहीं छोड़कर वो चला जाए। कार चल दी, पर ये क्या? ये घर, ये बगीचा, हाथ जोड़कर खड़े हुए हीरालाल और माली सबके सब जैसे कार के साथ साथ दौड़े चले आ रहे हैं, धुंधलाए हुए, थरथराए हुए, कुछ भी तो पीछे नहीं छूटा। बंटी और मम्मी ने उसे अपने पास खींच लिया तो अवश्य सा वो मम्मी पर ही जा लदा, पर बंटी रोया नहीं। ये तो कॉलेज का घर था बेटा, अपना घर तो था नहीं, अब वहाँ अपना घर होगा, अपने लोग होंगे। एकाएक ही मम्मी का स्वर भर्रा गया, पता नहीं खुशी से या दुख से। बंटी के अपने मन में तो ना खुशी है ना दुख, कुछ भी तो नहीं है सिवाय इस एहसास के कि वो जा रहा है। कोठी इस तरह चमचमा रही है जैसे कल ही बनी हो। बंटी के मन में हल्की सी तस्वीर है इस कोठी की, जब उसने पहली बार इसे देखा था। धूल भरी मटमैली सी, अब तो ये जैसे पहचानने में नहीं आती, कैसे बदल जाती हैं चीज़ें इस तरह। एकाएक ही आंखों के सामने अभी अभी छोड़ा हुआ अपना घर घूम गया, जो कार चलने के साथ साथ उसके साथ साथ दौड़ पड़ा था, पर जैसे यहाँ तक दौड़ नहीं सका। घर, बगीचा, हाथ जोड़े हुए हीरालाल और माली हांफते कांपते सब बीच में ही छूट गए। पर मम्मी के साथ अकेला ही आया है इस घर में पहली बार। मम्मी ने कई बार कहा था, कहा ही नहीं आग्रह किया था कि चल बेटा, तुझे जोत ने बुलाया है या कि डॉक्टर साहब ने खासकर तुझे आने के लिए कहा है, पर वो कभी नहीं आया। कभी कभी जिद ही करने लगती तो फूफी आ जाती बचाव के लिए। अरे आप काहे जोर ज़बरदस्ती करती हैं, बच्चे का मन नहीं है तो कैसे जाएगा। आज उसे किसी ने नहीं बुलाया है शायद, मम्मी ने भी आग्रह नहीं किया, फिर भी वो आया है। जब तक उसका अपना घर था फूफी और सामान के साथ, तब तक वो विरोध कर सकता था, पर उन खाली दीवारों के बीच इस बार तो उसे आना ही था। पोर्टिको में ही सब लोग खड़े थे, डॉक्टर साहब, जोत और अमी, नए नए कपड़ों में लिपटे हंसते खिलखिलाते चेहरे लिए। हेलो बंटी, एकदम उमक कर डॉक्टर साहब ने बंटी को गोद में उठा लिया और दोनों गालों पर किस्सू दिए। बंटी ने विरोध नहीं किया और फिर धीरे से नीचे उतर गया। तुम लेने नहीं आए, खाली गाड़ी भेज दी। मम्मी ने कुछ इस ढंग से कहा जैसे वो कभी कभी मम्मी से कहता था और मम्मी कहती थी, क्या ठुनकता रहता है सारे दिन, इतनी बड़ी होकर भी मम्मी ठुनकती हैं। मैं आ जाता तो फिर यहाँ स्वागत कौन करता तुम्हारा। और डॉक्टर साहब ने मम्मी को बाह में भरकर भीतर ठेलते हुए कहा, आज तुम पूरे दस दिन बाद आई हो इस घर में और इन दस दिनों में मैंने चेहरा बदल दिया है इस घर का।
डॉक्टर साहब का मम्मी के कंधे पर हाथ रखना या मम्मी को बाह में समेट लेना कई बार देख चुका है बंटी। फिर भी जाने क्या है कि जब भी देखता है, नए सिरे से एक क्षण को मन में कुछ हो जाता है, पर मम्मी पर से नज़र हटा लेना चाहता है और बाहों में सिमटी मम्मी को लगातार देखते रहना भी चाहता है। मम्मी इस तरह चल रही हैं इस घर में जैसे यहाँ सब कुछ बहुत जाना चीन्हा हो। उसे तो यहाँ का कुछ भी नहीं मालूम। जिधर जोत ले जाएगी उधर ही जाता है, उसके साथ साथ, बल्कि उसके पीछे पीछे। ये तो कॉलेज का घर था बेटा, वहाँ अपना घर होगा, अपने लोग होंगे और अपने लोगों के बीच भी सहमी सहमी और अपरिचित सी नज़रों से देख रहा है बंटी अपने घर को, उससे परिचित होने के लिए, उसे अपना बनाने के लिए। रंग रोगन की गंध घर के इस छोर से उस छोर तक फैली हुई है, साथ ही एक और गंध है जिसे वो केवल सूंघ रहा है पर समझ नहीं पा रहा है। बड़ा सा बेडरूम, हल्की नीली दीवारों पर गहरे नीले रंग के पर्दे और सलेटी रंग का कारपेट, खूब गुदगुदा सा। दो नई नई चमकती हुई अलमारियां। बंटी ने एक बार आंख खोलकर उन पर हाथ फेरा, एकदम चिकनी। उंगली रखते ही जैसे फिसल गईं और एक हल्का सा निशान बन गया। बंटी ने देखा कोई देख तो नहीं रहा। कमरे के बीच में दीवार के सहारे दो पलंग, दोनों के सहारे पलंग के साथ ही लैंप लगा हुआ। बंटी का मन हुआ जलाकर देखे रोशनी कहाँ आकर गिरती है। उसने मन ही मन सोचा वो इधर की तरफ सोएगा और मम्मी उधर। जब तक नींद ना आ जाए पढ़ते रहे और फिर लेटे लेटे खट से बत्ती बुझाओ और सो जाओ। दूसरी ओर ड्रेसिंग टेबल रखी थी और मम्मी की ड्रेसिंग टेबल से चौगनी शीशियाँ। ये सब किसने जमाया होगा? एकाएक बंटी की नज़र मम्मी की उसी जादुई शीशी को ढूंढने लगी। नहीं, वो यहाँ नहीं थी। उसे जैसे हल्की सी राहत मिली। कमरे के एक सिरे पर आकर बंटी ने एक साथ पूरा कमरा देखा तो आंखों के सामने रंगीन तस्वीर वाली उन मोटी मोटी किताबों वाला कमरा उभर आया। डॉक्टर साहब ने सचमुच उनके लिए बिल्कुल वैसा ही कमरा बनवा दिया। एक क्षण को उसे अपना घर छोड़ने का अवसाद धुंधला हो गया। कभी अपने दोस्तों को लाकर दिखलाएगा, टीटू की अम्मा आकर देखें कैसे हंसती थी, अब हंसें आकर। कभी देखा भी होगा ऐसा कमरा? बंटी तुम्हें कैसा लगा कमरा, बताओ तो, पसंद आया? डॉक्टर साहब ने उसकी पीठ पर हाथ रखकर पूछा तो बंटी जैसे पुलक कर मुस्कुरा दिया। अच्छा लगा। बंटी को डॉक्टर साहब भी अच्छे लगे। जोत और अम्मी दौड़े दौड़े आए, पापा चलिए नाश्ता तैयार है। बड़ी सी मेज पर ढेर सारी खाने की चीज़ें फैली पड़ी हैं। बंटी को शादी वाले दिन शादी जैसा कुछ नहीं लगा था, पर आज ज़रूर शादी जैसा लग रहा है। एकाएक जोत और अमी के नए नए कपड़ों के मुकाबले में उसे अपनी हल्की सी मैली हुई स्कूल की यूनिफॉर्म बड़ी फीकी फीकी और बेतुकी सी लगी। लगा जैसे वो इन सब के बीच का नहीं, इन सबसे अलग है। फूफी तो स्कूल से आते ही सबसे पहले कपड़े बदलवाया करती थी। मम्मी को ख्याल भी नहीं आया कि यहाँ आने से पहले कम से कम उसके कपड़े तो बदलवा दें। नहीं नहीं शकुन, उस कुर्सी पर नहीं, वो अमी की कुर्सी है। इन दोनों की अपनी अपनी कुर्सियाँ तय हैं, कोई और बैठ जाए तो तूफान मच जाता है।
अच्छा तो लो, हम अपनी कुर्सी तय कर लेते हैं। और हंसते हुए मम्मी ने डॉक्टर साहब के सामने वाली कुर्सी खींच ली। बंटी अभी भी खड़ा है। तुम भी अपनी कुर्सी तय कर लो बेटे, बोलो इधर बैठोगे या उधर? सभी की अपनी जगह तय है, अपनी कुर्सियां तय हैं, बस उसी का कुछ तय नहीं है। जो बचा है उसमें से ही कुछ उसे चुन लेना है। वो चुपचाप जोत के पास वाली कुर्सी पर बैठ गया। मन को कहीं एक अनमना सा भाव छूकर निकल गया। अमी और जोत की यह लाओ वो लाओ, ए बंसीलाल इसमें हरी मिर्च क्यों डाली, आज अंगूर क्यों नहीं है, मेरे नमकीन बिस्कुट के बीच बंटी अपनी नज़रों में जैसे कहीं से बड़ा बेचारा हुआ आया, बेचारा और उपेक्षित। डॉक्टर साहब बाहर वालों की तरह उसकी मनुहार कर रहे हैं। ये लो बंटी बेटे, वो लो, तुम्हें अच्छा लगेगा, वो बाहर का ही तो है। शर्मा नहीं बंटी, तुझे जो पसंद है ले ले, अपने घर में शर्माते नहीं। मम्मी ऐसे बोल रही हैं जैसे खुद भी डॉक्टर साहब के ही घर की हूँ, और हैं भी शायद, शादी के बाद हो जाते हैं, पर वो कैसे, उसने थोड़ी ही शादी की है। और आंखों के सामने फिर अपने घर की तस्वीर उभर आई। मेज पर कभी अकेला और कभी मम्मी के साथ बैठा हुआ बंटी और डांट डांट कर खिलाने वाली फूफी। ए लो, हो गया तुम्हारा खाना, और ये कौन खाएगा? तुम कैसे नहीं खाओगे बंटी भैया, हम बांस लेकर ठूसेंगे तुम्हारे गले में, समझे? मम्मी के आगे दिखाया करो ये नखरे, बहुत सिर चढ़ा रखा है तुम्हें। और मम्मी मुस्कुराती रहती। एकाएक ही नज़र मम्मी की ओर उठ गई। इस समय भी तो मम्मी मुस्कुरा रही हैं। एक ही आदमी इतनी अलग अलग तरह से भी मुस्कुरा सकता है। हेलो डॉक्टर, गृह प्रवेश की दावत हो रही है। बंटी एकाएक जैसे चौंक गया। सारे घर को गुंजाता हुआ एक लंबा सा आदमी घुसा। एक अकेला आदमी भी इतना शोर मचा सकता है? लंबा कितना है, गर्दन पूरी ऊंची करके देखने पर ही चेहरा दिखाई दे। आओ आओ वर्मा, बड़े अच्छे समय आए। नमस्कार वर्मा साहब। नमस्ते अंकल। सब लोग तो जानते हैं इस लंबे आदमी को, बस वही नहीं जानता। आज ये खाने की मेज़ सचमुच खाने की मेज़ लग रही है। लंबा आदमी मम्मी को कैसे घूर घूर कर देख रहा है। डॉक्टर साहब खीखी करके हंस पड़े और मम्मी गदगद होकर एकदम सुर्ख हो गई। आजकल मम्मी के गाल बात बात पर ऐसे सुर्ख हो जाते हैं मानो गुलाब चूड़े में न लगाकर गालों में लगा दिए गए हों। मम्मी ने एक प्लेट लगाकर सामने की तो वो फिर दहाड़ा, no no, I am full Mrs Joshi. Mrs Joshi? एकाएक बंटी की नज़र मम्मी की ओर उठ गई। मम्मी ने कुछ भी नहीं कहा। अभी तक तो मम्मी को सब मिसेस बत्रा कहते थे और अब ए बंटी, अब तू जोशी हो गया यार, बंटी जोशी नहीं अरूप जोशी। धत, मैं क्यों हो गया जोशी, मैं अरूप बत्रा हूँ, बंटी बत्रा। चल चल, डॉक्टर जोशी तेरे पापा नहीं हो गए अब? बिल्कुल नहीं, एकदम नहीं, मेरे पापा अजय बत्रा हैं, कलकत्ते में रहते हैं। अब नहीं रहे वो पापा मिस्टर। मार दूंगा ज़्यादा बकवास की तो। मन हो रहा था धज्जियाँ बिखेर दे इस कैलाश के बच्चे की। फिर सारे दिन वो कागज़ पर अरूप बत्रा, अरूप बत्रा, बंटी बत्रा लिखता रहा था। लंच टाइम में मैदान में बैठा तो उंगली से ज़मीन पर लिखता रहा, बत्रा बत्रा।
अंकल, आप टॉमी को नहीं लाए? हम घर से नहीं आए हैं बेटे, सीधे ऑफिस से चले आ रहे हैं। सोचा जरा तुम लोगों के घर की रौनक देख लें। क्यों मिसेस जोशी, बेडरूम पसंद आ गया? आपने अप्रूव किया या नहीं? मम्मी के गाल फिर सुर्ख हो गए। क्या हो जाता है मम्मी को बार बार, ऐसा तो पहले कभी नहीं होता था। वाह, मिसेस वर्मा ने सब अरेंज किया और मुझे पसंद ना आए। हम तो सोच रहे थे कि धन्यवाद देने रात में खुद ही उधर आएंगे। ओ नो नो, ये सब तकल्लुफ़बाजी छोड़िए, आज की रात नहीं। फिर एकाएक उनकी नज़र बंटी पर जम गई। ये बच्चा, ओह अच्छा अच्छा, क्या नाम है बेटे तुम्हारा? प्यार से बोला तब भी लगता है जैसे डांट रहा हो। इसके बच्चों को डर नहीं लगता होगा इससे? बंटी ने सीधी नज़रों से उसे देखा और बिना झिझक के जवाब दिया, अरूप बत्रा। बत्रा पर इतना जोर डाला कि उसके सामने अरूप तो जैसे दब ही गया। वाह, बड़ा अच्छा नाम है ये तो, अरूप और अमित जोड़ी भी खूब रहेगी। फिर मम्मी की ओर देखकर बोला, seems to be a bold chap. Mummy कैसे घूर घूर कर देख रही है। देखें वो क्या डरता है, बत्रा है तो बत्रा ही रहेगा और बत्रा ही कहेगा। मम्मी की तरह नहीं कि झट से जोशी बन गए। खाना पीना खत्म हुआ तो डॉक्टर साहब ने कहा, जोत बंटी बेटे को घुमाकर सब दिखाओ तो, अपनी किताबें, अपने खिलौने, पीछे का सी सॉ और स्लिप घुमाओ जरा। मम्मी मज़े से बैठी हैं, उन्हें अभी भी ख्याल नहीं आ रहा है कि बंटी के कपड़े बदलवाने हैं। यहाँ कौन फूफी है जो बदलवा देगी कपड़े, या उसे मालूम हो कि कपड़े कहाँ रखे हैं और जो अपने आप ही जाकर बदल लेगा। बस अपने ही गाल लाल करके मुस्कुरा रही हैं जब से। जाने क्या है कि डॉक्टर साहब से या किसी भी अनजान आदमी से कहने में जितना संकोच होता है, मम्मी से कहते हुए भी इस समय उतना ही संकोच हो रहा है। वही कहे कपड़े की बात मम्मी को अपने आप नहीं सूझती। ये दोनों नए नए कपड़े पहने बैठे हैं, फिर भी मम्मी को ख्याल नहीं आ रहा। उस लंबे आदमी ने क्या सोचा होगा कि ऐसे गंदे कपड़े पहनकर ही रहता है ये बच्चा। जाओ बेटे, जोत बुला रही है। मुझे कपड़े दो, कपड़े नहीं बदलूंगा मैं। भरसक रोकने पर भी बंटी का स्वर जैसे भर्रा ही गया। अरे चल चल, मैं तो भूल ही गई। फिर डॉक्टर की ओर देखकर पूछा, आज जो कपड़े के बक्से आए हैं वो कहाँ रखे हैं? एक कमरे में सारा सामान अस्त व्यस्त ढंग से पड़ा है, बंटी के घर का सामान। बक्से, बिस्तरे, गठरी में बंधी हुई किताबें, टोकरी में भरे हुए बंटी के खिलौने, बंटी की पेंटिंग्स और भी जाने क्या क्या। लगा जैसे उसका सारा घर गठरियों और टोकरियों में बांध कर यहाँ ठूस दिया गया है। मम्मी एक बक्से में से कपड़े निकाल रही हैं और बंटी उस सामान को देख रहा है। सामान का भी चेहरा होता है क्या? सारा सामान कैसा उदास उदास लग रहा है। बंटी का सिपाही टोकरी के किनारे सिर के बल ठुसा हुआ है। बंटी जल्दी से गया और उसे निकाल कर उसने सीधा कर दिया, पर भीतर तो सभी कुछ उलट पुलट है। एक बार मन हुआ अपने सारे खिलौने निकाल कर।
ले बदल, कपड़े बदल ले बेटा, बच्चों के साथ खेल। जोत है, अमी है, पीछे भी बड़ा सा मैदान है, खूब खेलो, कूदो, दौड़ो, भागो। पर बंटी है कि अपनी टोकरी में ही लगा हुआ है, जैसे उसने मम्मी की बात सुनी ही नहीं। कल सब ठीक कर दूंगी बेटे, अभी ऐसे ही रहने दे। बंटी ने पलट कर मम्मी की ओर देखा, लगा जैसे पूछ रहा हो, क्या सब ठीक कर दोगी? और उस कमरे से निकला तो एक बार फिर लगा जैसे अपने घर से निकल रहा हो। जोत सब बता रही है, ये जो नीम का पेड़ है ना बंटी, ये जिस दिन पापा पैदा हुए थे उस दिन लगवाया था बाबा ने। पापा के जन्मदिन पर इसकी पूजा करती थी चाची अम्मा। और एकाएक ही बंटी की आंखों के सामने आम का वो छोटा सा पौधा घूम गया। चाची अम्मा कौन? ये नाम तो बंटी ने कभी नहीं सुना। चाची अम्मा कौन? हमारी चाची अम्मा, अम्मी ने कहा तो जोत हंसने लगी। पापा की चाची जी अभी तक वो ही रहती थी हमारे पास, थोड़े दिन पहले ही तो गई हैं। और वो जो बड़ा सा जाली का पिंजरा देख रहा है उसमें खरगोश पाले थे बंसीलाल ने, पर एक बार जाने कैसे बिल्ली घुस गई और सब सफा चट। बिल्ली नहीं बंटी भैया, बिलाओ, ये मोटी झबरी पूंछ देख लो तो डर लग जाए, सारे खरगोश चट कर गया। फिर बंसीलाल का घर, इमली का पेड़, जहाँ दोनों बीन बीन कर कच्ची इमली खाते हैं, बड़ी स्वाद है इस पेड़ की इमलियाँ। जोत और अमी बताए चले जा रहे हैं और बंटी केवल सुन रहा है। सुनने के सिवा वो कर ही क्या सकता है, बताने के लिए है ही क्या उसके पास। बंटी अपने घर में घूम रहा है, पर अपने घर जैसा कुछ भी तो नहीं लग रहा उसे। सर्दी के दिनों में सांझ से ही चारों ओर अंधेरा घुसने लगता है और जैसे जैसे अंधेरा घुलता जा रहा है सब कुछ और ज़्यादा ज़्यादा अपरिचित होता जा रहा है। यहाँ तो आसमान भी पहचाना हुआ नहीं लगता, हवा भी पहचानी हुई नहीं लगती। अपने घर का आसमान और अपने घर की हवा कहीं ऐसी होती है? मम्मी डॉक्टर साहब के साथ बाहर गई हैं और वो कमरे में अकेला बैठा है। चारों ओर बत्तियां जगमगा रही हैं, फिर भी बंटी के मन में न जाने कैसा डर लग रहा है। रात में कभी भी घर से बाहर नहीं सोया, अब कैसे सोएगा यहाँ? और आंखों के सामने वही नीले पर्दे वाला कमरा घूम गया। फिर भी डर है कि बढ़ता ही जा रहा है। अपने घर से आया है तब से अब तक यही लग रहा था कि वो केवल यहाँ आया है। तभी शायद उस समय उसे उतनी घबराहट नहीं हो रही थी, पर अब जैसे जैसे रात बीतती जा रही है ये एहसास कि अब केवल आया ही नहीं है, उसे यहाँ रहना भी है, केवल आज ही नहीं, हर दिन हर रात। और इस बात के साथ ही मन है कि जैसे डूबता चला जा रहा है। कैसे रहेगा इस घर में? ये घर उसका बिल्कुल नहीं है, ये डॉक्टर साहब का घर है, जोत और अमी का घर है। वो किसी के घर में नहीं रहेगा, अपने घर जाएगा, अपने ही घर में सोएगा। अपने घर में उसे कभी डर नहीं लगता था। मम्मी बाहर चली जाती थी तब भी नहीं, एकदम अंधेरा हो तब भी नहीं, ना हो मम्मी ना हो रोशनी, पर घर तो उसका अपना था, फूफी तो उसकी अपनी थी। अंधेरे में ही वो अकेला सारे घर का चक्कर लगा के आ सकता था।
यहाँ तो ना उसका घर है, ना उसके घर वाले हैं। मम्मी के कहने से क्या होता है, क्या वो जानता नहीं? और जब कुछ उसका नहीं है तो डरेगा नहीं वो? लाख रोकने पर भी आंखें हैं कि छल-छल हो रही हैं। अरे बंटी, तू यहाँ बैठा है, कपड़े नहीं बदले? मम्मी तेरे कपड़े पलंग पर रख गई हैं। जोत पहले मम्मी को आंटी जी कहती थी, अब मम्मी क्यों कहने लगी? हू हू हू, सर्दी रे। दोनों बाहों को कसकर छाती से चिपकाए अमी पंजों के बल उछलता हुआ आया और बिस्तर में दुबक कर रजाई ओढ़ ली। बंटी ने बाथरूम में जाकर मुंह धो लिया। पता नहीं क्या है, वो कहीं भी जाए उसका अपना घर साथ साथ चलता है। बाथरूम, बाल्टी, नल। आंख मीच कर भी अपने घर में जिस तरह चल सकता था, यहाँ आंख खोल कर भी उस तरह नहीं चल पा रहा है। चल अब अपनी अपनी रजाइयों में घुसकर कहानी कहेंगे। मम्मी बता रही थी तुझे खूब खूब कहानियाँ आती हैं। मैं भी कहानी सुनूंगा बंटी भैया, राजा रानी वाली, परियों वाली। पर बंटी ना बिस्तर में लेटा, ना रजाई ओढ़ी और ना ही उसने कहानी सुनाई। बस कंबल लपेट कर बैठे बैठे मम्मी की राह देखता रहा। अमी तो लेटते ही सो गया। जोत उससे स्कूल की बातें पूछती रही, चुटकुले सुनाती रही। स्कूल की बातों पर वो चुप रहा और चुटकुलों पर वो रोता रहा। थोड़ी देर में जोत भी लुढ़क कर सो गई। बंटी है कि उससे सोते बन रहा है ना जागते, बस रह रहकर आंखें छलछला आती हैं। मम्मी के आते ही वो छिटक कर पलंग से नीचे उतर आया। अरे तू सोया नहीं बंटी बेटा? और ये क्या कुछ भी गर्म नहीं पहन रखा है और बिस्तर में से निकल आया, सर्दी नहीं लग जाएगी? बंटी दौड़कर मम्मी के पैरों से लिपट गया। मैं अकेला कैसे सोता, मुझे डर नहीं लगता? उंगली में गाड़ी की चाबी नचाते हुए डॉक्टर साहब आए। अरे तुम सोए नहीं बंटी बेटे, तुम चलो। और मम्मी उसे अपने से चिपकाए चिपकाए कमरे में ले आई। डर क्यों लगता है? जोत और अमी नहीं सो रहे यहाँ? देख अमी तो तुझसे भी छोटा है, उसे डर नहीं लगता और तुझे डर लगता है। मम्मी ने पूरे जूड़े में माला लपेट रखी है और सुगंध है कि केवल माला में से ही नहीं, जैसे पूरे शरीर से फूटी पड़ रही है। मम्मी गई थी तो दूसरी तरह की थी और अब लौटी हैं तो एकदम ही दूसरी तरह की हो गई। तू तो बहुत पगला है बेटे, सबके बीच में भी डरता है। पर उस कमरे में तो कोई नहीं था, मैं कैसे सोता अकेले, मुझे डर नहीं लगता वहाँ। ओह, मम्मी एक क्षण रुकी, फिर उसकी पीठ सहलाती हुई बोली, नहीं बेटा, बच्चे लोगों का तो यही कमरा है, बच्चे लोग सब एक साथ सोएंगे। देखो तो ये लोग भी तो सो रहे हैं यहाँ, चल मैं तुझे सुलाती हूँ। और मम्मी ने बहुत प्यार से पकड़कर उसे पलंग पर लिटा दिया, रजाई उड़ाई और उसके सिराने बैठकर उसका सिर सहलाने लगी। बंटी की आंखों में इतनी देर से तैयार हुआ वो नीले पर्दों वाला कमरा, जिसमें बंटी ने मन ही मन अपना पलंग भी तय कर लिया था, जैसे ढह कर गिर पड़ा। बंटी बेटा, पसंद आया तुम्हें ये कमरा? झूठ झूठ, मन में जैसे एक ज्वार उठ रहा था दुख का, गुस्से का। मन हो रहा है जाए उस कमरे में और एक एक चीज उठाकर फेंक दे, पर्दे फाड़ डाले, देखें कोई क्या कर लेता है उसका। मम्मी ने झुककर उसके गाल को चूमा तो उसने मम्मी का चेहरा झटक दिया।
क्यों पागलपन कर रहा है बेटे? देख ये दोनों भी तो हैं। मुझे तंग करने में, सबके बीच शर्मिंदा करने में तुझे खासी सुख मिलने लगा है आजकल। हाँ मिलता है सुख, जरूर करूँगा शर्मिंदा। तुम नहीं कर रही हो मुझे शर्मिंदा? यहाँ दूसरों के घर लाकर पटक दिया। अपना घर होगा, कोई नहीं है अपना घर। मैं नहीं रहता किसी के घर। पहले तो कमरा पसंद करो, फिर कितनी बातें हैं जो फूटी पड़ रही हैं। बंटी कह, कहना चाहता भी है कि सब कह दे। कितने दिन तो हो गए उसने कुछ कहा ही नहीं। आजकल तो सिर्फ सुनता है और मान लेता है, पर आज नहीं। लेकिन गला है कि बुरी तरह भिंचा हुआ है। लगता है बोलना चाहेगा तो बस केवल हिचकी फूट कर रह जाएगी। नींद नहीं आ रही बंटी को? क्या बात है बेटे? डॉक्टर साहब तौलिया लटकाए दरवाजे पर खड़े पूछ रहे हैं। अभी सो जाएगा, नई जगह है ना शायद इसलिए। मम्मी शायद उसके जागते रहने की सफाई दे रही हैं। तुम जाओ, मैं सो जाऊंगा। रुंधे हुए गले से बंटी ने किसी तरह से शब्द ठेल दिए। ऐसे मत कर बेटे, ऐसा नहीं करते ना। चल सो, मैं बैठी हूँ तेरे पास। मम्मी बैठी बैठी उसका सिर सहलाती रही, धीरे धीरे उसके गाल थपथपाती रही। बंटी आंखें मूंदे पड़ा रहा। थोड़ी देर बाद धीरे से मम्मी उठी। एक बार चारों ओर से उसे अच्छी तरह ढका। खट, बत्ती बंद हुई तो बंद आंखों में फैला अंधेरा खूब गाढ़ा हो गया। बंटी ने आंखें खोल दी। सारी की सारी मम्मी अंधेरे में डूब गई थी। बस धीरे धीरे दूर होता उनका जूड़े का गजरा चमक रहा था। दरवाजे पर पहुंचकर मम्मी ने धीरे से आवाज़ दी, बंटी। बंटी चुप। सो गया? डॉक्टर साहब रात के कपड़े पहनकर आए थे। हम्म, मम्मी ने धीरे से कहा। फिर दोनों उसी कमरे में चले गए और एक हल्की सी आवाज़ हुई, शायद दरवाज़ा बंद होने की। बंटी को लगा घर से चला था तो बीच रास्ते में आकर उसका अपना घर और बगीचा छूट गया था। यहाँ आकर मम्मी छूट गई। इतनी देर से दबा हुआ एक आवेग था जो दरवाजे के बंद होते ही फूट पड़ा। थोड़ी देर बाद ही अचानक उस कमरे का दरवाज़ा खुला और डॉक्टर साहब ने निकलकर बाहर के बरामदे की बत्ती बंद कर दी। सारा घर अंधेरे में डूब गया। बंटी के मन का दुख और गुस्सा धीरे धीरे डर में बदलने लगा। केवल डर ही नहीं, एक आतंक। कैसी कैसी शक्लें उभरने लगी उस अंधेरे में। उसने कसकर आंखें मीच लीं, पर अजीब बात है, बंद आंखों के सामने शक्लें और भी साफ हो गईं। लपलपाती जीभ के राक्षस, उल्टे पंजे और सींगों वाले सफ़ेद भूत, तीन आंखों वाली चुड़ैल, जादुई नगरी के नाचते हुए हड्डियों के ढांचे, सबके सब उस चारों ओर नाच रहे हैं, धीरे धीरे उसकी ओर बढ़ रहे हैं। उसकी सांस जहाँ की तहाँ रुक गई। मम्मी दरवाज़ा खोलो, दरवाज़ा खोलो मम्मी। सारी ताकत से बंटी चीख रहा है और दोनों हाथों से दरवाज़ा भड़बड़ा रहा है। दरवाज़ा खोलो मम्मी। आधी रात के सन्नाटे में बंटी की भिची हुई सी आवाज़ भी सारे घर में गूंज उठी।
खटाक से दरवाज़ा खुला। कौन बंटी? क्या हुआ बेटे, क्या हुआ? सर्दी से अकड़ा हुआ बंटी थर-थर कांप रहा है। मम्मी ने जल्दी से उसे गोदी में उठाकर छाती से चिपका लिया। बंटी का सारा मुंह आंसू, लार और नाक से सन गया। हिचकियों के मारे सांस नहीं ली जा रही है। मम्मी ने उसके चारों ओर कसकर शॉल लपेट दिया। मैं हूँ बेटे। मम्मी, क्या हो गया? मैं तेरे पास हूँ। क्या बात हो गई? गले तक रजाई उड़े उड़े ही डॉक्टर साहब ने पूछा। डर गया है शायद, मम्मी ने कहा, पर उनकी आवाज़ ऐसी सहमी हुई थी जैसे वे खुद डर गई हों। मम्मी उसे वैसे ही छाती से चिपकाए चिपकाए पलंग पर बैठ गई। उसकी पीठ सहलाती रही। मैं तेरे पास हूँ बेटे, मम्मी तेरे पास है। धीरे धीरे बंटी अपने में लौटने लगा। मम्मी की आवाज़ ने, मम्मी की बाहों ने उन सबको भगा दिया जिनके बीच बंटी की सांसें रुकी हुई थीं। और जब बंटी की हिचकियाँ थम गईं, उसके शरीर में फिर गर्माई आ गई, तो मम्मी ने बंटी को धीरे से पलंग पर सुलाया। क्या हुआ बेटे, डर गया था? तो पहली बार बंटी ने आंखें खोली। उसकी मम्मी उस पर झुकी हुई पूछ रही थी, उसकी अपनी मम्मी। एक बार मन हुआ मम्मी के गले में बाहें डालकर लिपट जाए, पर हाथ जहाँ के तहाँ जमे हुए हैं। हाथ ही नहीं, जैसे सारा शरीर जहाँ का तहाँ जम गया। केवल आंखें खुली हैं और वो टुकुर टुकुर देख रहा है मम्मी को, कमरे को, आसपास की चीज़ों को। हल्की नीली रोशनी में डूबा हुआ कमरा, कमरे की हर चीज़। पहले भी कभी इस तरह डर जाया करता था? पता नहीं कहाँ से आ रही है डॉक्टर साहब की आवाज़। नहीं, कभी नहीं डरा। शायद नई जगह थी, शायद कोई सपना देख रहा हो, उल्टी सीधी कहानियाँ जो पढ़ता है दुनिया भर की। मम्मी की आवाज़ में परेशानी थी, दुख था। पहले जब बंटी दूसरी दुनिया में था तो मम्मी का चेहरा, मम्मी की आवाज़ बहुत अपनी अपनी सी लग रही थी। अब वो पूरी तरह अपनी दुनिया में लौट आया तो नीली रोशनी में नहाई मम्मी, कमरा, कमरे की हर चीज़ जैसे दूसरी दुनिया की लगने लगे। दोपहर वाला कमरा जैसे कहीं से बिल्कुल ही बदल गया है। सब कुछ फिर बड़ा बड़ा जादुई सा लगने लगा। फिर मन में डर समाने लगा, अजीब तरह का डर। बंटी ने आंखें मूंद ली, पर दो चार मिनट के लिए देखा हुआ वो नीला रंग आंखों में ही आकर चिपक गया। नीलम देश क्या ऐसा ही होता है? थोड़ी देर बाद मम्मी की थपकियां और फिर जैसे दूर कहीं से आती हुई आवाज़। पर तुम जब समझते हो, कहते हो तो मन ज़रूर थोड़ा हल्का हो जाता है, पर मैं जानती हूँ कि यह कुछ नहीं, धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा। डॉक्टर साहब की नींद में डूबी हुई आवाज़। सो गया? हाँ, लगता तो है सो गया। फिर चुप। बंटी का मन हो रहा है आंखें खोल दे, एक बार फिर मम्मी का चेहरा देखकर आश्वस्त हो ले, पर नहीं, नीली रोशनी में डूबी हुई। सुनो, तुम उठकर कपड़े पहन लो, पता नहीं ये सवेरे जल्दी उठ जाए तो बड़ी अजीब स्थिति हो जाएगी। अचानक आंखों के सामने कुछ काला काला तैर गया। मम्मी ने बत्ती बंद की है शायद। बंटी ने धीरे से आंखें खोलकर देखा, नीली रोशनी गायब हो गई थी। खिड़की से छनकर आती हुई बहुत ही फीकी फीकी रोशनी में फिर सब कुछ पहचाना पहचाना सा लगने लगा, खासकर मम्मी का चेहरा। कहीं मम्मी उसे जागता हुआ न देख लें।
पलंग के एक सिरे से डॉक्टर साहब रजाई उतार कर उठे तो बंटी धम, छी छी, ये क्या, इतना बड़ा आदमी एकदम नंग धड़ंग। बंटी की आंखें फटी पड़ रही हैं और मम्मी भी देख रही हैं, शर्म नहीं आ रही इन लोगों को। उसे जैसे मितली सी आने लगी, पर आंखें हैं कि फिर भी बंद नहीं हो रही हैं। डॉक्टर साहब ने कपड़े पहन लिए, फिर जैसे दिमाग में वही सब घूम रहा है। फिर मम्मी धीरे से उतरी और उसी रैक की ओर गईं। उन्होंने भी अपना हाउस कोट उतारा तो बंटी भीतर ही भीतर भय से थर-थर कांपने लगा। ये उसी की मम्मी है? उसने आज तक कभी अपनी मम्मी को ऐसे नहीं देखा। उसकी मम्मी ऐसी हो ही नहीं सकती। ये क्या हो रहा है? छी छी, बेशरम बेशरम। उसका मन हुआ रजाई उतार कर फेंके और जोर से चीखे, पर वो चीख नहीं रहा। मन जाने कैसा कैसा हो रहा है उसका। थ्रिल भी है उसके मन में, जुजुप्सा भी, मम्मी के इस व्यवहार की शर्म भी, गुस्सा भी और जाने क्या क्या। सारे गुस्से, नाराजगी और दुख के बावजूद अभी तक मम्मी उसकी मम्मी थी। अब जाने क्या हो गई, पता नहीं। उसे कुछ भी नाम देना नहीं आ रहा है। बस इतना लग रहा है कि अभी तक की मम्मी एकाएक ही जैसे कहीं से टूट फूट गई, चकनाचूर हो गई। सवेरे देर तक की गहरी नींद भी बंटी के मन से मम्मी और डॉक्टर साहब का नंगा पन्ना उतार सकी। आंख खुली तो मम्मी और डॉक्टर साहब जा चुके थे, पर नीम अंधेरे में लिपटे हुए उनके नंगे शरीर जैसे वहीं लटके हुए थे। जो कुछ उसने रात में देखा वो सच था? ऐसा हो सकता है? एकाएक उसकी नज़र ड्रेसिंग टेबल पर गई। वही शीशी, जादुई शीशी, और खट से ये शरीर उस शीशी से जाकर जुड़ गए। उसे अच्छी तरह याद है, कल तो ये शीशी यहाँ नहीं थी, फिर कैसे आ गई, कब आ गई? और और बंटी भैया, उसने जो जादू की शीशी सुंघाई तो बस राजकुमार का तो मगज ही फिर गया। फिर वो अपने बाप को नहीं पहचाने, माँ को नहीं पहचाने, और तो और वो अपने को ही नहीं पहचाने। बंटी उछल कर भागा। बरामदा पार कर रहा था तो खाने के कमरे से मम्मी की आवाज़ आई, उठ गया बंटी, जल्दी कर बेटे, स्कूल को देर हो जाएगी। बंटी का मन हुआ दो मिनट के लिए मम्मी के पास चला जाए, पर नहीं, मम्मी उसे पहचानेंगी, कहीं चाटा ही मार दे तो। रात में मम्मी अपने को नहीं भूल गई थी। अम्मी और जोत तैयार हो रहे थे, उन्हें देखकर ही जाने कैसी तसल्ली मिली। उसने जोत का हाथ पकड़ लिया। वो उससे बोलकर, उसे छूकर अपने मन का डर भगाना चाह रहा था। कभी अकेले में डर लगे तो जोर जोर से बोलकर ही कैसे राहत मिलती है, अपनी आवाज़ ही कैसा सहारा देती है। तू इतनी देर से उठता है बंटी, देर नहीं हो जाएगी? जब बाथरूम में गर्म पानी रखा है, जल्दी से हाथ मुंह धोकर तैयार हो जा। जोत की बात, जोत की आवाज़, जोत का चेहरा, सबसे उसे बड़ी तसल्ली मिल रही है। कल से ही उसे ऐसा लग रहा है, जब जब उसने जोत को देखा, जोत उसे हमेशा अच्छी लगी। जोत की तरफ देखते रहना भी उसे अच्छा लगता है।
वो जल्दी से बाथरूम में घुस गया, पर जैसे ही बाथरूम का दरवाज़ा बंद किया, एक अजीब सा डर मन में समाने लगा। उसने खाली सूसू की, छीछू दबा गया और जल्दी से दरवाज़ा खोल दिया। कम से कम बाहर वालों के चेहरे दिखते रहें। चेहरों का भी कैसा आश्वासन होता है। खाने की मेज पर सब बैठे हैं। मम्मी टोस्ट में मक्खन लगाकर दे रही हैं। डॉक्टर साहब सफ़ेद बुर्रा कपड़ों में ऐसे लग रहे हैं जैसे अभी अभी लॉन्ड्री में से निकल कर आए हों। वे खाते भी जाते हैं और बार बार नैपकिन से हाथ और होंठ भी पोंछते जाते हैं। पर बंटी है कि ध्यान न खाने पीने की चीज़ों पर है, न जोत और अमी की बातों पर। सामने बैठे टोस्ट कुतरते हुए डॉक्टर साहब एक क्षण उसे कपड़ों में दिखाई देते हैं तो एक क्षण नंगे, एकदम नंग धड़ंग। मक्खन लगाते लगाते चाय के घूंट लेती मम्मी के भी मिनट मिनट में कपड़े उतर जाते हैं। एक बड़ा भारी सा रहस्य था जो उसे एकाएक पता लग गया है जैसे। पहले बड़ा डर लगा था, फिर अजीब सी घिन छूटी और अब गुस्से और घिन के साथ साथ इच्छा हो रही है कि बार बार उसी दृश्य को देखे। और फिर तो जैसे अजीब स्थिति हो गई है उसकी। नहाने लगा तो अपने अंग को लेकर भी वैसी थ्रिल महसूस होने लगी। मन ही मन डॉक्टर साहब के साथ अपनी तुलना शुरू हो गई। बड़ा होकर वो भी ऐसा ही हो जाएगा, वो सोच रहा है, हाथ में लेकर देख रहा है और भीतर ही भीतर एक अजीब सी सिहरन हो रही है। पहली बार उसे लग रहा है जैसे वो है, उसके भी कुछ है। क्लास में टेबल के सामने खड़ा होकर सर पढ़ा रहे हैं और एकाएक बंटी के सामने सर के कपड़े उतर जाते हैं। एक अनंत सिलसिला। जोत कभी अपने रूप में और कभी मम्मी के रूप में सामने आती है। वो उसके फ्रॉक में से झांकने की कोशिश करता है। मम्मी जैसा तो कहीं कुछ नहीं है, शायद बड़े होकर सब कुछ वैसा ही हो जाएगा। और फिर सब जगह वही वही वही। पर सांझ घिरने के साथ साथ और सारी भावनाएं तो गायब हो गईं, रह गई सिर्फ एक अपराध भावना। बहुत कुछ ही गंदा काम करने की अपराध भावना। क्यों आई मम्मी यहाँ, क्यों लाई उसे? आज एक मिनट भी पढ़ने में मन लगा है उसका स्कूल में, अब किस तरह पढ़ेगा वो? उसने कसकर उंगलियों का क्रॉस बनाया। नहीं नहीं, वो अब नहीं सोचेगा इन बातों को। कितना पाप चढ़ा होगा आज उस पर। क्या करे वो? जैसे अजीब सी असहायता घेर आई उसके चारों ओर, और रात आते ही अपराध भावना भय में बदलने लगी है। पता नहीं किसका भय, कैसा भय, पर कुछ है जो उसे दबोचे जा रहा है। खाने की मेज पर बंटी, ये पुलाव ले लो बेटे, सलाद नहीं खाते? अरे ये तो बहुत फ़ायदा करता है। तुम्हें क्या दें अम्मी? बंसीलाल, आलू की सब्जी। ये सारे वाक्य, बर्तनों की खड़खड़, चम्मच प्लेटों की टकराहट, आसपास बैठे लोग सब गड्ढमड होकर जैसे एक अंधेरे में डूबते जा रहे हैं, और अंधेरा है कि बढ़ता ही जा रहा है। मम्मी बगल में बैठी बंटी का सिर सहला रही हैं। सो जा बेटे, मैं तेरे पास हूँ। आज बंसीलाल से कह दिया है, वो दरवाजे के पास बरामदे में ही सो जाएगा।
बरामदे की बत्ती भी जली रहेगी। फिर अमी है, जोत है, राजा बेटा है मेरा। बड़ी देर तक सिर सहलाने के बाद मम्मी गई हैं। बत्ती बंद करते ही कमरे का सारा अंधेरा बंटी के मन में भर गया। भर ही नहीं गया जैसे जम गया है। मन में आकर अंधेरा जम जाए तो कैसा लगता है, कोई जान सकता है? खट, मम्मी के कमरे का दरवाज़ा बंद हुआ और बंटी की आंख के सामने चारों ओर नीली रोशनी फैल गई और फिर वही, फिर उसकी उंगलियां कसकर एक दूसरे से लिपट गईं। नहीं नहीं। रात भर बंटी किन किन लोगों के बीच भटकता रहा है। सब अनजाने अपरिचित चेहरे, अनदेखी जगह। वो कैसे आ गया यहाँ पर? ढेर सारे नंगे लोग, बिल्कुल नंग धड़ंग, आ रहे हैं, जा रहे हैं, कहीं भी खड़े होकर सूसू कर रहे हैं। वो भी नंगा होकर घूम रहा है। सूसू आई तो वहीं खड़ा खड़ा करने लगा। सूसू है कि ख़त्म ही नहीं हो रही है, कितनी ढेर सारी सूसू की है उसने। ये क्या, सूसू से सारा बिस्तर भीगा हुआ है। एक क्षण तो जैसे समझ में ही नहीं आया कि क्या हो गया, और जब समझ में आया तो एक दूसरी तरह के भय ने जैसे जकड़ लिया। भय नहीं, शर्म। सबके बीच नंगे हो जाने जैसी शर्म। खिड़की के पार सवेरा होने के पहले वाली फीकी फीकी रोशनी फैल रही है। अब वो क्या करे? हाथ फेर कर देखा, सारा बिस्तर गीला है, सारे कपड़े गीले हैं। उठकर कहाँ जाए, कैसे कपड़े बदले? और बिस्तर सवेरा होते ही सबको मालूम हो जाएगा। जोत, अमी, डॉक्टर साहब, बंसीलाल, क्या कहेंगे सब लोग, क्या सोचेंगे? शर्म, दुख, गुस्सा और फिर आंसू, ढेर ढेर आंसू। अमी और जोत उठे हैं। जोत ने उसे आवाज़ भी दी है, पर वो है कि सांस रोके पड़ा हुआ है। वे दोनों तो चले गए, पर वो उठे कैसे? बंटी उठ बेटा, स्कूल नहीं जाना? पर बंटी ज्यों का त्यों पड़ा है, वो नहीं उठेगा, आज भी नहीं, कल भी नहीं, सारी ज़िंदगी नहीं उठेगा। जैसे वो सो नहीं रहा है, बस बिस्तर में जम गया है। मम्मी ने पास आकर रजाई उठाई तो उसने और कसकर आंखें मूंद ली। कोई ऐसा जादू नहीं हो सकता कि बिस्तर सहित गायब हो जाए। अरे ये क्या? ओह, गुड मॉर्निंग किड्स। दरवाजे पर डॉक्टर साहब की आवाज़ सारे कमरे में फैल गई। अमी जोत तो चले भी गए, उसे देखने के लिए ही तो आए हैं। मम्मी ने जल्दी से उस पर फिर रजाई डाल दी। तुम जरा उधर चलो। और फिर उसे गीले कपड़ों के साथ ही ऊपर से नीचे तक अपने शॉल में लपेट लिया और उसके गीले बिस्तर पर रजाई ढक दी। बंटी को कपकपी छूट रही है, पता नहीं सर्दी से या डर से। मम्मी बचाएंगी, पर आखिर कितनी देर तक? अपने कमरे में लाकर मम्मी जल्दी जल्दी उसके कपड़े बदलवा रही हैं। चेहरे पर ढेर ढेर परेशानी है। सूसू करके नहीं सोया था बेटा? रात में आया था तो बंसीलाल को क्यों नहीं जगा लिया? पर बंटी से कुछ नहीं बोला जा रहा है। मन का सारा भय और आवेश केवल हिचकियों में फूटा पड़ रहा है।
अब रो मत, रोता हुआ देखेंगे तो क्या कहेंगे सब लोग, मैं किसी को पता भी नहीं लगने दूंगी, चुप हो जाए एकदम। और ड्रेसिंग टेबल के सामने लाकर उसके बाल बनाने लगी तो फिर वही शीशी, वो भीतर तक कांप गया। नाश्ते की मेज़ पर बैठा तो उसकी नज़र नहीं उठ रही है। सब जल्दी जल्दी नाश्ता कर रहे हैं, सब कुछ ना कुछ बोल भी रहे हैं, पर बंटी को लग रहा है कि जैसे सब चुप हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं, केवल उसी की ओर देख रहे हैं। जैसे सबको मालूम हो गया है कि उसने बिस्तर में सूसू कर दिया है। बिना देखे ही वो देख रहा है। मम्मी के चेहरे पर परेशानी है, डॉक्टर साहब के चेहरे पर उपेक्षा है, जोत के चेहरे पर दया और अमी के चेहरे पर शैतानी, चिढ़ाने वाला भाव। टोस्ट सेक सेक कर देता हुआ बंसीलाल मुस्कुरा रहा है कि देखो इतना बड़ा बच्चा और बस बंटी ही है कि बेहद बेहद शर्मिंदा, अपनी ही नज़रों में गिरा, सबसे तुच्छ बना, जैसे तैसे दूध के घूंट निकल रहा है, दूध से ज़्यादा आंसू के घूंट निकल रहा है। मम्मी परेशान हो होकर पूछ रही हैं और हाथ में वही जादुई शीशी जो बिल्कुल खाली है। तुमने शीशी खोली थी जोत? नहीं मम्मी, मैं तो आपके कमरे में गई ही नहीं। अम्मी तुमने तो नहीं गिराया बच्चे? नहीं, बिना मम्मी की ओर देखे बड़ी लापरवाही से उसने जवाब दिया। गिराया हो तो बता दो बेटे, गिराया नहीं हो, मान लो गलती तो गिर गया हो तो बता दो, मैं कुछ नहीं कहूँगी। नहीं, हमने खोली ही नहीं शीशी, हम क्या सेंट लगाते हैं? बंटी तुमसे गिरा बेटे? नहीं, पर बंटी को खुद लगा जैसे अम्मी की तरह दबंग ढंग से वो नहीं नहीं कर सका। और ये मम्मी है कि उसे ही घूरे जा रही हैं। जोत और अम्मी को क्यों नहीं घूरती ऐसे? एक मैं ही हूँ तो फालतू। पर गुस्सा है कि टिक नहीं पा रहा है। एक डर है कहीं ये शीशी ही तो नहीं बोलने लगे, मैं बताती हूँ असली चोर। कल जब पीछे के मैदान में उड़ेल कर ढेर सारी मिट्टी ऊपर से डालकर हांफता हांफता वो आया था तो ठीक सिनेमा में देखे कार्टून फिल्म की तरह उस शीशे के हाथ पैर आंख नाक निकल आए थे और वो बड़ी देर तक उसके आगे पीछे नाचती रही थी। कमाल है, सारी की सारी शीशी उलट गई और कमरे में कहीं खुशबू का नाम तक नहीं। तुम लोगों ने नहीं गिराई, बंसीलाल ने सफाई करते समय नहीं गिराई, गिरती तो सारा कमरा गमक जाता। कहाँ गया सारा सेंट? ये तो जैसे कोई जादू हो गया। जादू शब्द से ही जैसे एक बार ऊपर से नीचे तक फिर सुरसुरी सी दौड़ गई। बंटी ने दोनों हाथों से कसकर कुर्सी पकड़ ली। शेव करने के बाद तौलिए से मुंह को खूब जोर जोर से रगड़ते हुए डॉक्टर साहब बोले, अरे छोड़ो अब, इतवार के दिन क्यों सवेरे सवेरे पचड़ा लेकर बैठ गई, जो हुआ सो हुआ, और मंगवा लेंगे। मंगवाने की बात नहीं है, पर आखिर जा कहाँ सकती है? मम्मी जैसे अपने से ही बोल रही हैं। स्वर में खीज और परेशानी है और चेहरे पर जैसे कोई गहरी चिंता उभर आई है। कहा ना फॉरगेट अबाउट इट. डॉक्टर साहब ने मम्मी का कंधा थपथपा दिया। एक सेंट की शीशी ही तो उलट गई है ना, कोई दुनिया जहान तो नहीं उलट गया। तुम्हारी दी हुई चीज़ थी, बुरा नहीं लगेगा? सवेरे सवेरे मूड खराब हो गया।
हम्म, तो इसलिए परेशान हो रही थी मम्मी। और इसके साथ ही भय की जगह एक संतोष जागा और एकाएक नज़र मम्मी की जगमगाती हुई अंगूठी पर चली गई। ये भी डॉक्टर साहब ने ही पहनाई थी। शादी का सारा का सारा दृश्य फिर आंखों के सामने घूम गया। मन में फिर कुछ कहीं कुलबुलाने लगा। कोठी के दरवाजे में घुसते ही बाईं ओर को दो कमरे हैं और एक बरामदा है। सवेरे आठ बजे से साढ़े बारह बजे तक डॉक्टर साहब यहीं रोगियों को देखते हैं। बरामदे के खंभे पर परिवार नियोजन का एक बड़ा सा बोर्ड लगा है। डॉक्टर की सलाह मानिए, दो या तीन बच्चे बस। बंटी बरामदे के कोने में बस्ते के ऊपर बैठा हुआ बस की राह देख रहा है। बरामदे की बेंचें रोगियों से भरी हैं, दो एक ज़मीन पर भी बैठे हैं। बंटी बड़े कौतूहल से उन्हें देख रहा है। कमरे में डॉक्टर साहब बैठे हैं। यहाँ से बंटी को वे भी दिखाई दे रहे हैं। शायद रोगी बारी बारी से अंदर जाते हैं। कैसे देखा जाता है रोगियों को, कैसे पता चल जाता है कि किसको क्या बीमारी है? नहीं है हालत तो बच्चे मत पैदा करो भाई। इस देश के लोगों को तीन की भी नहीं, कुल दो बच्चे ही पैदा करने चाहिए। खाने की कमी, कपड़े की कमी, जगह की कमी, नौकरियों की कमी। पों पों, बंटी बस्ता लेकर भागा। क्यों रे बंटी, तू गाड़ी में क्यों नहीं आता यार? क्यों आऊँगा गाड़ी में, घर से निकलो और सीधे स्कूल पहुंच जाओ, ना किसी से बोल सको ना कुछ। बस में कितना मज़ा रहता है, गाड़ी में तो शाम को घूमता हूँ। पर भीतर से कोई बोल रहा है, झूठ मूठ। नहीं बेटे, बच्चे लोग यहाँ सोएंगे। एक कमरा उभरता है और रह जाता है। फिर एक कमरे में जैसे तैसे ठूंसा हुआ सामान, अपने घर का सामान, उदास उदास सा, और उतना ही उदास सा बंटी उसे उस सामान के बीच में खड़ा दिखाई देता है। कहीं कोई और कुछ ना पूछे इसलिए बंटी बाहर सड़क की ओर देखने लगता है। अचानक फूफी की याद आ गई। झूठ बोलने से भगवान के घर बड़ी कड़ी सजा मिलती है। बंटी भैया, चोरी करने से पाप लगता है। वो कितना झूठ बोलने लगा है आजकल। सब गंदे गंदे काम करता है, गंदी गंदी बातें सोचता है। क्या होगा उसका अब? ड्राइंग की क्लास हो रही है। सर ने बोर्ड पर एक बोतल और एक प्लेट प्याला खींच दिया। बनाओ अपनी अपनी कॉपियों में। क्लास में शोर होने लगा। कोई किसी से रबर मांग रहा है तो किसी से शॉर्पनर। कुछ लड़कों के बीच क्रॉस जीरो वाला खेल शुरू हो गया। चुप चुप करो। थोड़ी थोड़ी देर बाद सर सारे पीरियड तक इसी तरह चिल्लाएंगे। बताओ तुमने खोली शीशी, तुमने खोली शीशी, तुमने खोली। बोर्ड पर प्लेट प्याले की जगह मम्मी का चेहरा घूमने लगता है। वो क्या समझता नहीं, मम्मी उसी पर शक कर रही हैं। करें, उसका क्या जाता है, उससे कहकर देखें। फिर बोर्ड पर बनी बोतल एकाएक डॉक्टर साहब की टांगों के बीच में आकर उल्टी लटक गई। छी छी, फिर वही सब बातें। उसने मन ही मन प्रॉमिस किया था कि अब वो ऐसी गंदी बातें नहीं सोचेगा, पर बात है कि फिर भी मन में आ ही जाती है। उसने उंगलियों का क्रॉस बनाया, अब कभी नहीं, कभी नहीं।
भूगोल की क्लास चल रही है, गंगा की यात्रा। गंगा हिंदुओं की पवित्र और हिंदुस्तान की बहुत ही महत्वपूर्ण नदी है। ये हिमालय पर्वत के गंगोत्री नामक ग्लेशियर से निकलती है। सर स्केल से बोर्ड पर लटके मैप में गंगोत्री दिखा रहे हैं। पहाड़ी मार्ग में ही इसमें अलकनंदा और मंदाकिनी नामक नदियां आकर मिलती हैं, तो इसकी धारा मोटी और गति तेज हो जाती है। हरिद्वार पर आकर इसका मैदानी मार्ग शुरू हो जाता है। हरिद्वार हिंदुओं का एक प्रमुख तीर्थ स्थान है। और सर ने स्केल से नक्शे में हरिद्वार दिखा दिया, पर नक्शे के हरिद्वार से बंटी के मन में हरिद्वार की कोई तस्वीर नहीं उभरती है। गंगा तो आगे चली जाती हैं, पर बंटी के मन में हरिद्वार ही अटक कर रह जाता है। नदी के किनारे कोई जगह है, पता नहीं कौन सी, पर वहीं फूफी आंखें मूंदे माला फेर रही हैं। बंटी झपट कर माला छीन लेता है। फूफी चिल्ला रही हैं, अरे बंटी भैया पाप लगेगा, पूजा में विघ्न डालते हो, कैसे पापी हो? और बंटी आंखें मूंद कर माला फेरने लगता है, जोर जोर से बोलकर, धर्मी करे धर्म फल पापी के होए। फूफी उसके पीछे दौड़ती है। वो माला पानी में फेंकने लगता है कि अचानक माला शीशी में बदल जाती है। वो खड़ा खड़ा शीशी में से पानी में कुछ उलट रहा है। बताओ, तुमने खोली शीशी, तुमने खोली? लोगों का ऐसा विश्वास है कि संगम में नहाकर सारे पाप धुल जाते हैं। संगम कैसे जाया जाता होगा? वो भी एक बार ज़रूर जाएगा। बंटी के पाप भी वहाँ ज़रूर धुल जाएंगे। बंगाल में आकर इसका नाम हुगली हो जाता है। कलकत्ता इसके किनारे एक बहुत बड़ा बंदरगाह है। कलकत्ता और ढेर सारे बंदरों के बीच उसे पापा का चेहरा दिखाई देने लगा। पापा के तरह तरह के चेहरे। कितनी बार उसने सोचा, पर पापा को चिट्ठी नहीं लिखी। अच्छा, पापा ही लिख देते। उसे क्या मालूम नहीं कि मम्मी उसे लेकर दूसरे घर में आ गई हैं। वकील चाचा भी कितने दिनों से नहीं आए। अच्छा अरूप, बताओ गंगा कहाँ से निकली है? बंटी खड़ा हो गया। गंगा, नक्शा, हरिद्वार, फूफी, बंदर, पापा, संगम, जाने कितने नाम हैं, जाने कितने चेहरे हैं कि भीड़ सी लग जाती है और सब गड्ढ-मड्ड हो जाते हैं, एक के ऊपर एक, और पता नहीं लगता कि गंगा कहाँ से निकली। बंटी स्कूल से लौटा तो मम्मी घर में ही मिली। अम्मी जोत नहीं लौटे थे और मम्मी अकेली ही थी। बंटी को अच्छा लगा। अकेली मम्मी हो तो घर भी अपना लगने लगता है। तुम आज कॉलेज नहीं गई मम्मी? नहीं बेटे, सब सामान जमाना था इसलिए दो दिन की छुट्टी ले ली। मम्मी ने बंटी के हाथ से बस्ता ले लिया। कमरे में आया तो देखा जोत की और अमी की अलमारी के बगल में एक और लंबी सी अलमारी खड़ी है। देख बंटी, तेरे लिए अलमारी लगवा दी है। दो खानों में तेरे कपड़े हैं और दो में तेरे खिलौने। अब ठीक से रखना अपनी अलमारी को। मम्मी इस समय कैसी लग रही हैं? टीटू की अम्मा काम करते हुए जैसी लगती थी वैसी ही। बंटी ने अलमारी खोली। दवाइयों की बदबू का एक भपका सा उड़कर आया। ये क्या, इसमें कैसी कैसी दवाइयों की सी बदबू आ रही है? बंटी छिटक कर पीछे हट गया। कुछ नहीं बेटा, डॉक्टर साहब की दवाइयों की अलमारी मैंने तेरे लिए खाली करवा ली। दो चार दिन में ये महक उड़ जाएगी। नहीं चाहिए हमें ऐसी अलमारी। घर का सारा आलतू फालतू सामान मेरे लिए, अपने लिए कैसा बढ़िया कमरा, कैसी बढ़िया अलमारी।
मम्मी एकदम पलट कर खड़ी हो गई। एक क्षण बंटी का चेहरा देखती रही, फिर पास आकर दोनों हाथ पकड़े और खींचकर पलंग पर बैठ गई। क्या कह रहा है? ये आलतू फालतू सामान है। पता है डॉक्टर साहब के कितने काम की थी ये अलमारी? मैंने खास तौर से तेरे लिए खाली करवाई, और तू है कि तो क्यों खाली करवाई? दे दो डॉक्टर साहब की अलमारी उन्हें। बंटी और मम्मी एकटक उसका चेहरा देख रही हैं। क्या है उसके चेहरे पर जो ऐसे देख रही हैं? एक बात कहूँ बेटे, मानेगा? अब बंटी की आंखें मम्मी के चेहरे पर टिक गईं। तू डॉक्टर साहब को पापा क्यों नहीं कहता? बंटी चुप। आंखों के आगे कहीं अपने पापा की तस्वीर तैर गई। बोल, कहेगा ना आपसे? नहीं। क्यों? मेरे पापा तो कलकत्ते में हैं। मम्मी एक क्षण चुप, चेहरा कहीं हल्के से सख्त हो आया। ठीक है, हैं, पर जोत और अमी भी तो मुझे मम्मी कहते हैं। उनकी मम्मी मर गई हैं इसलिए कहते हैं, मैं क्यों कहूँ? मम्मी उसे देखती रहीं और वो भी मम्मी को देखता रहा, एक टक, बिना नज़र हटाए, बिना झिझके। इतने में पोर्टिको में कार के रुकने की आवाज़ आई तो मम्मी बंटी का हाथ छोड़कर उठ पड़ी। ठीक है बंटी, जो तेरी समझ में आए कर। स्वर में सख्ती नहीं थी, गुस्सा भी नहीं था, शायद दुख था। जोत और अमी अपना अपना बस्ता उठाए गाड़ी से उतरे। बंटी, तू गाड़ी में क्यों नहीं आता यार? ये वाक्य कहीं से मन में कौंधा और डूब गया। आ गए तुम लोग, चलो जल्दी से हाथ मुंह धोकर कपड़े बदलो, मैं नाश्ता लगवाती हूँ। देखो बंटी को भी रोक रखा था अभी तक। हाँ बंटी तो है ही फालतू, अभी ये लोग घंटा भर और नहीं आते तो तुम और रोके रखती बंटी को। बंटी को भूख थोड़ी लगती है। अरे बंटी भैया, तुम पहले कुछ खा लो, सवेरे के गए हो, तुम्हें भूख नहीं लगती? हमारा तो यहाँ जी कलपता रहता है तुम्हारे मारे। उसे फूफी याद आ जाती है। मम्मी मेज लगाती हुई कैसी लग रही हैं, वहाँ तो बस एकदम प्रिंसिपल बनी रहती थी। यह लंबूतरी अलमारी बंटी भैया की है? वही हनुमान वाले लाल कपड़े पहन आया अमी। लंबूतरी कबूतरी बंदर कहीं का। ऐसी फालतू सी चीज़ उसे दे दी है तो मजाक नहीं उड़ाएंगे सब लोग। खाने की मेज़ पर बैठे कि कॉलेज का माली आ गया और ज़मीन तक झुककर सलाम किया। नमस्ते बंटी भैया, कैसे हो? हाथ जोड़े जोड़े ही उसने पूछा तो बंटी उछलकर माली के पास आ खड़ा हुआ। माली दादा, कैसा है मेरा बगीचा? तुम ठीक से पानी देते हो ना? उस पीले गुलाब की कलियां खिल गईं? कितनी बातें उसे पूछनी है। माली क्या आया जैसे उसके साथ बंटी का घर चला आया, बंटी का बगीचा चला आया। एक के बाद एक फूलों के नाम लिए जा रहा था बंटी, और उत्साह है कि जैसे मन में समा नहीं रहा है। माली, अब उससे भी अच्छा बगीचा यहाँ लगाओ बंटी के लिए। पहले यहाँ की सफाई करके खाद वाद डाल दो, फिर जो गमले और पौधे ज्यों के त्यों आ सकें उन्हें वैसे ही ले आना। बाकी एकदम नहीं आएंगे पौधे, मेरे बगीचे को हाथ नहीं लगाएगा कोई, मैं अभी से कह देता हूँ। माली दादा, तुम बिल्कुल नहीं छूना। स्वर में आवेश भी है और आदेश भी। ये उसके अधिकार की सीमा है। तुमने कमरा नहीं दिया, लंबूतरी अलमारी लगा दी, बहुत चाहने पर भी जैसे कुछ बोल ही नहीं सका, पर उसका बगीचा।
माली की गिजगिजी आंखों में जैसे कुछ तैरने लगा। इसे बनाए ना तू अपना बगीचा। मम्मी ने प्यार से उसके कंधे पर हाथ रखकर जैसे मनुहार की। नहीं, बिल्कुल नहीं है ये मेरा बगीचा। बीज और कलम लगा लगा कर बनाओ अपना बगीचा तो पता लगेगा कैसे बनता है बगीचा। ऐसा ही होता है बहू जी, ऐसा ही होता है। अपने बोए सींचे पौधों से ऐसा ही मोह होता है, बिल्कुल संतान जैसा। जहाँ एक बार लगाओ वहाँ से उखाड़ा नहीं जाता। और फिर थरथराते गले से बोला, तुम एक बार आकर देख जाना बंटी भैया, तुम्हारे बगीचे को तो मैं जान से भी ज़्यादा रखता हूँ। बंटी माली के हाथ में झूम गया। माली के हाथ को छूकर लग रहा है जैसे वो अपना बगीचा छू रहा है, उस पर हाथ फेर रहा है। कल परसों वो किसी दिन जरूर जाएगा। मम्मी जब तक बताती रही कि यहाँ क्या क्या करना होगा, बंटी वैसे ही उसके हाथ पर झूलता रहा। जब माली जाने लगा तो उसे गेट तक छोड़ने गया। कल फिर आना माली दादा, रोज आया करना। और जब तक माली दिखता रहा बंटी उधर ही देखता रहा। बच्चे पढ़ाई करने बैठे तो एक महाभारत छिड़ गया। अमी अपनी मेज पर से बंटी की किताबें उठा उठा कर फेंक रहा है और चिल्ला रहा है, किसने हटाई मेरी किताबें यहाँ से? ये मेरी मेज़ है, किसी को नहीं दूंगा मैं अपनी मेज़। ए अमी, क्या पागलपन कर रहा है? मम्मी ने तेरी किताबें मेरी मेज़ पर रख दी हैं, यहाँ बैठकर पढ़ ले। पर जोत अमी को रोकती रोकती इतने में बंटी घुसा और ले ले और फेंक मेरी किताबें और फेंक। और अमी की किताबें हवा में कलाबाजी खाती हुई ज़मीन पर लौट गईं और फिर दोनों गुथ गए। घूंसे मुक्के। बंटी ने खींच खींच कर दो थप्पड़ जड़े तो अमी जोर से चीखा और बंटी की बाह पर दांत भर काट लिया। मार डाला रे। मम्मी दौड़ी हुई आई, ये क्या हो रहा है? उन्होंने झपट कर दोनों को अलग किया। बिना कुछ किए ही जोत एक और अपराधी सी खड़ी हो गई। मैं मारूंगा इसको, मारूंगा, देखो क्या किया है इसने। और गुस्से में कांपते हुए बंटी ने अपनी बाह आगे कर दी। दो दांत मांस के भीतर गड़ गए थे और खून छलक आया था। अम्मी, ये क्या किया तूने? इस तरह काटते हैं बड़े भैया को? मम्मी ने सख्त आवाज़ में कहा। अमी रोता जा रहा है और घूर घूर कर बंटी को देखता जा रहा है। बस हो गया डांटना, लगाती ना थप्पड़। अभी वो ऐसे काट लेता तो। बंसीलाल अमी को बाहर ले गया तो मम्मी ने बहुत प्यार से बंटी को बाह में भर लिया। चल टिंचर लगा देती हूँ। नहीं लगाना मुझे टिंचर, मुझे कुछ नहीं करवाना। पता नहीं उसकी आवाज़ में गुस्सा था या दुख कि मम्मी की आंखें छलछला आईं। चल बेटे, शाम को डॉक्टर साहब से डांट पड़वाऊंगी अम्मी को। हाँ, डॉक्टर साहब से डांट पड़वाएंगी, जैसे खुद नहीं डांट सकती थी ना। और बंटी हाथ छुड़ाकर भाग गया। उसने टिंचर भी नहीं लगवाया। उस रात बंटी ने खाना भी नहीं खाया। डॉक्टर साहब ने अम्मी को डांटा, कान खींचा, बंटी को प्यार किया, समझाया कि दो दिन बाद ही तुम्हारी मेज़ बनकर आ जाएगी, एकदम नई और इनसे बढ़िया। पर बंटी अपने पलंग पर से हिला तक नहीं। तुम तो बहुत जिद्दी हो यार। डॉक्टर साहब लौट गए और जाने कैसे पापा आकर बैठ गए। तुम हमारे साथ कलकत्ते चलोगे बंटी? खूब घुमाएंगे फिराएंगे। वो कल ही पापा को चिट्ठी लिखेगा।
बंटी बस के लिए खड़ा है रोज़ की तरह। डॉक्टर साहब रोगियों को देख रहे हैं, पर वो किसी की भी तरफ नहीं देख रहा। रात वाला गुस्सा अभी भी भरा है मन में। सवेरे उसने किसी से बात नहीं की, अब वो किसी से नहीं बोलेगा, कभी नहीं बोलेगा। सामने लगे लाल तिकोन को घूर घूर कर देख रहा है बंटी। डॉक्टर साहब के शब्द तैर जाते हैं, इस देश में तो तीन भी नहीं, बस दो बच्चे पैदा करने चाहिए। तीसरा बच्चा फालतू बच्चा, तीसरा बंटी फालतू बंटी। अब तू कार में क्यों नहीं आता यार? अम्मी और जोत की अलमारियाँ, ये लंबूतरी अलमारी बंटी भैया की है। अम्मी और जोत की मेज़, किसी को नहीं दूंगा मैं अपनी मेज़, ये मेरी है। अपना अपना बस्ता लिए कार में बैठे हुए अमी और जोत सर से निकल जाते हैं, सर से घुस जाते हैं। ड्राइवर जाओ डॉक्टर साहब को ले आओ, ड्राइवर जाओ कॉलेज से मेम साहब को ले आओ। बस फालतू बंटी बस के लिए खड़ा है। अपने घर से उखड़ कर बंटी जैसे सभी जगह से उखड़ गया। क्लास में बैठा रहता है तो मन में घर तैरता रहता है। मम्मी, अमी, मम्मी का कमरा, कमरे का जादू और भी जाने क्या क्या। सबके बीच होकर भी जैसे वो सबसे कटा छटा अलग थलग सबको देखता रहता है। और जब घर में होता है तो आंखों के आगे कभी स्कूल तैरता रहता है तो कभी अपना पुराना घर, अपना बगीचा, बगीचे का एक एक पौधा और पौधे की एक एक पत्ती, फूफी, माली, दादा, मम्मी, वहाँ वाली मम्मी। रात में कहानी पढ़ता है और बड़ी मुश्किल से पाई हुई राजकुमार की जादू की दूरबीन उसकी आंखों पर लग जाती है। लो, नीली रोशनी में नहाया हुआ मम्मी का कमरा आंखों के सामने झिलमिलाने लगता है। कमरा, कमरे की हर चीज़ और वो सब कुछ जो उसने वहाँ देखा था। बस जहाँ वो होता है वहीं नहीं रहता और सब जगह रहता है, सब कुछ देखता रहता है। एक रेल 125 यात्रियों को लेकर जा रही है। एक स्टेशन पर उसमें से 48 यात्री उतर जाते हैं और 56 यात्री चढ़ जाते हैं। तो बताओ, पापा रेल में बैठकर कब आएंगे? आज पापा को ज़रूर ज़रूर चिट्ठी लिखेगा, सारी बात लिखेगा। पहले कुल यात्रियों में से उतरने वाले यात्रियों को घटाओ, फिर बचे हुए यात्रियों में चढ़ने वाले यात्रियों को। फूफी को ठेल कर चपरासी ने चढ़ा दिया। पता नहीं और कितने यात्री चढ़े, बस भीड़ ही भीड़ तो थी, ढेर ढेर आदमी, कोई गिन सकता था? वो सारा शोर आसपास भनभनाने लगा। नहीं, शायद सब लड़के बातें करने लगे। कुछ पता ही नहीं किसको घटा दिया किसको जोड़ दिया। अच्छा हुआ सर ने एक बार भी उससे सवाल नहीं पूछा, नहीं तो क्या बताता वो। अब मम्मी से समझेगा। मन तो करता है कुछ नहीं समझे, सब गलत करके ले जाए, फेल हो जाए। फिर मम्मी पूछे तो उससे कि क्यों हुआ फेल। सचमुच फेल हो गया तो अम्मी और जोत क्या सोचेंगे? फेलू फेलू। अम्मी सामने से दौड़ गया। डॉक्टर साहब क्या सोचेंगे? पर इस बार वो ज़रूर फेल हो जाएगा। उसके दिमाग में कुछ भी तो नहीं घुसता। पढ़ने में उसका बिल्कुल बिल्कुल मन नहीं लगता। पापा को मालूम पड़ेगा तो।
बंटी स्कूल से लौटा तो घर में घुसते ही नज़र फिर उसी लाल तिकोन पर गई, तीसरा बच्चा। इस समय घर में कोई नहीं है। यह कोई नई बात नहीं है। उस घर में भी तो स्कूल से आकर वो अकेला ही रहता था। मम्मी तो उसके बाद आती थी, पर इस घर में आकर पुरानी बात भी नई लगती है, नई और अजीब। यहाँ अकेले होकर वो कितना ज़्यादा अकेला हो जाता है, सबके आने तक बस गुमसुम बैठा रहता है। भारी भरकम बस्ता कमरे के कोने में रखा और फिर लाल हुआई अपनी उंगलियों को सहलाने लगा। तभी नज़र दीवार के सहारे रखी नई मेज पर गई। पुलक कर वो मेज के पास आया, एकदम नई और चिकनी। हाथ फेर कर देखा तो अच्छा लगा। फिर पता नहीं क्या हुआ कि लौट आया। गड़े हुए दांतों का दर्द जैसे फिर से कहीं उभर आया। नहीं, वो कोई मेज वेज नहीं लेगा, यहाँ का कुछ भी नहीं लेगा। अमी और जोत अपनी अपनी मेज पर बैठकर काम करेंगे। उसने तो एक कोने में ज़मीन पर ही अपना सब कुछ जमा लिया है। इन दोनों के साथ जब वो रोज़ रोज़ ज़मीन पर बैठकर पढ़ा करेगा तो मम्मी कितनी दुखी होंगी, कितना परेशान होंगी। अच्छा है, वो चाहता है कि मम्मी परेशान हो, दुखी हो। यहाँ आकर जाने कैसे मम्मी की परेशानी और दुख के साथ उसका संतोष और सुख जुड़ गया है। एक बदला बदला और एकाएक ख्याल आया, वो इस समय पापा को चिट्ठी क्यों नहीं लिख लेता? अगर आज पूरी नहीं हुई तो फिर कल इसी समय लिखेगा। दो तीन दिन में तो पूरी हो ही जाएगी। किसी के सामने तो लिख भी नहीं सकता, प्राइवेट वाली जो है। अधूरी चिट्ठी अपने कपड़ों के नीचे छिपा कर रख देगा बस। इस बार अगर पापा ने चलने को कहा तो वो चला जाएगा। मम्मी खूब रोएंगी, रोती रहें। किसी काम से बंसीलाल उधर आया, आ गए बंटी भैया, और चला गया। खाने नाश्ते की कोई बात ही नहीं हुई, उसे कौन भूख लगी है। मम्मी के कमरे का दरवाज़ा उड़का हुआ है बस। एक बार भीतर जाने की इच्छा हो आई। बंटी ने धीरे से दरवाज़ा खोला। कमरा साफ और जमा हुआ। वो भीतर घुसा तो मन में एक अजीब सा भय समा गया, जैसे कोई चोरी कर रहा हो। और क्षण भर को इच्छा कौंधी, कोई चीज़ यहाँ से उठाकर ले जाए और अपनी अलमारी में छिपा दे लंबूतरी। पलंग को देखते ही फिर गंदी गंदी बातें दिमाग में आने लगीं। उंगलियों का क्रॉस कितना बेकार हो जाता है ऐसे मौक़ों पर। फिर एक डर और डर से भी ज़्यादा कौतूहल। उसने धीरे से टेबल की दराज खोली, पता नहीं क्या निकल आए, पर ज़्यादा उलटने पलटने की हिम्मत नहीं हुई, सो वापस बंद कर दी। रोज़ थोड़ा थोड़ा करके देखेगा तो एक दिन ज़रूर पता लगेगा, पर क्या? उसे खुद नहीं मालूम कि किस बात का पता लगाना है। वो तो इतना जानता है कि इस कमरे में बहुत सी बातें हैं, बड़ी अजीब अजीब, रात में होने वाली, छिपकर होने वाली। उस दिन रात में डरकर जब आ गया था तो क्या मालूम था कि यहाँ क्या पता लग जाएगा। ऐसी और भी बहुत सी बातें होंगी इस कमरे में। और फिर कुछ वैसा ही देख जान लेने को मन अकुलाने लगा।
बाहर अचानक कोई खटका हुआ तो बंटी भागकर अपने कमरे में आ गया। दरवाज़ा बंद करना भी भूल गया, अब तो ज़रूर पता लग जाएगा। पापा की चिट्ठी कल शुरू करेगा, आज सोच ले कि क्या क्या लिखना है। बंटी पोर्टिको की सीढ़ियों पर आ खड़ा हुआ। सामने के उबड़ खाबड़ मैदान के बीच ही कहीं अपना बगीचा लहला आया। गुलाब, डेलिया, मोरपंखी की मीनारें, हवा में थिरकती हुई घास की फुनगियाँ, घास के बीच बलखाता पाइप। आज भी माली दादा आएगा, उसकी पानी देने की छोटी सी झाड़ी, छोटी सी कुदाली फावड़ा सब लेकर। वे सब वहीं छूट गए थे। गाड़ी फाटक में घुसी तो लगा जैसे वो इतनी देर तक अमी और जोत की प्रतीक्षा कर रहा था। गाड़ी भीतर आई तो देखा मम्मी भी नीलों के साथ आ गई हैं। खट खट फाटक खुले। आगे आगे बस्ता लिए अमी और जोत, पीछे पर्स लिए मम्मी। लाल तिकोन। तू यहाँ खड़ा खड़ा हमारी राह देख रहा था? जोत ने उसके कंधे पर हाथ रख दिया। अपनी मेज देखी बेटे, पसंद आई? यह क्या जमाई नहीं किताबें? हर काम मैं ही करूँगी तेरा। आठ बजे डॉक्टर साहब लौटे और साढ़े आठ पर हम सब लोग खाने की मेज़ पर आ गए। पापा, बंटी भैया की मेज़ आ गई, फिर भी इन्होंने अपनी किताबें उस पर नहीं रखी। मम्मी ने खूब समझाया पर आपको चावल दूं या चपाती? पर डॉक्टर साहब ने इस बात का जवाब नहीं दिया। उनकी नज़रें बंटी के चेहरे पर जम गईं। नज़रें मिलते ही बंटी ने आंखें नीची कर लीं। अब कनखियों से मम्मी को देख रहा है। उनका परोसता हाथ जैसे रुक गया है। क्यों बंटी, मेज़ पसंद नहीं आई बेटे? हमने तो सबसे अच्छी वाली मेज़ पसंद की थी तुम्हारे लिए। बंटी चुप, मम्मी भी चुप। बंटी भैया कहता है वो ज़मीन पर ही पढ़ेगा, मेज़ पर कभी पढ़ेगा ही नहीं। चुगलखोर सुअर कहीं का। मम्मी बिना किसी से कुछ पूछे सबकी प्लेटों में कुछ कुछ डालने लगी हैं। तुम इतनी जिद क्यों करते हो बेटे? कोई अच्छी बात है इस तरह जिद करना? अभी खाना खाकर अपनी किताबें मेज़ पर जमाओगे, हम देखने आएंगे, समझे? डॉक्टर साहब ने जैसे अंतिम फैसला दे दिया और खाना खाने लगे। बंटी ने भी फैसला सुन लिया और खाना खाने लगा, चुप और नजरें नीची। अम्मी लगातार बोले जा रहा है बेवकूफ़ों की तरह। मम्मी मांगने पर सबको कुछ ना कुछ देती हैं, अपनी ओर से भी पूछ लेती हैं, पर बंटी जानता है कि मम्मी भी उसकी तरह बिल्कुल चुप हैं। पर वे परोस कैसे रही हैं? उनकी आंखें तो बंटी की प्लेट में चिपकी हुई हैं। बंटी को देखे जा रही हैं एक टक घूर घूर कर, और एक टक देखने से ही जैसे आंखों में तराइयाँ आ गई हैं, गीली गीली आंखें। खाने के बाद मम्मी ने जल्दी जल्दी किताबें मेज़ पर जमा दी। जमा ले बंटी, पापा गुस्सा होंगे, जोत समझा रही है। मम्मी भी होठों ही होठों में कुछ ना कुछ बोले जा रही हैं। बस बंटी चुपचाप खड़ा है, ना बोल रहा है ना विरोध कर रहा है। जब सब कुछ जम गया तो मम्मी गुस्से से बोली, बेकार की बातों पर जिद मत किया कर, समझा? सारे समय कुछ ना कुछ उल्टा सीधा करते रहना। और मम्मी जब अपने कमरे में घुस गई तो बंटी ने चुपचाप सारा सामान ज़मीन पर उतार दिया।
पापा मम्मी, बंटी भैया ने अमित दौड़ गया। डॉक्टर साहब खड़े हैं शायद गुस्से में, पीछे पीछे मम्मी खड़ी हैं शायद डरी हुई, और बंटी खड़ा है जैसे पत्थर। बंटी तुमने फिर वही किया? ठीक है, तुम्हारी मेज़ हम कल ही वापस भिजवा देंगे, तुम ज़मीन पर ही काम करोगे, समझे? और आगे से इस तरह की जिद करोगे बेटे तो हम बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करने जा रहे हैं, समझे? ऐसे कैसे चलेगा? बंटी की आंखें एकदम ज़मीन में गड़ी हुई हैं और वहाँ पहले से ही मम्मी की दो आंखें चिपकी हुई हैं। प्लेट वाली गीली आंखों के कोनों में गोल गोल दो बूंदें उभर आईं। टप टप उसकी अपनी आंखों के आंसू मम्मी की आंखों में टपकने लगे और दोनों के आंसू मिल गए। धूप ढल गई थी पर उसकी गर्मी और चौंधा अभी बाकी है। बंटी और जोत छत पर खड़े खड़े मूंगफली खा रहे हैं। जोत बोले जा रही है पता नहीं क्या क्या। बंटी चुप। यहाँ छत पर खड़े होने से शहर दिखाई देता है। घुसमुस बने हुए घर, गलियाँ, आते जाते लोग, तांगे, पहाड़ियों की सरहदों से घिरे मैदान देखे कितने दिन हो गए। बहुत दिनों से तो उन मैदानों की सैर भी नहीं की, पहाड़ की तलहटियों में झांका भी नहीं। कोई धुनी रमाए साधु, कोढ़िन बनी राजकुमारी, पंख बांटने वाली नीलपरी। तू बोलता क्यों नहीं बंटी, अभी भी गुस्सा है? अरे इतना गुस्सा करते रहोगे ना बंटी तो तुम्हारा खून ही जलेगा। हाँ, बाप का गुस्सा ले आए हो। लाल लाल आंखें करते हुए पापा, यू शट अप. तुझे अपनी मम्मी की याद नहीं आती जोत? कैसी थी तेरी मम्मी? अचानक बंटी पूछता है। ए, आती है थोड़ी थोड़ी। नहीं अब नहीं आती, चाची अम्मा की आती है कभी कभी। छुट्टियों में हम इलाहाबाद जाएंगे उनके पास, तू भी चलना। मेरी मम्मी तुझे अच्छी लगती है? हूँ लगती है। मेरे पापा को देखेगी ना तो वे भी खूब अच्छे लगेंगे। खूब अच्छे हैं मेरे पापा, मैं उन्हें लिख रहा। खट से जीभ काट ली धत तेरे की। वो कभी कुछ कर ही नहीं सकता, जो इतनी सी बात भी छिपा कर नहीं रख सकता तो क्या करेगा। इस बार पापा जब आएंगे तो मैं तुझे भी अपने साथ ले चलूँगा। खूब घुमाते हैं मुझे, फिर जो कहो सो ही दिलवाते हैं। तू चलेगी तो तुझे भी दिलवाएंगे। तू मेरे पापा को पापा क्यों नहीं कहता? मेरे पापा भी तो बहुत अच्छे हैं। बंटी चुप। बंटी बेटा, और दो बाहें लिपट आईं। आज रात में जब सब सो जाएंगे तो चुपचाप उठकर पापा को चिट्ठी लिखेगा। आगे से इस तरह की जिद करोगे तो हम बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे, समझे? वो पापा के साथ चला जाएगा। मम्मी डॉक्टर साहब खाने की मेज़ पर बैठे हैं। बंटी पहुंचा तो मम्मी उसे देखते ही बोलती बोलती बीच में ही रुक गई। ज़रूर उसी के बारे में बात कर रहे होंगे। शिकायत और क्या। खाना शुरू हुआ तो रोज़ की तरह हर कोई कुछ ना कुछ बोल रहा है। चुप है तो केवल बंटी। बंटी ने बोलना ही बंद कर दिया है। खाने के समय खा लेता है, सोने के समय सो लेता है, बाकी समय पढ़ता रहता है। कहानियाँ, हजार हजार बार पढ़ी हुई कहानियाँ, या फिर ड्राइंग बनाता है।
डॉक्टर साहब लगातार उसकी तरफ क्यों देखे जा रहे हैं? क्या देख रहे हैं? उसके चेहरे पर कुछ लिखा हुआ है? कहीं पता तो नहीं लग गया कि वो छिपकर उनके कमरे में जाता है, चीज़ें उलट पुलट कर देखता है, या कि वो पापा को चिट्ठी लिखने की बात सोच रहा है। अजीब सी बेचैनी होने लगी बंटी को। डॉक्टर साहब देख रहे हैं तो जैसे सभी उसकी ओर देख रहे हैं, मानो वो कोई तमाशा हो। उसने मम्मी की ओर देखा, मम्मी उसकी नहीं रह गई हैं। ये जानते हुए भी ऐसे मौक़ों पर नज़र मम्मी की ओर ही उठती है, पर मम्मी डॉक्टर साहब की ओर देख रही हैं। डॉक्टर साहब जब बंटी को देखते हैं तो पता नहीं क्यों मम्मी हमेशा डॉक्टर साहब की ओर देखती रहती हैं। त्रिकोण में तीन भुजाएं होती हैं, जैसे अ ब स एक त्रिकोण है। बंटी कल घूमने चलोगे हमारे साथ? क्लास में पढ़ाते हुए सर खट से डॉक्टर साहब में बदल गए। बंटी समझने की कोशिश कर रहा है, अ ब स घूमना, आजकल कुछ भी तो समझ में नहीं आता। चलो कल तुम्हें घुमा कर लाएं, खूब दूर लंबी ड्राइव पर। हम भी चलेंगे पापा लंबी ड्राइव पर, खूब मज़ा आएगा। आहा जी। अमी अपनी कुर्सी पर ही फुदकने लगा। नो नो, कल कोई नहीं जाएगा, तुम तो बिल्कुल नहीं। तुमने मेज को लेकर बंटी भैया को नाराज़ कर दिया ना, अब हम ले जाकर उसको खुश करेंगे। ये सब डॉक्टर साहब कह रहे हैं। उसने एक बार हिम्मत करके नज़र उठाई और डॉक्टर साहब को देखा। वे उसी की तरफ देखकर मुस्कुरा रहे थे। बंटी को उनका मुस्कुराता चेहरा अच्छा लगा, बहुत अच्छा। फिर उस चेहरे में से जाने कैसे पापा का चेहरा उभर आया, जैसे चश्मा बदल कर पापा बैठे बैठे मुस्कुरा रहे हैं। और फिर उस चेहरे की मुस्कान उसके अपने चेहरे पर चिपक गई। केवल चेहरे पर ही नहीं, जैसे हाथ पैरों में भी चिपक गई, मन में भी चिपक गई। चलूँगा, उसने धीरे से कहा। कैसे जाएगा बंटी अकेला? मैं भी जाऊंगा, मैं ज़रूर जाऊंगा। बंटी भैया कोई लाट साहब है जो अकेला जाएगा? और अम्मी ने गुस्से में आकर कुर्सी पर एक लात जमा दी। अम्मी! डॉक्टर साहब गुस्से में दहाड़े तो बंटी का मुस्कुराता मन भी जैसे एक क्षण को सहम गया। कैसा डांटते हैं सब आदमी लोग शायद। अम्मी की तो पे बोल गई। रोता भन्नाता भीतर चला गया। अब बोलो कि हमारी गाड़ी है, हमारी मेज है, बंटी भैया को घर भेज दो। मम्मी अम्मी को गोद में उठा लाई। चलो तुम लोगों को मैं घुमाने ले जाऊंगी, खूब सारी चीज़ें दिलवाऊंगी। ले जाओ, गाड़ी तो हमारे पास रहेगी, पैदल पैदल घुमा लाना, बहुत हुआ तांगा कर लेना, खटर खटर करता रहेगा। रात में सोया तो ख्याल आया, आज पापा को चिट्ठी लिखनी थी, पर आज नहीं, कल लिख देगा या फिर कभी। आंखें बंद करते ही कमरा सड़क पर निकल आया। लंबी लंबी सड़क, उन्हीं मैदानों की ओर जाती हुई उसकी मोटर दौड़ रही है। किसी तरह विभू और कैलाश देख लें, एक बार टीटू के यहाँ झांकता चले। अमी तुम नहीं, जोत तुम भी नहीं, शकुन तुम भी नहीं, केवल बंटी। बंटी नाराज है, बंटी को खुश करना है।
एकाएक लाल तिकोन पर जैसे किसी ने ढेर सारी स्याही पोत दी। डॉक्टर साहब ने छः बजे आने को कहा था। वैसे तो वो आठ बजे आते हैं, पर आज उसके लिए अपने मरीज भी छोड़कर आएंगे। बंटी साढ़े पाँच बजे से ही तैयार है। कितने दिनों से उसने कोई चीज़ ही नहीं खरीदी, आज खरीदेगा। जोत के लिए भी खरीदेगा और चलो अम्मी के लिए भी खरीद लेगा। वो तो है ही पाजी। मन में सब कुछ लुटा देने वाली उदारता समा रही है। थोड़ी थोड़ी देर में जाकर घड़ी देख रहा है। पापा आते हैं तब भी वो इसी तरह पगलाया पगलाया रहता है। आज पापा और डॉक्टर साहब के चेहरे भी तो घुल मिल जा रहे हैं। पापा की बात सोचो तो डॉक्टर साहब का चेहरा आ जाता है और डॉक्टर साहब की बात सोचो तो पापा का चेहरा। दोनों चेहरे जैसे एक ही हो गए, अलग अलग रहे ही नहीं। जादू से चेहरा बदल सकता है तो दो चेहरे एक जैसे नहीं हो सकते? जरूर हो सकते हैं, हो ही गए हैं। आज कहीं बात करते करते वो डॉक्टर साहब को पापा ही ना कहने लग जाए। जोत और अमी को मम्मी ने पढ़ने बैठा दिया है। जरूर कुछ लालच दिया होगा। हो सकता है मम्मी कल दोनों को घुमाने ले जाएं। डॉक्टर साहब की डांट के सामने अमी राम तो ठंडे। छः बज गए, अब तो आते ही होंगे। बीमारों की भीड़ में से आना भी तो आसान नहीं है। सवेरे तो वो खुद अपनी आंखों से देखता है, सारी बेंचें और कुर्सियां तो भर जाती हैं, ज़मीन पर भी जैसे जगह नहीं रहती। सबसे बड़े डॉक्टर हैं शहर के। पहली बार बंटी के मन में डॉक्टर साहब को लेकर गर्व जागा, जैसा मम्मी को लेकर अक्सर जागा करता था। डॉक्टर साहब को लेकर भी वो गर्व कर सकता है, डॉक्टर साहब उसके भी कुछ। कहीं हल्के से पापा की तस्वीर तैर गई। साढ़े छः। अब बंटी को बेचैनी होने लगी। मम्मी तो ऐसे आराम से बैठी हैं जैसे उन्हें मालूम ही नहीं कि आज छः बजे बंटी का जाने का प्रोग्राम भी है। और फिर समय के साथ साथ बंटी की बेचैनी दुख और फिर गुस्से में बदलने लगी। सात बजे के करीब कंपाउंडर ने आकर बताया, डॉक्टर साहब उठने ही वाले थे कि तभी वर्मा साहब को हार्ट अटैक की खबर आ गई। मुझे यहाँ खबर करने को कहकर वो वहाँ चले गए। रोगियों के मारे मैं भी जल्दी नहीं आ सका। बंटी ने खींच खींच कर जूते मुझे उतार फेंके। झूठ, सब झूठ। खाली खाली उसे बहकाने के लिए कह दिया। नहीं ले जाना था तो क्यों कहा था? अम्मी अंगूठा छिपाकर टिल्ली लिली करता हुआ निकल गया तो मन हुआ गला पकड़कर दबा दे उसका। किसने कहा था कि उसे ले जाओ ड्राइव पर? वो क्या जानता नहीं कि ये घर उसका नहीं है? यहाँ की कोई चीज़ उसकी नहीं है, यहाँ का कोई आदमी उसका नहीं है। वहाँ तो अपना घर होगा, अपने लोग होंगे बेटे, सब झूठ। यहाँ तो मम्मी भी उसकी नहीं रह गई। मन हो रहा है मम्मी के कमरे की एक एक चीज़ उठाकर फेंक दे, घर की सारी चीज़ें चकनाचूर कर दे। गुस्से से भन्नाते हुए उसने अलमारी खोली। बस इसी पर तो उसका अधिकार है। एक एक खिलौना निकाल कर फेंक दिया, एक एक कपड़े कमरे में छितरा दिए। बंटी झपट कर मम्मी ने बाँह पकड़ ली। ये क्या पागलपन मचा रखा है? बंटी ने पूरी ताकत लगाकर अपने को छुड़ा लिया और कपड़ों को पैरों के तले रौंदने लगा। लो लो और लो।
कभी अकल भी आएगी तुझे या नहीं? जब देखो घर में किसी ना किसी बात पर तूफान मचाए रखता है। मैं जितना चुप रहती हूँ उतना ही शेर हुआ जा रहा है। मम्मी ने उसे पलंग पर पटक कर दोनों हाथों से दबोच दिया। कोई बात नहीं समझेगा, मौका बेमौका कुछ नहीं देखेगा, बस। चुप करो, बंटी पूरी ताकत से चीखा और फिर बेहद थका पिटा सा फूट फूट कर रो पड़ा। आंसू है कि उफनते चले आ रहे हैं। जरा मम्मी की पकड़ ढीली हुई कि छिटक कर उठा और रंगों की शीशियों वाला डिब्बा उठाकर दे मारा। खड़ड़ झन। कुछ शीशियां साबुत लुढ़क गईं, कुछ चकनाचूर हो गईं। तड़ाक। और शीशियों से ढेर बिखरे ढेर सारे लाल पीले रंग एक दूसरे में मिलकर तेजी से घूमे और जहाँ के तहाँ स्थिर हो गए। मारो और मारो, बंटी खुद ही पलंग में औधा धंस गया। अमी, जोत, बंसीलाल, मम्मी सब आगे पीछे घूम रहे हैं। सबकी आवाज़ें भी फैले हुए रंग दलिए में बदल जाते हैं। मत चढ़ाओ बहू जी इतना माथे, देखना एक दिन आप ही। बंटी इस तरह करते हैं बेटे, एक प्यार भरा थरथराता हाथ, तड़ाक एक थप्पड़, ढेर सारी शीशियां टूट जाती हैं, ढेर सारे रंग बिखर जाते हैं। आवाज़ें कहीं बहुत दूर से आ रही हैं, पता नहीं कहाँ से। क्या कर दिया आज तुमने, इसने तो रो रो कर प्राण दे दिए। क्या? ओह, कैसी बात करती हो तुम, इतना सीवियर हार्ट अटैक था, मुझे शायद रात में भी वहीं रहना पड़े। वर्मा तो बिल्कुल। बंसीलाल, गर्म पानी रखो नहाने का, तब तक तुम एक प्याला चाय दे दो जरा। बस और कुछ नहीं। बंटी के लिए एक शब्द भी नहीं, जैसे वो कहीं है ही नहीं। एक कार एक घंटे में चालीस किलोमीटर चलती है तो बताओ तीन सौ साठ किलोमीटर चलने में कार एकदम चलते चलते रुक जाती है। हार्ट अटैक, अटैक यानी हमला। वर्मा साहब का लंबा चौड़ा शरीर लेटा है और ढेर सारे सिपाही बंदूक ताने उन पर अटैक कर रहे हैं। ठाएं ठाएं। बहुत दिनों से उसने बंदूक नहीं चलाई, आज वो ज़रूर चलाएगा, वो भी अटैक करेगा। ठाएं ठाएं। वर्मा साहब की छाती पर घाव ही घाव हो गए हैं। कभी उसके हार्ट पर अटैक हो जाए तो उसके भी उतने ही घाव हो जाएंगे। टन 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 घंटी बजती ही जा रही है। दूसरे सर आ गए। क्लास में बहुत शोर हो रहा है। सर ने स्केल को मेज पर पीटते हुए कहा, चुप करो बच्चों, चुप। वो अब हमेशा चुप रहा करेगा, कभी किसी से नहीं बोलेगा, जोत से भी नहीं, मम्मी से तो बिल्कुल नहीं। जैसे जैसे घर पास आ रहा है, मन ही मन में जैसे एक अजीब सी दहशत समा रही है। सवेरे तो किसी ने कुछ नहीं कहा, पर अब घर के दरवाजे पर उतरता है तो जैसे पैर आगे नहीं बढ़ रहे। लाल तिकोन, वो खड़ा खड़ा उसे ही घूरता रहता है। उसमें बना हुआ लड़का टिल्ली लीली करता हुआ चारों ओर घूमने लगता है। माँ दोनों बच्चों को दोनों हाथों से पकड़कर चल पड़ती है। चलो मैं तुम्हें घुमा लाती हूँ।
इस देश में तो दो बच्चे, बस कुल दो बच्चे। इस देश में ही नहीं, इस घर में भी दो बच्चे, बस कुल दो बच्चे। वहाँ तो बच्चे भी होंगे बहन जी। चलो अच्छा हुआ, यहाँ अकेला अकेला कैसा डाँव डाँव डोले था। नहीं, बस कुल दो बच्चे। बंटी ने बस्ता वहीं टिका दिया और खड़ा खड़ा सड़क देखता रहा। भीतर जाने की इच्छा नहीं हो रही। भीतर वो जाएगा भी नहीं, बस सड़क पर ही दौड़ता चला जाएगा, दौड़ता चला जाएगा। पर कहाँ? लेकिन इस बार ये कहाँ भी उसे रोक नहीं सका और वो सचमुच दौड़ पड़ा। दौड़ते दौड़ते जब वो अपने घर के फाटक पर पहुंचा तो उसकी सांस फूली हुई थी। पता नहीं दौड़ने से, पता नहीं डर से। अपना घर, अपना बगीचा, पर फिर भी जैसे कुछ भी अपना नहीं लग रहा। घर की सारी खिड़कियां बंद हैं और दरवाजे पर ताला लटक रहा है। वो भीतर जा ही नहीं सकता। अपने घर में कभी ऐसा हो सकता है कि चाहो तो भी अंदर नहीं जा सको? वहाँ अपना घर होगा बेटा। हम्म, वहाँ भी नहीं जा सकता, जाएगा भी नहीं। तभी सड़क पर से दो आदमी बातें करते हुए निकल गए। बंटी मेहंदी की आड़ में हो गया, कोई देख ना ले। फिर अपने बगीचे का चक्कर लगाया। क्यारियां नम थी सर्दियों में। माली दादा ने दोपहर में पानी दिया होगा। वो एक एक पौधा देखने लगा, एक एक पत्ती छू छू कर। सिरे पर आम का पौधा, कितनी नई पत्तियां आ गई हैं। सारा बगीचा घूम कर देख लिया। अब मम्मी, अमी और जोत लौट आए होंगे। उसे ना देखकर मम्मी बंसीलाल से पूछ रही होंगी। पता नहीं बरामदे में रखा बस्ता देखा भी होगा या नहीं। परेशान मम्मी, इधर उधर देखती हुई मम्मी, आवाज़ देती हुई मम्मी, अच्छा किया यहाँ चला आया। अब वो यहाँ से जाएगा ही नहीं, कभी कभी नहीं। पापा, बंटी भैया घर में है ही नहीं, पता नहीं कहाँ चला गया। डॉक्टर साहब के माथे पर बल, मम्मी की गीली आंखें, पीला हुआ है चेहरा। मम्मी प्रिंसिपल होकर भी डॉक्टर साहब से डरती हैं। यहाँ थी तो बोलती ऐसे थी जैसे सबको डांट रही हों, खाली उसे प्यार करती थी। वहाँ उसे डांटती हैं और सबको। अच्छा है आज पता चलेगा। मनी मन में एक संतोष है कुछ ऐसा कर डालने का जो नहीं करना चाहिए, मम्मी को परेशान करने का। कोई सड़क से गुजरता तो बंटी छिप जाता। कहीं हीरा लाल या माली दादा ही इधर से आ जाएं और उसे देख लें तो बस सारा खेल ख़त्म। पर यह तो सोचा ही नहीं था कि यहाँ आकर शाम का अंधेरा भी बढ़ेगा और धीरे धीरे बढ़ता ही जाएगा। भूख भी लगेगी, सर्दी भी लगेगी। अब टीटू के घर की बत्तियां जल गईं। एक क्षण को उस रोशनी से जैसे राहत मिली। वहाँ चला जाए। अरे हमने तो सोचा था बड़े ठाठ होंगे तुम्हारे वहाँ, यूँ डोले डोले फिर रहे हो। धत, वहाँ नहीं जाएगा। बाहर का अंधेरा मन में उतरने लगा। डर, एक अजीब सा डर। मम्मी उसे देखने आई क्यों नहीं? कहीं ऐसा तो नहीं कि उन्हें ख्याल ही नहीं आया हो कि बंटी घर में है ही नहीं।
या कि डॉक्टर साहब ने कह दिया हो कि यह सब यहाँ नहीं चलेगा और चलती चलती मम्मी रुक गई हों। अब यदि मम्मी रात तक नहीं आई तो? वो फाटक पर खड़ा होकर सड़क की ओर देखने लगा। अब तो इधर से कोई आ भी नहीं रहा। ये सड़क तो वैसे भी बहुत सुनसान हो जाती है। कोई आए और उसे देख ले या वही किसी को आते जाते देखता रहे, पर कोई नहीं। बंटी पेड़ पर चढ़ गया। यहाँ से तो दूर तक दिखाई देता है, कोई मोटर, कोई पैदल, कोई, पर कोई नहीं। गालों पर से आंसू बहने लगे। उपेक्षा, अपमान, मन हुआ ऊपर से कूद पड़े, खूब घाव हो जाए, हार्ट अटैक। उसके आंसू मम्मी के गालों से बहने लगे। बंटी बंटी। नीचे उतरा तो एक गुस्सा, दहशत, अपने को ही मारे, हाथ पैर तोड़ डाले। पेड़ की एक सूखी टहनी उठाई और शटाक शटाक मेहंदी को सूंघना शुरू किया। अब भी कोई नहीं आया। फूल पत्ते नोचने शुरू किए। कोई काला पाप वाप नहीं लगता। तोड़ तोड़ कर ढेर लगा दिया। अपने ही बोए फूल पत्तों को तोड़कर रौंद कर जैसे एक संतोष मिल रहा है। अभी भी कोई नहीं आया। और फिर खुद ढेर होकर घास पर लौट गया, भूखा ठिठुरता हुआ, रोता हुआ। एकाएक लगा जैसे घर का दरवाज़ा खुला और फटी फटी आवाज़ में गाती हुई फूफी आ रही हैं, मेरे तो गिरधर गोपाल। सांस जहाँ की तहाँ रुक गई, आंखें मिच गईं, पर फूफी है कि बढ़ती चली आ रही है। फूफी का भूत, फूफी मर गई और रानी मर गई, पर उसके प्राण तो अपनी बेटी में अटके रह गए। सो वो चिड़िया बनकर उसी के कमरे में, फूफी के प्राण भी इसी कमरे में अटके रह गए। मुंदी आंखों से ही दिखाई दे रहा है। एक सफ़ेद आकृति हवा में लटकी हुई कसरत कर रही है। One two three four. बंटी सांस रोक के कहीं डूबता चला जा रहा है, गहरे, खूब गहरे में। छुन छुन, ये सोनल रानी की पायल है। अब तक राजा के सारे बच्चे तो खत्म हो गए होंगे, वो भूखी तो मरेगी नहीं। आवाज़ पास आती जा रही है और बंटी और गहरे में डूबता जा रहा है। घर घर, सोनल रानी की सांस ऐसी ही होती होगी। खट, अजीब अजीब आवाज़ें आ रही हैं और फिर एक हाथ छाती पर, अटैक। मुझे मत मारो, एक घुटी हुई चीख, पता नहीं निकली भी या नहीं, पर हाथ जैसे छाती में ही घुस गया। बंटी बंटी, किसी ने बाहों से पकड़कर बैठा दिया। वो फटी फटी आंखों से देख रहा है, कौन है सामने? तू यहाँ यहाँ पड़ा है तू जब से? कोई उसके कंधे बुरी तरह झकझोर रहा है। धीरे धीरे अंधेरे में एक चेहरा साफ होकर उभरता है, बदहवास सा चेहरा, लाल आंखों वाला चेहरा। बोल बोल, तू क्यों ये सब करने पर तुला है? क्यों अपनी और मेरी ज़िंदगी में जहर घोलने पर तुला है? कौन सा कष्ट है तुझे वहाँ पर? क्या तकलीफ़ है? ओ, पर मम्मी को देखकर कोई तसल्ली नहीं हो रही, कोई डर भी नहीं लग रहा, कुछ भी तो नहीं लग रहा।
रोज एक हंगामा खड़ा कर देता है, रोज एक तमाशा, कोई कब तक सहेगा, आखिर क्यों सहेगा? बाएं गाल पर तड़ तड़ की आवाज़ हुई, मम्मी ने शायद मारा है। ठीक है, तेरे पापा तुझे अपने पास बुलाना चाहते हैं, मैं भेज दूंगी, वहीं रहो। मम्मी उसे घसीटती हुई ले गई और एक तरफ से उठाकर गाड़ी में पटक दिया। वो न चला न गाड़ी में चढ़ा। मम्मी अभी भी कुछ ना कुछ बोले जा रही हैं, पता नहीं क्या क्या। उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा, उसे कुछ लग भी नहीं रहा। मम्मी को शायद पता ही नहीं कि सोनल रानी तो उसे ढर। अब तो मम्मी की बात सुनाई भी नहीं दे रही है। बंटी के बाहर का ही नहीं, भीतर का भी जैसे सब कुछ थम गया। थम नहीं गया, जैसे सब कुछ सहम गया। जिद, गुस्सा, रोना, चिल्लाना। स्कूल से लौटकर पोर्टिको में खड़ा खड़ा वो अमी, जोत और मम्मी की राह देखता रहता है। पर जब वे लोग आ जाते हैं तो लगता है नहीं, वो उनकी राह तो नहीं देख रहा था। तीनों एक साथ उतरते हैं पर बुरा नहीं लगता। ए बंटी चल रमी खेले, तो खेलने बैठ जाता है। स्कूल से आए नहीं कि तुम लोगों की ताश शुरू हो गई, आज होमवर्क नहीं करना। मम्मी झिड़कती है तो चुपचाप पढ़ने बैठ जाता है। कई बार पेंटिंग करने को मन करता है, पर रंग की बहुत सारी शीशियाँ तो टूट गईं, सारे रंग बह गए, अब जो बचे कुचे रंग है उनसे कुछ बनता ही नहीं। मम्मी जब भी उसे अकेला पाती हैं, आकर कारण अकारण प्यार करने लगती हैं। उस मम्मी की आंखों में जाने क्या कुछ तैरता रहता है। खाने की मेज पर बैठते समय नज़र नीचे किए रहने पर भी अ ब स त्रिकोण उभर आता है और उसकी भुजाएं एक सिरे से दूसरे तक दौड़ती रहती हैं। मम्मी की आंखें उसकी प्लेट में चिपकी हुई उसे घूरती रहती हैं। जब तक डॉक्टर साहब घर में रहते हैं, मम्मी कहीं भी रहें, कुछ भी करें, उनकी आंखें बंटी के आगे पीछे ही घूमती रहती हैं, उसे ही देखती रहती हैं। वो पढ़ता है तब भी, वो खाता है तब भी, सोता है तब भी, सतर्क, चौकन्नी और घूरती हुई आंखें। पहले बंटी उन आंखों की एक तीखी सी चुभन महसूस करता था, अब केवल आंखों का होना भर महसूस करता है। सवेरे डॉक्टर साहब के जाते ही मम्मी की आंखें लौटकर उनके अपने चेहरे पर चिपक जाती हैं और वे जल्दी जल्दी कॉलेज जाने के लिए तैयार होने लगती हैं। उस समय तक वे आंखें बिल्कुल बदल जाती हैं। अच्छा, मम्मी बिना आंखों के देखती कैसे होंगी? पर देखती हैं, शायद वैसे ही जैसे वो आजकल आंखें होने पर भी कुछ नहीं देखता, या कि हो सकता है कि मम्मी के पास दो जोड़ी आंखें हों, चेहरे भी तो। बंटी डॉक्टर साहब के बगल में बैठा हुआ जा रहा है स्टेशन पापा को लेने के लिए। पिछली बार माली के साथ गया था तांगे में बैठकर तो कितना प्रसन्न था, सारे रास्ते चहकता गया था। इस समय भी चाह रहा है कि खुश हो, महसूस करे कि पापा आ रहे हैं, पर भीतर का सब कुछ गुमसुम हो गया है। कितनी कितनी बातें तो वो सोचा करता था पापा से कहने के लिए, पापा को लिखने के लिए, पर इस समय तो जैसे एक अजीब सा डर है जो मन में समा रहा है। नहीं, डर भी नहीं, न खुशी न डर, बस कुछ नहीं। सचमुच पापा उसके लिए आ रहे हैं?
कल स्कूल से लौटा तो मम्मी घर में ही थी। लपक कर उसका बस्ता ले लिया। आ गया बेटा? तो मम्मी आज कॉलेज गई नहीं, पर कपड़ों और जूतों से लग रहा है कि गई होंगी। हो सकता है जल्दी आ गई हों, पता नहीं क्यों। ले कपड़े बदल ले। बहुत दिनों बाद मम्मी उसके लिए इस तरह कपड़े लेकर आई हैं। लग रहा है मम्मी जैसे कुछ परेशान है, पर उसने तो कुछ नहीं किया। जाने क्यों ये बात कहीं बहुत गहरे मन में बैठ गई है कि मम्मी की परेशानी के बीच कहीं वही होता है। कपड़े बदलते ही मम्मी उसे कंधे से थाम कर अपने कमरे में ले गईं। उसका मन जैसे भीतर से और ज़्यादा सहमने लगा। सारे दिन की बात याद की, कहीं भी तो कुछ। तभी नज़र पलंग पर बिखरे हुए कागजों पर पड़ी। बंटी ने पहचाना, पापा के नाम लिखे हुए उसके पत्र, जिन्हें वो कभी पूरा नहीं कर सका। जाने कितने पत्र उसने शुरू किए और बिना किसी को पूरा किए कपड़ों की अलमारी के नीचे दबाता गया। ये सब मम्मी निकाल कर लाई हैं। अपराध और संतोष की मिली जुली भावना एक साथ ही तैर गई। उसने मम्मी की ओर देखा। वे एकटक उसकी ओर देख रही हैं। बंटी, तूने लिखी हैं ये चिट्ठियाँ? बंटी चुप। उसकी लिखाई मम्मी क्या पहचानती नहीं, फिर क्यों पूछ रही हैं? पापा के पास भी भेजी हैं। बंटी चुप। मन में अफसोस उभरता है कि क्यों नहीं पूरा करके इन चिट्ठियों को भेजा। भेज देता तो अभी तमक कर कहता, हाँ भेजी हैं और भी भेजूंगा। बोल बेटे, मैं गुस्सा नहीं हो रही, सिर्फ पूछ रही हूँ, भेजी हैं तूने चिट्ठियाँ? कैसे भेजी, किसके हाथ भेजी? बंटी चुप। क्या बोलने को कुछ है ही नहीं। मैं सोच रही थी ये उनका अपना आग्रह है, अपनी ही जिद है, पर अगर तूने लिखा है तब तो पता नहीं मम्मी उससे बोल रही हैं या अपने आप से। एकाएक मम्मी ने बंटी को खींचकर अपने से चिपका लिया। क्यों बंटी, क्या तेरा सचमुच ही मन नहीं लगता? तू पापा के पास जाना चाहता है, जाएगा? ठीक है बेटे, तू वहीं चला जा, तेरे पापा तुझे लेने आ रहे हैं। अब मैं भी नहीं रोकूंगी, जब तू ही खुश नहीं तो आखिर अपने पापा से कम जिद्दी तो तू भी नहीं। और मम्मी के हाथ की पकड़ ढीली हो गई। बंटी तब भी कुछ नहीं समझा। सारी बात तो सवेरे समझ में आई। नहीं, सारी बात तो अभी भी उसकी समझ में नहीं आई। बस मालूम हुआ कि पापा आ रहे हैं, पर सारी बात कुछ इससे ज़्यादा है। पिछली बार भी पापा केवल उससे मिलने नहीं आए थे, और भी बहुत कुछ कर गए थे। उसे तो बाद में पता लगा था। उसके बाद मम्मी का रोना। इस बार क्या करेंगे? उसने डॉक्टर साहब की ओर देखा। वे सामने सड़क पर नज़र गड़ाए हुए गाड़ी चला रहे हैं। पापा ने डॉक्टर साहब को देखा है कभी? बिना जान पहचान के डॉक्टर साहब घर आने के लिए कैसे कहेंगे? सवेरे मम्मी ने बंटी को अपने हाथ से तैयार किया और खुद यूं ही घूमती रहीं। तो डॉक्टर साहब ने पूछा, तुम स्टेशन नहीं चलोगी? नहीं। क्यों? बस यूं ही, तुम और बंटी जाओ। डॉक्टर साहब एक क्षण देखते रहे। हम्म, ठीक है। फिर उनका चेहरा अखबार में छिप गया। तुम कॉलेज तो नहीं जा रही हो ना? अखबार एक ओर रखकर उन्होंने पूछा तो मम्मी ने ऐसे देखा मानो पूछ रही हूँ क्या?
भाई किसी को तो घर में रहना चाहिए, मुझे तो दस बजे एक ज़रूरी मीटिंग में जाना है। पर वे यहाँ आएंगे नहीं। क्यों नहीं आएंगे? I will insist. बंटी तुम भी जोर लगाना बेटे, समझे? और बंटी ने तभी सोच लिया कि वो एक बार भी नहीं कहेगा। पापा यहाँ आ गए तो बात कैसे करेगा? इस घर में तो बात भी नहीं कर सकता। कितनी कितनी बातें करनी है उसे। और फिर जैसे एक सिरे से बातें उभरने लगीं, इतनी इतनी कि सब कुछ गड़बड़ होने लगा। पापा घर आ गए तो पापा आएंगे, पर पापा नहीं आए। स्टेशन पर बंटी ने ही पापा को पहचाना। देखते ही हमेशा की तरह पापा ने लपक कर उसे बाहों में भर लिया और गोद में उठाकर ढेर सारे किस्सू दे दिए। फिर जोर से सीने में चिपका लिया। बंटी बेटा। बाहों में भिचे भिचे सीने से चिपके चिपके बंटी के मन में बहुत दिनों का जमा हुआ कुछ पिघलने लगा। अनायास ही आंखों में आंसू आ गए। उन्हें भीतर ही भीतर पीता हुआ वो गोद से नीचे उतर आया। इतना बड़ा होकर वो रोएगा भी नहीं, गोद में भी नहीं चढ़ेगा। पापा की पहली वाली बात याद आ गई, लड़कियों की तरह रोते हो। पापा दोनों कंधों से थामे उसे देख रहे हैं, पर जैसे पहले देखते थे वैसे नहीं, खूब घूर घूर कर देख रहे हैं। एकाएक लगा जरूर कहीं आगे पीछे से मम्मी की आंखें भी देख रही होंगी। सब लोग उसे इस तरह क्यों देखते हैं? उसे जाने कैसा कैसा लगने लगा, डर सा। पापा उसी तरह देखते हुए उससे पूछ रहे हैं, कुछ कह रहे हैं, और डॉक्टर साहब एक तरफ खड़े हैं चुपचाप। और अब डॉक्टर साहब हाथ मिलाकर घर चलने के लिए जिद कर रहे हैं, खूब खूब कुछ और भी कह सुन रहे हैं, और बंटी एक तरफ खड़ा है चुपचाप। बंटी तुम घसीट कर ले चलो पापा को, देखो तो बात ही नहीं मानते। बंटी ने पापा की ओर देखा। पापा वैसे मुस्कुरा रहे हैं पर बिल्कुल नहीं मुस्कुरा रहे हैं। ऐसे कहीं मुस्कुराया जाता है? सारा चेहरा तो कैसा सख्त सख्त सा हो रहा है। पापा भी कहीं प्रिंसिपल हो गए क्या? अभी भी नज़रें बंटी के चेहरे पर ही टिकी हुई हैं। कहो बेटा पापा से चलने के लिए। चलिए ना पापा, उसने सहमे सहमे स्वर में कहा तो पापा की नज़रों की चुभन और तीखी हो गई। बंटी और भी ज़्यादा सहम गया। बात यह है, पापा डॉक्टर साहब से कुछ कह रहे थे। एक क्षण को बंटी की आंखों के सामने धीरे धीरे रात का अंधेरा फैल गया और उसकी छोटी सी हथेली में से पापा का हाथ फिसलता ही चला गया। अपने घर के फाटक पर रह गए वो और मम्मी अकेले अकेले। वो और डॉक्टर साहब लौट रहे हैं। पापा सर्किट हाउस उतर गए। उसे उतरने के लिए भी नहीं कहा। कितनी बातें करनी थी उससे पापा से। अब चार बजे घर आएंगे तो क्या वो बात कर पाएगा? बंटी की बात से भी ज़्यादा ज़रूरी पापा का काम है। पापा उसके लिए नहीं आए हैं, अपने काम के लिए आए हैं। और थोड़ी देर पहले बंटी के मन में जो कुछ पिघला था जैसे फिर जमने लगा। स्कूल भी वो नहीं गया और पापा भी नहीं ले गए। अब वो क्या करे? इस कमरे से उस कमरे में, भीतर से बाहर यूं ही आ जा रहा है। घर में वो और मम्मी रहें अकेले अकेले, ऐसा बहुत कम होता है आजकल। पर जब भी होता है उसे अच्छा लगता है। तब मम्मी उसे प्यार करती हैं और थोड़ी देर के लिए पुरानी वाली मम्मी हो जाती हैं।
आज भी तो दोनों ही हैं, पर कुछ ना कुछ करता हुआ मम्मी के पास जाता भी है तो मम्मी बस एक बार उसकी ओर देखती ज़रूर हैं, फिर नज़रें हटाकर कुछ करने लगती हैं, जैसे कटी कटी फिर रही हूँ। वो पापा के पास से आया है, इसलिए मम्मी नाराज़ हैं, दुखी हैं। अच्छा है, हो नाराज़ हो दुखी, अभी क्या है, अभी तो वो यहीं घूमने गया था, जब उनके साथ कलकत्ता चला जाएगा तब पता लगेगा। अब कहकर तो देखें उससे कि मत जा, तब वो बताएगा, पर मम्मी ने कुछ भी नहीं कहा। साढ़े चार बजे के करीब पापा आए तो मम्मी ने ऐसे नमस्ते किया जैसे अजनबी को कर रही हूँ। जोत भी कैसे देख रही है पापा को। बंटी का मन हो रहा है कि पापा जोत से बातें करें, उसे प्यार करें, तभी तो जोत को अच्छे लगेंगे पापा। उसने कहा था कि मेरे पापा भी खूब अच्छे लगेंगे, पर पापा तो। चाय की मेज़ पर गए तो ढेर सारी खाने की चीज़ें फैली हुई थीं। वे लोग जिस दिन इस कोठी में आए थे ठीक उसी तरह। उस दिन डॉक्टर साहब मम्मी की खातिर कर रहे थे, आज क्या मम्मी पापा की खातिर कर रही हैं? बार बार लग रहा है कि कोई लंबा सा आदमी आएगा और दहाड़ता हुआ कहेगा, वाह, आज खाने की मेज़, खाने की मेज़ लग रही है। वो मम्मी और पापा, अमी और जोत नए आदमी के सामने कैसे चुपचाप बैठे हैं, जैसे वो उस दिन बैठा था, पर आज भी तो सब चुप हैं। उसका बड़ा मन हो रहा है कि वो कुछ ना कुछ बोलता ही रहे, जैसे अमी और जोत उस दिन बोल रहे थे, जैसे हमेशा बोलते हैं। पर पापा की नज़रें इस तरह गड़ी हुई हैं उसके चेहरे पर कि कुछ कहा भी नहीं जाता। फिर मम्मी भी तो चुप हैं। मान लो वो कुछ कहे और पापा जवाब ही ना दें तो जोत कहेगी नहीं, कैसे हैं तेरे पापा? पापा ही उससे क्यों नहीं कुछ पूछते बोलते? अपने मम्मी पापा के साथ बैठकर भी खाने की मेज़ खाने की मेज़ लगी ही नहीं। चाय के बाद मम्मी पापा को लेकर बैठने के कमरे में घुसी तो वो भी पीछे पीछे लगा चला आया। मम्मी गर्दन घुमा घुमा कर इस तरह कमरे को देख रही हैं जैसे पापा नहीं, वे खुद बाहर से आई हैं और पापा हैं कि कमरा देख ही नहीं रहे। मुझे खबर देर से मिली थी, इसीलिए बधाई भी नहीं भेज सका। मम्मी चुप। बंटी का मन हो रहा है कुछ बात करे, इधर उधर की कुछ भी। मम्मी पापा और उसने एक साथ नाश्ता किया है, एक साथ कमरे में बैठे हैं और वो इस समय को, इस स्थिति को जैसे पूरी तरह महसूस करना चाहता है भीतर तक, पर अपनी जगह ऐसा जम गया है कि ना हिला डुला जा रहा है ना कुछ बोला ही जा रहा है। एकाएक उसकी इच्छा हुई कि पापा से कहे, चलिए पापा हमें घुमा लाइए, यहाँ तो रात तक भी बैठा रहा तो कुछ नहीं कहा जाएगा। और ढेर सारी बातें, जो देख तो ले कि पापा उसे ले जा रहे हैं, वो सारी चीज़ें लिए चला आ रहा है। अम्मी उछल उछल कर उसकी चीज़ें देख रहा है, अरे ये भी है बंटी भैया।
वैसे तो मैंने लिखा ही था, यो भी सवेरे से मुझे यह बहुत बात अधूरी छोड़कर पापा बंटी की ओर देखने लगते हैं। मम्मी एक बार बंटी की ओर देखती हैं, फिर पापा की ओर, फिर उनकी नज़रें ज़मीन पर गड़ जाती हैं। उनका चेहरा कैसा पीला पीला हो रहा है। अच्छा है, अब मम्मी को पता लगेगा। बता दे पापा को कि मम्मी यहाँ आने के बाद उसे मारने लगी हैं, कभी उसके साथ नहीं सोती और और खट उंगलियों का क्रॉस बन जाता है। बंटी, तू अम्मी और जोत के साथ खेल बेटा। हूँ, उसे उठा देना चाहती हैं। डर रही होंगी ना कि बंटी सब बता देगा। वो बिल्कुल नहीं जाएगा और पापा को सारी बात बताएगा। पापा उसी के लिए तो आए हैं, मम्मी की तो पापा से कुट्टी है। फिर वो टस से मस नहीं हुआ। पापा उसे देख रहे हैं पर जैसे उसका चेहरा नहीं देख रहे, चेहरे के भीतर और कुछ देख रहे हों, और मम्मी सहमी सहमी पापा को देख रही हैं। फिर अब स जाओ बेटे बाहर खेलो। इस बार पापा ने कहा तो बंटी भन्नाता हुआ चला गया। स्टेशन पर गया तो बेटे इस समय हमें कुछ ज़रूरी काम है, शाम को हम आएंगे। अब की बार आए तो बेटे बाहर खेलो। फिर आए किस लिए हैं यहाँ पर? कहीं अमी टिल्ली लीली करता हुआ हवा में तैर गया। पर गुस्सा पापा पर नहीं मम्मी पर आ रहा है। पहले मम्मी नहीं थी तो सारे दिन पापा ने उसे कितना घुमाया था, आज ज़रूर मम्मी ने कुछ। और फिर जैसे पुराना सारा गुस्सा भी एक साथ उभर आया, कुछ ऐसा करे कि मम्मी को पता लगे। और जब थोड़ी देर बाद बुलाकर पापा ने प्यार से अपनी गोद में बिठाकर पूछा, बेटा हमारे साथ कलकत्ता चलोगे ना, मैं तुम्हें लेने आया हूँ। तो मम्मी की ओर देखते देखते ही गुस्से में ऐसे बोला जैसे पापा को नहीं मम्मी को जवाब दे रहा हो। ज़रूर चलूँगा, मैं यहाँ बिल्कुल नहीं रहूँगा। ये बात उसने हज़ार हज़ार बार मम्मी को ही तो कहनी चाहिए। अच्छा है मम्मी भी सुन लें। पापा ने उसे अपनी बाह में समेट लिया तो बंटी के मन में अभी का जमा हुआ गुस्सा जैसे बह आया। पापा से चिपका चिपका ही वो रो पड़ा। पापा ने कसकर उसे सीने से चिपका लिया। रो मत बेटे बंटी, रो मत। और उनकी अपनी आवाज़ भी भीग गई। जाने कहाँ से देखती हुई मम्मी की आंखें बिल्कुल सूख गईं। बिना आंसू की भीगी भीगी आंखें, सफ़ेद चेहरा। अब पता लगेगा मम्मी को। पापा उसे घुमा रहे हैं, कलकत्ते के बारे में बता रहे हैं, पर बंटी कुछ ही नहीं सुन रहा। वो सोच रहा है, सोच ही नहीं रहा, देख रहा है। मम्मी उसके पलंग पर बैठी रो रो कर कह रही हैं, मत जा बंटी मत जा, मैं तेरे बिना रह नहीं सकूंगी आज तक कभी। और मन ही मन वे शर्तें तैरती हैं जो मम्मी के सामने वो रखेगा। मम्मी सब मानेगी तो रहेगा, पक्का वाला प्रॉमिस, झूठ झूठ का बहकावा अब नहीं चलेगा। वो क्या जानता नहीं कि मम्मी उसके बिना नहीं रह सकती? डॉक्टर साहब, अम्मी, जोत, कोठी वोठी सब ठीक है, पर बंटी? अच्छा बंटी, ये डॉक्टर साहब तुम्हें कैसे लगते हैं? अचानक पापा ने पूछा और नज़रें बंटी के चेहरे पर गड़ा दी तो बंटी की समझ में ही नहीं आया कि क्या कहे। बस कहीं हल्के से डॉक्टर साहब का चेहरा उभर आया।
फिर धीरे से बोला, अच्छे हैं। और उनके ये बच्चे? जोत तो बहुत अच्छी है, मुझे बहुत प्यार करती है, मुझसे कभी झगड़ा भी नहीं करती। अरे ये पापा ऐसे क्यों देख रहे हैं? लगा जैसे कहीं कोई गलती हो गई, पर उसने तो किसी के बारे में कोई भी बुरी बात नहीं की। अच्छा कांजी पियोगे तुम? पापा ने उसके बाद कुछ नहीं पूछा। रात में बंटी अपने पलंग पर लेटा लेटा बराबर देख रहा है कि कब मम्मी आती हैं और कब रो रो कर उसके सामने गिड़गिड़ाती हैं। रास्ते में सोची हुई सारी शर्तों को उसने फिर एक बार मन ही मन दोहरा लिया। जोत अपनी एक सहेली के यहाँ गई है, अम्मी साथ साथ टंगा हुआ चला गया। अकेले लेटे लेटे बंटी का समय ही नहीं कट रहा है। यूँ सामने एक किताब खोल रखी है, पर ध्यान तो सारा। मम्मी अपने कमरे में है डॉक्टर साहब के पास, ज़रूर रो रही होंगी। हो सकता है डॉक्टर साहब से कह रही हूँ कि वे समझाएं। सोचती होंगी कि मैं उनसे डर जाऊंगा। अब तो पापा हैं, अब तो मैं कहूँगा ये सब नहीं चलेगा, मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। अगर कहीं डॉक्टर साहब समझाने आ ही गए तो उनको क्या जवाब देगा, ये तो सोचा ही नहीं। नहीं, उन्हें कोई जवाब नहीं देगा। पर कोई आ ही नहीं रहा, हिम्मत ही नहीं हो रही है शायद आने की किसी को। इतने में जोत और अमी आए और सीधे मम्मी के कमरे में घुस गए। ये लोग कैसे उनके कमरे में घुस जाते हैं, जाने क्यों वो इस तरह कभी उस कमरे में नहीं घुस पाता। या तो कभी मम्मी ले गई हैं तो गया, या फिर छिपकर। थोड़ी देर बाद जोत आई और पूछा, तू कल अपने पापा के साथ कलकत्ते जा रहा है? तो उस कमरे में यही सब बातें हो रही हैं। हाँ, मेरे पापा लेने आए हैं, जाऊंगा नहीं मैं। बंटी इतनी ज़ोर से बोला कि मम्मी अपने कमरे में भी सुन लें। पता नहीं मम्मी ने सुना या नहीं, पर जोत ने सुन लिया और कपड़े बदलने चली गई। कहाँ तो मम्मी की आंखें उसके आगे पीछे घूमा करती थीं, उसके भीतर तक का सब कुछ देखती रहती थीं, पर आज क्या हो गया? उसकी आंखें भी इस तरह घूम फिर सकती तो वो भी देखता कि मम्मी क्या कर रही हैं, क्या कह रही हैं। थोड़ी देर बाद एकाएक मम्मी कमरे के दरवाजे पर आकर खड़ी हो गई। बंटी ने भरपूर नज़रों से मम्मी को देखा और फिर किताब पढ़ने लगा, जैसे उसे किसी का कोई इंतज़ार नहीं। धीरे धीरे मम्मी आकर पास बैठ गईं। बंटी ने मन ही मन में जल्दी से एक बार फिर सब दोहरा लिया, कहीं ऐसा ना हो कि मम्मी रोने लगें तो वो खुद भी रो पड़े। नहीं, रोना वोना बिल्कुल नहीं है इस बार। पर मम्मी कुछ नहीं बोली, बस उसका सिर सहलाने लगी। उसने एक बार फिर मम्मी की ओर देखा, नहीं मम्मी रो तो नहीं रही, अब रोएं शायद। पर जब नहीं रोई तो बंटी ने कहा, मैं कल पापा के साथ कलकत्ते जा रहा हूँ। मम्मी एकटक उसकी ओर देखती रहीं, जैसे उसकी बात का अर्थ समझने की कोशिश कर रही हों, या कि जैसे उस पर विश्वास नहीं हो रहा हो, पर रो तो नहीं रही। मैं फिर कभी तुम्हारे पास आऊँगा भी नहीं, पापा के पास ही रहूँगा हमेशा। मम्मी उसके बाल और गाली सहलाती रहीं, फिर धीरे से बोली, बंटी।
बंटी जैसे अगले वाक्य के लिए तैयार, अब कहो कि मत जा। तेरे लिए क्या क्या लाऊं बेटे, तू अपनी पसंद की चीज़ें बता दे, वही सब। तो क्या मम्मी उसे रोक नहीं रही हैं? उसे सचमुच ही भेज रही हैं? उसके भीतर ही भीतर कुछ ऐंठने लगा। मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं तुम्हारी कोई चीज़ नहीं लूँगा। उसने जलती नज़रों से मम्मी को देखा, मानो कह रहा हो, अब अब बोलो, अब रो। पर इस पर भी मम्मी नहीं रोई। सूखी आंखें और उससे भी ज़्यादा सूखा चेहरा। डॉक्टर साहब हैं ना घर में, इसीलिए नहीं रो रही। डरती जो हैं, कल देखना, और नहीं रोई तो क्या है, वो तो चला जाएगा। पापा के साथ खूब घूमेगा कलकत्ते में, नई नई चीज़ें देखेंगे। इतना बड़ा शहर, घूमते घूमते मर भी जाओ तो ख़त्म ही ना हो। रात में वो पापा के साथ घूमता रहा अजीब अजीब जगहों में। अचानक कहीं से मम्मी आ गई और उसे गोद में उठाकर रोने लगी, फूट फूट कर। वो मम्मी और पापा लौट रहे हैं, चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं, और जैसे ही घर के दरवाजे पर पहुंचते हैं, पापा डॉक्टर साहब में बदल जाते हैं। वो घर भी पता नहीं कौन सा था। सवेरे आँख खुली तो वो अपने बिस्तर में था। दूसरे दिन भी मम्मी नहीं रोई, उससे एक बार भी नहीं कहा कि तू मत जा, तो बंटी खुद रो पड़ा छिपकर बाथरूम में। नाश्ते की मेज पर सब चुप। जोत और अम्मी उसे ऐसे देख रहे हैं जैसे जानते ही नहीं हो। डॉक्टर साहब और मम्मी मेज पर नजरें गड़ाए हुए जैसे उसे ही देख रहे हों। सब देखो पर कोई मत कहो कि मत जा। सब शायद यही चाहते हैं कि मैं चला जाऊं, मम्मी भी। और जैसे मन में कुछ उफनने लगा, गले में आकर कुछ ऐसा फंस गया कि खाते नहीं बना। बस असुआई आंखों के सामने से एक बार फिर लाल तिकोन तैर गया। न मम्मी कॉलेज गई, न उसे स्कूल भेजा। बहुत मन हुआ कि कह दे कि वो स्कूल क्यों नहीं जाएगा, कल भी नहीं गया, आज भी नहीं, उसे पढ़ना नहीं, उसे पढ़ना नहीं है। पर कुछ भी नहीं कह सका। गला जैसे किसी ने भींच दिया है, गला नहीं कहीं कुछ और जैसे भिज गया है। मम्मी चुपचाप उसका सामान जमा रही हैं, उसके कपड़े, उसके खिलौने। मन हुआ भड़बड़ाता हुआ जाए और एक एक कपड़ा निकाल कर बाहर फेंक दे। नहीं जाएगा वो कलकत्ते, क्यों जाएगा, कैसे जाएगा, एक महीने बाद इम्तहान नहीं है उसके, वो रहा है कभी मम्मी के बिना। पर कुछ नहीं, कुछ भी नहीं कहा गया उससे। वो आंसू पीता हुआ इधर उधर घूमता रहा। मम्मी सामान जमाती रही। जैसे जैसे समय बीतता गया आंसू भी जैसे भीतर जाकर जम गए। और जब सब कुछ जम जमा गया तो मम्मी उसके सामने आकर खड़ी हो गई। उसके दोनों कंधों को पकड़कर पूछा, बंटी वहाँ जाकर मुझे बिल्कुल भूल तो नहीं जाएगा? चिट्ठी लिखेगा मुझे? और देख बेटे, यदि वहाँ मैं बिल्कुल याद नहीं करूँगा, मैं कभी भी चिट्ठी नहीं लिखूँगा, तुम मेरी। बाकी शब्द जैसे भीतर ही घुट कर रह गए। अब बोलो, अब रो रो। और मम्मी की आंखें सचमुच ही छलछला आईं, पर वे कुछ भी नहीं बोली, चुपचाप लौट गईं। पापा को लेने के लिए कार गई हुई है। बंटी का सारा सामान तैयार है। सामान के ऊपर तीन चार पैकेट रखे हुए हैं, मम्मी ने लाकर रखे हैं। वो बिल्कुल नहीं ले जाएगा, मम्मी कहेंगी तब भी नहीं। डॉक्टर साहब भी आ गए हैं। बंटी तू गर्मियों की छुट्टियों में यहीं आ जाना, हम लोग फिर चाची अम्मा के पास चलेंगे।
वो एक क्षण तक जोत का चेहरा देखता है, फिर कहता है, नहीं मैं क्यों आऊँगा यहाँ, मुझे नहीं जाना कहीं, मैं तो वहीं घूमूंगा छुट्टियों में। और उसे लगता है जैसे वो जोत से नहीं कह रहा है, अपने आप से कह रहा है। अब तो सचमुच सचमुच वो कभी नहीं लौटेगा, कभी नहीं। क्या समझ रखा है मम्मी ने उसे? आपने तो बड़ी देर कर दी, हम तो कभी से राह देख रहे थे, आपके साथ बैठने का तो बिल्कुल समय मिला ही नहीं। पापा भीतर नहीं आ रहे, I am so sorry, बस कुछ ऐसा ही हो गया कि। फिर कोट की बाँह सरका कर घड़ी देखते हुए बोले, अब तो एकदम गाड़ी का समय हो गया, बंटी तैयार होना बेटे। तो बंटी दौड़कर पापा के पास जाकर खड़ा हो गया, भीतर ही भीतर सहमा हुआ, पर ऊपर से जैसे सधा हुआ। सब देख लें कि उसे भी खूब खूब प्यार करने वाले पापा हैं जो उसे ले जा रहे हैं अपने साथ, कोई मत रखो उसे यहाँ। मम्मी अभी भी नहीं आ रही, पापा की नज़र भी शायद उन्हीं को ढूंढ रही हैं। मम्मी क्या निकलेंगी ही नहीं? बंसीलाल सामान जमाने लगा तो बंटी ने वे पैकेट निकाल कर अलग कर दिए। अरे ये तो तुम्हारे लिए ही लाए हैं बेटा, तुम ले जाओ। बंटी कुछ नहीं बोला, चुपचाप उन डिब्बों को सीढ़ियों के एक किनारे पर रख दिया। पापा ने एक बार घूर कर डॉक्टर साहब को देखा। डॉक्टर साहब का चेहरा जाने कैसा कैसा हो आया। तभी भीतर से मम्मी निकल कर आई। उन्होंने एक बार पापा की ओर देखा, फिर बंटी की ओर और फिर पैकेट की ओर। फिर धीरे से आगे बढ़कर उन्होंने बंटी को पकड़कर अपनी ओर खींचा और प्यार किया, पर बोली कुछ नहीं। बंटी छिटक कर पापा के पास चला गया और उनकी बाँह पकड़कर खड़ा हो गया, जैसे वो पूरी तरह ये दिखा देना चाहता हो कि वो पापा का बंटी बन गया है और अब पापा के पास ही जा रहा है। गाड़ी में सब बैठे, डॉक्टर साहब, अमी, जोत, बस मम्मी बाहर ही खड़ी रहीं। पापा ने डॉक्टर साहब की ओर देखा, अ she is very upset, और गाड़ी स्टार्ट कर दी। ना चाहते हुए भी बंटी की नज़र मम्मी की ओर चली गई। उनका एक हाथ हिल रहा था और वे शायद रो रही थीं। रोती हुई मम्मी पीछे छूट गईं। कोठी, कोठी का उजड़ा हुआ अहाता, कोठी के बाहर लाल तिकोन, सब सब पीछे छूट गए। स्टेशन और स्टेशन की भीड़, गाड़ी में बैठा खिड़की से झांकता बंटी, प्लेटफॉर्म पर खड़े हुए डॉक्टर साहब, पापा, अमी, जोत और भी ढेर सारे लोग। डॉक्टर साहब के टूटे टूटे वाक्य, आप इसी खबर देते रहिएगा, you know she is, अगर आप बहुत परेशान हो तो। बंटी भैया हम भी कलकत्ता घूमने आएंगे। बंटी मुझे चिट्ठी लिखना, और इसके साथ ही बहुत सारा शोर तरह तरह का, और एकाएक ही सारे शोर के ऊपर उभरता है बंटी, मत जा बेटे, मैं तेरे बिना नहीं रह सकूंगी। दौड़ती दौड़ती मम्मी चली आ रही हैं, बदहवास लाल आंखें, पर मम्मी जैसे उस तक पहुंच ही नहीं पा रही हैं, सिर्फ उनकी आवाज़ उसके इर्द गिर्द घूम रही है। तभी गाड़ी चल दी और जो लोग आए थे वे भी छूट गए। हाथ हिलाते हुए डॉक्टर साहब, अमी, जोत, धीरे धीरे सबके चेहरे घुल मिल गए और फिर एक बिंदु में बदलकर ओझल हो गए। फिर प्लेटफॉर्म की भीड़ और शोर, शहर का हिस्सा, जाना पहचाना, सब कुछ सरकता चला गया, छूटता चला गया और थोड़ी देर में गाड़ी खेत खलिहानों और मैदानों की अनंत सीमाओं के बीच दौड़ने लगी।
बंटी ने गर्दन भीतर की ओर मोड़ ली। सब अपरिचित चेहरे, इतने अपरिचित चेहरों के बीच जाने कैसी दहशत बंटी को हुई कि वो उठकर पापा के पास चला गया और उनसे एकदम सट गया। पापा ने बहुत दुलार से उसकी पीठ सहलाई। बंटी तो अपने आप जैसे आगे के शब्द तैर गए। वहाँ अपना घर होगा, तुझे बहुत अच्छा लगेगा बेटा। पर पापा पूछ रहे थे, बिस्तर लगा दें, तुम लेटोगे? इतने अपरिचितों के बीच जैसे वो अपने आप से अपरिचित हो आया। बस बार बार नज़र पापा की ओर उठ जाती है। इतने नए नए चेहरों के बीच पापा का जाना पहचाना परिचित चेहरा ही जैसे आश्वस्त करता है। मन हो रहा है कि उन्हें ही कसकर पकड़ ले, कहीं ऐसा ना हो कि पापा भी पीछे छूट जाएं। थोड़ी थोड़ी देर बाद कोई ना कोई बहाना बनाकर वो उन्हें छू लेता है, कभी हाथ पकड़ लेता है। लेकिन रात में बंटी फिर उन्हीं परिचित चेहरों और परिचित जगहों के बीच ही घूमता रहा। घूरती हुई मम्मी या उदास उदास मम्मी, चिढ़ाता हुआ अमी, प्यार करती जोत, गंभीर गंभीर डॉक्टर साहब, सवाल समझाते हुए sir, silence silence, Vibhu, Kailash, Titu, यार बंटी कहाँ चला गया? बंसीलाल, लाल तिकोन, माली दादा, आम का पौधा, सभी कुछ तो उसके आसपास उसकी पहुंच के भीतर रोज की तरह। पर सवेरे आंख खुली तो फिर चारों ओर नए चेहरे। वो एकदम पापा के पास चला गया। और दूसरे दिन जब हावड़ा पर उतरा तो लगा जैसे अपरिचितों के एक छोटे से दायरे में से उठाकर किसी ने उसे अपरिचितों के एक बड़े से समुद्र में ही फेंक दिया है। कितनी भीड़, कितना शोर, सब कुछ कितना अनजाना अनचीना। उसका मन एक अजीब सी दहशत से भर गया। उसने कसकर पापा की उंगली पकड़ ली। धक्के मुक्के के बीच में बराबर यही खटका लगा रहा कि अगर पापा की उंगली छूट गई तो फिर कहीं उसका पता ही नहीं चलेगा। पापा टैक्सी के लिए क्यू में जाकर खड़े हो गए। बंटी की कुछ समझ में नहीं आ रहा है, बस भकुआई सी आंखों से पापा को देखे जा रहा है। तुम यहाँ बैठ जाओ। उसे शायद थका समझकर पापा ने उसे एक बॉक्स पर बैठा दिया। आसपास देखने को कितना कुछ है इस नई जगह में, पर वो तो जैसे सब ओर से सुन हो आया है। बस नज़र इस तरह पापा पर टिकी हुई है मानो उसे किसी ने यहाँ कील कर दिया हो। धूप में पापा की लंबी सी परछाई लेटी है, खूब लंबी सी। वो बैठा हुआ पापा को देख रहा है, पर मन हो रहा है कि जाकर हाथ ही पकड़ ले। पापा का हाथ छूटने से ही अजीब सी घबराहट हो रही है। आखिर वो उठा, पापा के बगल में जाकर उनसे एकदम सट कर उसने उनका हाथ पकड़ लिया और उसकी छोटी सी परछाई पापा की लंबी सी परछाई में ही घुल मिल गई। जस्टिफिकेशन। पर क्यों, किस बात के लिए, क्या किया है शकुन ने? अजय बंटी को ले जाना चाहते थे और वो खुद जाना चाहता था। उसे यहाँ अच्छा नहीं लगता था। इतनी कोशिश करने पर भी वो बंटी को इस घर में रचा पचा नहीं सकी। वो इसे अपना घर समझ ही नहीं सका। पता नहीं क्या चाहता था वो इस घर से, नहीं शायद शकुन से। अजय ने भी न जाने क्या चाहा था उससे, वो नहीं दे पाई तो अजय उसकी ज़िंदगी से निकल गया। अब बंटी भी कुछ चाहता था, पता नहीं बंटी ही चाहता था या कि अजय ही बंटी में उतर कर नए सिरे से फिर से वही चाहने लगा था।
जो तब वो उसे नहीं दे पाई थी। नहीं, ये उसका भ्रम है। अजय उससे कुछ नहीं चाहता। वह अपनी भरी पूरी ज़िंदगी जी रहा है। उसने शकुन को काट दिया है, शायद कोई कसक भी बाकी नहीं है। पर जब शकुन ने अपने जीवन को भरा पूरा करना चाहा, अजय की कसक को भी धो पोछना चाहा, तो बंटी। सब लोग केवल उससे चाहते ही हैं और वो उनकी चाहनाओं को पूर्ति रहे, यही एकमात्र रास्ता है उसके लिए। बस वो कुछ ना चाहे। जहाँ चाहती है वहीं गलत क्यों हो जाती है? ऐसा अनुचित असंभव भी तो उसने कुछ नहीं चाहा। एक सहज सीधी ज़िंदगी जिसमें रहकर वो कम से कम ये तो महसूस कर सके कि वो जिंदा है। केवल सूरज डूब उगकर ही उसे रात होने और बीतने का एहसास ना कराए, उसके अतिरिक्त भी कुछ हो। कितनी सहज स्वाभाविक इच्छाएं थीं उसकी, फिर भी सब गलत केवल इसलिए कि वे उसकी थीं। जहाँ जस्टिफिकेशन है समझ लो वहाँ गिल्ट है। आदमी अपने गिल्ट को जस्टिफाई न करे तो शायद कभी किसी संदर्भ में डॉक्टर साहब ने ही कहा था, कहा होगा। शकुन को लग रहा है उसके मन में इस समय कुछ नहीं है, ना गिल्ट ना जस्टिफिकेशन। कुछ है तो सिर्फ दुख कि बंटी चला गया, कि बंटी एक दिन भी वहाँ खुश नहीं रहेगा, ना उस घर में ना हॉस्टल में। बिना शकुन के वो कहीं खुश रह ही नहीं सकता, और इन दोनों तो शकुन के साथ भी। वो समझ ही नहीं सका कि शकुन से बदला लेते लेते कितना बड़ा बदला उसने अपने आप से ले लिया है। शकुन को कष्ट देने के लिए कितना बड़ा कष्ट उसने अपने आप को दे डाला है। वो नहीं समझ सका, पर शकुन तो सब समझ रही थी, फिर भी वो चुप रही। क्या वो ये नहीं महसूस करने लगी थी कि बंटी अब उसके जीवन की सहज गति में एक रुकावट बन गया है? जिस नई जिंदगी की शुरुआत का सारा आयोजन उसने कर डाला, वो शुरू होकर भी जैसे शुरू नहीं हो पा रही है, कि बंटी उसमें जब तब दरार डाल देता है। कन्फेशंस। नहीं, उसे कुछ कन्फेस नहीं करना। आदमी शायद कन्फेस इसलिए नहीं करता है कि दूसरों की नज़रों में गुनहगार बनकर अपनी नज़रों में बेगुनाह हो जाए। वो अपने गुनाहों को स्वीकार नहीं करता, बड़ी निरीहता के साथ उन्हें दूसरों के कंधों पर डालकर स्वयं उनसे मुक्त हो जाता है। पर शकुन को ऐसा कुछ नहीं करना, वो कर ही नहीं सकती। बंटी उसके जीवन का अभिन्न अंश है, उसका अपना अंश। उसके जाने का दुख भी उसका अपना है, और उसे भेजकर यदि उसने कुछ गलत किया तो वो गलती भी उतनी ही उसकी अपनी है। इस सबको ना वो किसी के साथ शेयर कर सकती है, ना किसी और के कंधों पर डालकर उस सबसे मुक्त हो सकती है। अहम और गुस्से से भरे भरे शकुन की लाई हुई चीज़ों को बिना देखे, बिना छुए एक ओर सरका देने, उमड़ते आंसुओं को भीतर ही भीतर रोककर सूखी आंखों से मोटर में बैठकर विदा हो जाने की व्यथा बंटी से कहीं ज़्यादा शकुन की अपनी व्यथा है। और ऐसी व्यथा कोई जिसे बांट नहीं सकता, आज भी नहीं, आगे भी नहीं।
कार लौट आई। उसमें से डॉक्टर अमी जोत उतरे तो उसे एक बार फिर नए सिरे से धक्का सा लगा तो बंटी चला गया। और साथ ही ख्याल आया कि इतनी देर से वो ऊपर से चाहे कुछ भी सोचती रही हो, भीतर ही भीतर तो लगातार जाने कैसे कैसे चित्र बनते बिगड़ते रहे हैं। यहाँ के परिचित माहौल और शकुन की उपस्थिति में थमा हुआ आवेग स्टेशन के अपरिचित माहौल में फूट पड़ा है। मैं नहीं जाऊँगा, मैं मम्मी के पास जाऊँगा, मम्मी के पास ही रहूँगा। अजय का कातर हुआ या चेहरा, डॉक्टर का असमंजस, जोश से चिपक कर खड़ा डरा सहमा बंटी। मम्मी! गाड़ी से उतर कर वो उससे लिपट गया है। दोनों की आंखों में आंसू, गलती हुई बर्फ की दीवार। उस समय जल्दी जल्दी मैं चाय नहीं पी सके, जल्दी से चाय पिलवा दो तो मैं जाऊं, I am already late. बस गाड़ी भी आधा घंटा लेट थी। और मम्मी, मैंने बंटी को कह दिया है कि वो मुझे चिट्ठी ज़रूर लिखेगा। मिस्टर बत्रा को भी कह दिया है कि जाते ही चिट्ठी लिख देंगे और सारी बात यानी जो भी जैसा भी होगा लिख देंगे। और और सब चुप। दो प्यालों में चाय ढल गई और दो गिलासों में दूध। बंटी की कुर्सी खाली है। पापा, हमारा ज्योमेट्री बॉक्स एकदम बेकार हो गया है, हमें नया चाहिए। कल ही हमारा टेस्ट है, आप ड्राइवर के हाथ मंगवा दीजिए। जोत और अम्मी आज भी अपनी ज़रूरतों के लिए डॉक्टर से ही कहते हैं। बंटी होता तो वह बंटी किससे कहेगा। सर्दी तो ख़त्म हो ही गई, दस पंद्रह दिनों में तो पसीने के नहाने का मौसम आ जाएगा। स्टेशन पर तो आज ही बाकायदा गर्मी लग रही थी। गाड़ियों में इतनी भीड़ क्यों जाती है पापा? रोज़ रोज़ जाने वाले इतने आदमी कहाँ से आ जाते हैं? गाड़ी लेट थी, स्टेशन पर गर्मी थी, स्टेशन पर भीड़ थी, सब कुछ था, बस जैसे नहीं था तो बंटी। जैसे सब उसके आसपास से कतरा कर निकल रहे हैं, कोई उसके पास नहीं पहुंच रहा या पहुंचता नहीं चाहता। आज चाय कैसी है? शायद पानी पूरी तरह नहीं खौला। दूसरा पानी आ जाता है। लौटते हुए मैं वर्मा के यहाँ जाऊँगा, तुम भी चलो तो गाड़ी भेज दूँ, देख आएंगे। तीन चार दिन से जा नहीं पाया। शकुन ने डॉक्टर की ओर देखा, फिर धीरे से बोली, आज रहने दो। ऐं अच्छा। डॉक्टर मुड़ गए। पापा, हमारे लिए भी कोई चीज़ अच्छी सी। सायास ढंग से बोले हुए अनायास वाक्य, जैसे सबने तय कर लिया है कि कोई भी उस विषय पर कुछ नहीं बोलेगा, और ये वाक्य उस तक पहुंचकर भी नहीं पहुंच रहे हैं, सेतु नहीं बन रहे हैं। सेतु? बंटी सेतु नहीं बन सका, इसीलिए शायद उसे भी कट जाना पड़ा। डॉक्टर चले गए। अमी और जोत पढ़ने बैठ गए। सब कुछ कितना सहज स्वाभाविक हो आया, कहीं कुछ नहीं। जैसे एक अनावश्यक प्रसंग था ऊपर से थोपा हुआ, उसे एक ना एक दिन समाप्त होना ही था। सब लोग जैसे इसी दिन की प्रतीक्षा कर रहे थे। वो भी सचमुच वो भी कहीं चाहने ही तो लगी थी। उसे खुद लगने लगा था कि वो एक अनावश्यक तत्व, शायद वो हो ही गया था, शायद ऐसा ही होता है। ये बच्चा किसका है? बंसीलाल की बहू खुसुर फुसुर करके पूछ रही थी। इनके पहले वाले आदमी का बच्चा, दबा दबा सा जवाब। दहेज में यही लेकर आई है? खी खी खी। और उस हंसी ने उसे भीतर तक तिलमिला दिया था। ये बच्चा, ओ हाँ, क्या नाम है बेटे तुम्हारा? वर्मा का बुलंद प्रश्न, अरूप बत्रा, उतना ही बुलंद जवाब। सवाल और जवाब दोनों में ही कुछ था, ना चाहते हुए टालते हुए भी ध्यान एक क्षण उस ओर गया था। और फिर रात में सर्दी से अकड़ा, डर से सहमा बंटी उसकी छाती से चिपका था। सांस जैसे हिचकियों में बन गई थी। ये अक्सर इस तरह डर जाया करता है क्या? पता नहीं स्वर में नींद की खुमारी थी या कि एक रूखापन, व्याघात पड़ जाने की खींच, कम से कम शकुन को ऐसा ही लगा था। और वो बंटी को लेकर हल्के से चौकन्नी हुआई थी। ये तो बहुत ही जिद्दी बच्चा है भाई, लगता है तुमने इसे बहुत ज़्यादा लाड़ में स्पॉइल किया है। एक हल्का सा आक्रोश था स्वर में। मत इतना सिर चढ़ाओ बहू जी, नहीं एक दिन आप ही दुखी होंगी। एक सी ही तो बातें थी, पर अर्थ बदल गए थे, क्योंकि शायद संदर्भ बदल गए थे। और तब पहले दिन का वो चौकन्नापन अनायासी एक हल्की सी अपराध भावना में बदल गया, जैसे जिद बंटी ने नहीं की, उसने खुद की है, एक गलत और अनुचित जिद। पता नहीं मन का भाव शायद चेहरे पर अंकित हो आया था। डॉक्टर ने कंधे पर हाथ रखकर पूछा, बुरा मान गई? उसने झूठ बोला था। और साथ ही लगा था कि अब पता नहीं कितनी बार उसे झूठ बोलना पड़ेगा। डॉक्टर मुस्कुरा रहे थे, मानो बंटी ने जो कुछ किया उसने कतई परेशान नहीं किया है उन्हें। वो भी मुस्काई, मानो उसने डॉक्टर की बात का बिल्कुल भी बुरा नहीं माना है। असली बात पर नकाब डालने का सिलसिला उसी दिन से शुरू हुआ था, कम से कम बंटी को लेकर। और फिर एक नकली सा व्यवहार, या कि असली व्यवहार में भी नकलीपन का एहसास। या तो इस विषय पर बात होती ही नहीं, या होती तो बहुत ही संभल संभल कर। पर बंटी था कि हर एक दिन नया हंगामा, कुछ भी होता और मन ही मन शकुन अपने को सफाई देने के लिए तैयार करती थी। पर डॉक्टर देख जानकर भी चुप रह जाते तो उनकी चुप्पी बंटी की जिद, बंटी के हंगामे से भी ज़्यादा बड़ा बोझ बनकर शकुन के मन पर छा जाती। अपनी हर समस्या, अपने हर बोझ को बड़े निर्द्वंद भाव से डॉक्टर के कंधों पर डालकर निश्चिंत हो जाने वाली शकुन के मन में एक कोना उभर आया था, जिसकी बात वहीं घुमड़ती रहती थी। और शकुन थोड़ी सी भयभीत रहती थी कि कहीं यहाँ की बात बाहर ना आ जाए, साथ ही आशंकित भी कि कहीं ये कोना अपनी सीमा तोड़कर फैलना ना शुरू कर दे और फिर फैलता ही चला जाए, फैलता ही चला जाए। वो जानती थी कि ये कोने जब होते हैं तो कितने पैने होते हैं, कैसे इनसे सब कुछ कटता चलता है, विश्वास, सद्भावना, अपनत्व।
सारी की सारी ज़िंदगी बढ़ जाती है खंडों में, टुकड़ों में, कि इसके बाद एक पूरी ज़िंदगी जीना नहीं, वो अब और उस सबसे गुजरना भी नहीं चाहती। बड़ी से बड़ी कीमत भी चुकानी होगी तो चुका देगी। कीमत चुका दी और लग रहा है कि वो जैसे एकदम खाली और खोखली हो गई है। मम्मी, हमें ग्रामर समझा दो। लेटे लेटे ही शकुन ने पास खड़ी जोत को देखा। स्वर में कैसा आग्रह है, याचना जैसा। हमेशा क्या वो इसी तरह कुछ कहती मांगती है? कभी ध्यान ही नहीं गया। अब शायद नए सिरे से अमी और जोत से परिचित होना पड़ेगा। अभी तक तो ये लोग भी बंटी के साथ इस तरह जुड़े हुए थे कि कभी अलगाव महसूस ही नहीं हुआ। बंटी के साथ साथ इन लोगों का भी काम होता ही चलता था। अब देखो तो जोत, अमी क्या कर रहा है, उसे भी यहीं बुला लो, दोनों यहीं पढ़ो। अमी, जोत दौड़ती हुई चली गई। बंटी को उसने कभी इस कमरे में बैठकर नहीं पढ़ाया, वो कभी आता भी नहीं था। जाने कैसा एक सहमा सहमापन उसके मन में घर कर गया था। आज उस कमरे में जाते हुए वो सहम रही है, वो मेज, वो कोना। मम्मी, मैंने चार सम्स कर लिए, पांचवा कर रहा हूँ, कुल दस करने हैं, बस होमवर्क ख़त्म, होमवर्क फिनिश। दोनों बच्चे अपना अपना काम करने बैठ गए तो ख्याल आया, बिना बंटी के वो इन लोगों को उसी तरह प्यार कर सकेगी जैसे बंटी को करती थी? इन्हें उतना ही अपना समझ सकेगी? शायद नहीं। मीरा भी बंटी के लिए ऐसा ही सोचेगी, वो भी उससे कभी जुड़ा हुआ महसूस नहीं करेगी, उसे कभी अपने बच्चे की तरह प्यार नहीं करेगी। एकाएक शकुन ने कॉपी पर झुके हुए अमी को खींचकर अपनी गोदी में भर लिया, उसके दोनों गालों पर प्यार किया। अमी सकपकासा गया और फिर अलग हो गया। जोत अजीब सी नज़रों से देखने लगी। ऐसा करने पर बंटी कभी उसके गले में बाहें डाल दिया करता था। अक्सर वो उसी गोद में लेटकर ही पाठ याद किया करता था, जोर जोर से बोलकर, और जब तक बंटी पढ़ता था शकुन कुछ नहीं कर सकती थी। समय के साथ सब कुछ कैसे बह जाता है। अजय का पत्र बीच में पड़ा था। शकुन और डॉक्टर साहब आमने सामने बैठे थे। दोनों के बीच एक मौन घिर आया था, एक तनावपूर्ण मौन। कम से कम शकुन को ऐसा ही लगा था। अजय ने बहुत संयत ढंग से लिखा था, लिखा ही नहीं, एक तरह से आग्रह किया था कि वो अब बंटी को अपने पास रखना चाहता है, फिर भी इस विषय में उन दोनों की राय के बिना वो कुछ नहीं करेगा। डॉक्टर ने पत्र पढ़ लिया था और चुप हुआए थे, और शकुन के मन में हजार हजार बातें एक साथ आ जा रही थीं। वो बंटी को भेज दे और अपने घर के इस तनाव से मुक्त हो जाए। वो बंटी को क्यों भेजे? अजय किस अधिकार से उसे अपने साथ रखना चाहते हैं? उसने शादी कर ली है, इसलिए उसका बंटी पर से अधिकार समाप्त हो जाता है, तो अजय ने भी तो शादी कर ली है। डॉक्टर जान लें कि इस घर के लिए बंटी अनावश्यक हो, फालतू हो, पर कोई है, एक ऐसा भी घर है जहां बंटी की आवश्यकता है, बंटी की प्रतीक्षा है। यहाँ बंटी एक जिद्दी एबनॉर्मल बच्चा हो सकता है, पर वहाँ कि अजय का शकुन से चाहे कोई भी संबंध न रहा हो, पर बंटी से उसका संबंध है, आत्मीयता का, अपनत्व का, रक्त का। अब बंटी को लेकर वो इतना अपराधी महसूस नहीं करेगी। डॉक्टर चाहें तब भी वो नहीं भेजेगी। शकुन के साथ उन्हें बंटी को भी स्वीकार करना ही होगा। बंटी उसके साथ था और हमेशा रहेगा। बातें हैं कि एक के बाद एक फिसलती चली जा रही हैं। तुमने कुछ कहा नहीं पत्र पढ़कर? और शकुन ने बहुत ही भेदती सी नज़रों से डॉक्टर को देखा, मानो उसे केवल शब्दों पर ही विश्वास नहीं करना है, उन्हें ही अंतिम नहीं मानना है, उसके भीतर छिपे अर्थों को भी देखना है। वो भीतर ही भीतर कहीं बहुत चौकन्नी हो आई। असमंजस और दुविधा में लिपटे डॉक्टर चुप, और वो चुप्पी ही हजार हजार अर्थ प्रकट करने लगी। बताओ ना क्या जवाब दूं अजय को? शकुन को जैसे जवाब चाहिए ही, वो भी डॉक्टर से ही। मैं मिस्टर बत्रा को बिल्कुल नहीं जानता, उन्होंने ये क्यों लिखा है ये भी नहीं समझ सका। क्या जवाब हो सकता है इसका, मैं क्या बताऊं? वही तटस्थता, वही उपेक्षा, बोलकर भी चुप रहना क्या इसी को नहीं कहते? शकुन क्या जानती नहीं कि डॉक्टर इसी तरह चुप रहेंगे, पर क्यों? क्यों? अभी चाची अम्मा लिखें कि अम्मी को शुरू से मैंने पाला है, उसे मेरे पास भेज दो तो तुम जवाब नहीं दोगे, कुछ नहीं बताओगे? आवेश से जैसा उसका स्वर कांपने लगा। वो बात बिल्कुल दूसरी होगी। डॉक्टर का स्वर कभी भी कहीं से भी विचलित क्यों नहीं होता? कैसी आस्था है, कौन सा विश्वास है ये अपने ऊपर जो कहीं भी डिगने नहीं देता? डॉक्टर के सधाव के सामने शकुन जैसे और ज़्यादा ज़्यादा बिखरा महसूस कर रही है। बात दूसरी नहीं है, बस ये कहो कि बच्चा दूसरा है, अम्मी तुम्हारा बच्चा है, तुम उसके बारे में निर्णय ले सकते हो, बंटी तुम्हारा। शकुन और डॉक्टर की दोनों हथेलियां शकुन के कंधों पर आ टिकीं। बात बीच में ही टूट गई। शकुन एकटक डॉक्टर का चेहरा देखती रही। क्या था डॉक्टर के स्वर में, डॉक्टर के चेहरे में कि मन का आवेग जैसे अपने आप ही धीरे धीरे उतरने लगा। पागल हो गई हो, लगता है इस पत्र ने परेशान कर दिया है, पर इस तरह परेशान होने से तो कोई चीज़ हल नहीं होती। शकुन को लगा जैसे उसके कंधे डॉक्टर की हथेलियों पर टिक गए हैं। तुम लोग अपने को, अपने ईगो को ऊपर न रखकर बंटी को ऊपर रखो। आई I mean mean, उसकी दृष्टि से सारी बात सोचो तो ज़्यादा सही होगा। वही सधा हुआ स्वर, सुलझी हुई दृष्टि, संशय और संदेह के उभरे हुए सारे कांटे जैसे उलट कर उसे ही भेदने लगे। उसका अपना कुंठित मन बातों को, व्यक्तियों को कभी सही रूप में नहीं ले सकेगा। तुमसे कुछ नहीं होगा, मैं ही बंटी को अपने साथ लंबी ड्राइव पर ले जाऊंगा, बहुत प्यार से, विश्वास से लेकर उससे पूछूंगा, उसकी मनस्थिति जानने की कोशिश करूंगा, क्यों वो यहाँ एडजस्ट नहीं कर पा रहा है। क्या बताऊं शकुन, मुझे समय नहीं मिलता।
ये सब डॉक्टर कह रहे हैं। एक बार भी ये नहीं कहा कि तुम्हें मुझ पर विश्वास हो तो मैं बंटी को ले जाऊं। एक बार भी क्या इनको ये ख्याल नहीं आता कि बंटी को लेकर वो डॉक्टर की ओर से उतनी आश्वस्त नहीं हो पाती, कोशिश करके भी नहीं हो पाती कि वो इस प्रसंग को लेकर अपने और डॉक्टर के बीच में एक हल्की नामालूम सी दरार महसूस करने लगी है और हमेशा आशंकित रहती है कि वो दरार धीरे धीरे कहीं खाई ना बन जाए। फिर एक और खाई। मैं तुम्हें भी नहीं ले जाऊंगा, समझी? जवाब उसके बाद हो जाएगा। ओके। और एक बार जोर से उसके कंधे थपथपा कर उन्होंने हाथ हटा लिए। उनके इस अतिरिक्त विश्वास के सामने शकुन का अविश्वासी मन जैसे हार गया। वो अपनी ही नज़रों में बहुत अपराधी हो उठी, अपराधी और छोटी। क्यों वो चीज़ों को गलत रूप में लेती है, क्यों नहीं सही ढंग से देख पाती? पर शायद चीज़ें ही गलत थीं और इसीलिए देखने का हर सही ढंग भी घूम फिर कर आखिर में गलत ही हो जाया करता था। शकुन जानती थी कि अजय घर नहीं आएगा, पर डॉक्टर का घर आने के लिए आग्रह करने स्टेशन तक जाना उसे अच्छा लगा। लेकिन जब अजय ने चार बजे आने को कहा तो डॉक्टर ने बताया कि वो उस समय तक मीटिंग में रहेगा। शायद वो चाहते हों कि ये बात शकुन और अजय आपस में ही तय करें कि डॉक्टर एक बाहरी आदमी की तरह क्यों रहें। डॉक्टर की उस समय अनुपस्थित रहने की बात उसे कहीं अच्छी भी लगी थी और बुरी भी। उसे खुद नहीं मालूम कि उसे कैसा लगा था। पता नहीं उसे क्या हो गया है कि एक ही बात एक ही समय में उसे अच्छी भी लगती है और बुरी भी। शायद कुछ और भी लगता है। हर बात कितने कितने स्तरों पर चलती है उसके मन में, वो खुद कुछ नहीं समझ पाती। हर बात उसके लिए जैसे एक पहेली बन जाती है या फिर वो खुद अपने लिए एक पहेली बन जाती है। डॉक्टर कैसे एक ही स्तर पर जी लेते हैं, एक सुलझी हुई सहज जिंदगी। उसे डॉक्टर से ईर्ष्या भी होती है, डॉक्टर पर गुस्सा भी आता है। क्यों नहीं वो शकुन के मन में होने वाले द्वंद्वों को समझ पाते, उसके हर पहलू हर स्तर को देख पाते? पर क्या वो उन सबको देख समझ पाती है या कि कोई भी उसे समझ पाएगा? टुकड़ों में बटी ये जिंदगी और हर टुकड़ा जैसे अपने अलग ढंग से सोचता है, अलग ढंग से धड़कता है। अजय चार बजे घर आ रहा है। ये बात उसे अच्छी भी लग रही है और बुरी भी। मन में कहीं एक संतोष है, एक इच्छा है कि एक बार अजय को अपना सुख, अपना वैभव ही दिखा दे। एक कचोट है कि बंटी ने पत्र लिखकर उन सारे सुखों के अस्तित्व को धूल में मिला दिया। अब सब कुछ कितना बेमानी हो उठेगा। साथ ही एक आशा भी है कि कहीं आवेश में आकर बंटी ने लिख चाहे जो कुछ भी दिया हो, वो जाएगा नहीं। वो यहाँ रोए या तूफान मचाए, शकुन से चाहे कितना ही कटा कटा फिरे, पर शकुन के बिना वो कहीं नहीं रह सकता। एक रात को सर्किट हाउस रह नहीं सका था, अब हमेशा रह सकेगा?
बच्चों का गुस्सा, बच्चों का मान, बच्चों का अहम, कितना छोटा और कितना निरीह होता है सब कुछ। फिर बंटी जो छाया की तरह चिपक कर रहा है उसके साथ, अकेला तो मैं कभी जा ही नहीं सकता। इस वाक्य को जैसे वो पकड़े बैठी है, भूली गई कि इसके बीच से नौ दस महीने का समय बीत चुका है, परिवर्तनों से भरा हुआ समय। दिन भर शकुन तैयारी करती रही थी, हर चीज़ लक दक, और मनी मन अपने को साधती भी रही थी कि इस बार बहुत सहज होकर ही वो अजय से मिलेगी। इस असहज प्रसंग को वो अपने व्यवहार से इतना सहज बना देगी कि अजय खाली हाथ लौटें तो भी कचोट लेकर न लौटें। यहाँ का सब कुछ देखकर बंटी को ले जाने की बात उन्हें खुद बेतुकी सी लगे कि वे खुद आश्वस्त हो जाएं। पत्र भी तो उसने बहुत सहज ढंग से ही लिखा था, पर चाय की मेज पर घिर आए मौन के नीचे उसकी सहजता अपने आप ही गलने लगी। मेज पर ढेरों चीज़ें फैली पड़ी थीं। उसने खुद सब कुछ बड़े जतन से बनाया सजाया था, पर अजय का ध्यान उधर नहीं था। एक बार उसने अमी और जोत से ज़रूर बात की थी, प्यार से ही कुछ कहा पूछा और फिर नज़र बंटी के चेहरे पर टिक गई और बस फिर वहीं टिकी रही। तब नए सिरे से उसका अपना ध्यान बंटी की ओर गया। वो उसे देखने लगी, अपनी नज़रों से नहीं, अजय की नज़रों से, और भीतर सब कुछ गड़बड़ाने लगा। कितने दिनों बाद अजय और शकुन आमने सामने एक कमरे में बैठे हुए हैं, घर के एक कमरे में। कमरा बहुत कोजी है, पर मन शायद उतना कोजी नहीं है। कम से कम शकुन को ऐसा ही लगने लगा है। एक घबराहट इम्तहान में बैठने के पहले जैसी। बंटी के बारे में कुछ सोचा? शकुन की नज़रें अजय के चेहरे पर टिक गईं। किसी भी तरह का कोई तनाव नहीं है वहाँ। प्रश्न भी ऐसा कि कोई जिद और दुराग्रह नहीं, बस जैसे साथ बैठकर सोचने की बात ही हो। तो आज भी ऐसा कुछ है जिस पर साथ बैठकर सोचा जाए? और क्षणांश को फिर जैसे नए सिरे से लगा कि वे साथ बैठे हैं। ये सही है कि बंटी को अब मैं अपने साथ ही रखना चाहता हूँ, फिर भी यह निर्णय मैं अकेला नहीं ले सकता। मेरा मतलब, पर इस समय तो बंटी वैसे भी नहीं जा सकता, अगले महीने उसकी परीक्षाएं हैं, एक साल खराब नहीं हो जाएगा? अजय कुछ इस नज़र से देखने लगा मानो पूछ रहा हो, बस यही आपत्ति है। तो शकुन को लगा जैसे उससे गलती हो गई। आपत्ति उसे कहीं और से शुरू करनी थी। वो जैसे अगली बात सोचने लगी। कलकत्ते में सेशन जनवरी से शुरू होता है और अप्रैल तक एडमिशन हो जाते हैं। मेरा परिचय है। नए लोगों के बीच ये बहुत सहम जाता है। यो भी इस उम्र में ही बहुत इंट्रोवर्ट होता जा रहा है। मुझे लगता है। हूँ, सो तो मैंने भी देखा। सवेरे बिल्कुल बोला ही नहीं, अभी भी एकदम सहमा हुआ चुपचाप। और अजय खुद चुप हो गया, जैसे कहीं गहरी चिंता में पड़ गया हो, जैसे कहीं से दुखी हो आया हो। शकुन का वार जैसे उलट कर उसी पर आ गया और अनायास ही मन के भीतर की परतें और एक एक परत पर उठने वाली अनेक अनेक बातें कुलबुलाने लगीं। मन हुआ कि कहे, यह एक तलाकशुदा माँ बाप का बच्चा है, इसलिए कहीं एबनॉर्मल है कि वहाँ जाकर ही इसे कौन परिचित मिल जाएगा। कहने भर को तुम चाहे इसके पापा हो, पर कितना जानते हो तुम इसे और कितना जानता है ये तुम्हें। तुम इसके कपड़ों को देखो तो पहचान सकते हो।
जानते हो इसको कितने नंबर का जूता आता है? अगर बंटी राजी हो जाए और मैं इसे अभी अपने साथ ले जाऊं तो तुम्हें कोई ऐतराज़ होगा? बार बार आना ज़रा। मुझे कोई ऐतराज़ नहीं होगा। सच पूछो तो मैं खुद अब यही चाहने लगी थी कि इसे तुम्हारे पास ही भेज दूं। बहुत रख लिया, अब कम से कम मैं अपनी ज़िंदगी जीऊँ। एक परत पर उभरा और उससे भी भीतर की परत पर उभरा। अच्छा है तुम्हारे और मीरा के बीच में भी दरार पड़े। हर दिन एक परेशानी, हर दिन एक तूफान। पर ऊपर उसने बहुत संयत ढंग से केवल इतना ही कहा, आप बंटी से ही पूछ लीजिए, हम लोग अपनी अपनी इच्छाएं क्यों थोपे उस पर। और उसे खुद ही लगने लगा कि कहने वाली और सोचने वाली शकुन एक ही है। बंटी आया तो उसने जैसे अपने को कटघरे में खड़ा पाया, फैसले की प्रतीक्षा करते हुए। जाऊंगा, जरूर जाऊंगा। और कमरे का सारा सामान, झूलते हुए पर्दे, झिलमिलाता झाड़ फानूस, सब एकाएक धूमिल हो उठे। चारों ओर बिखरा वैभव जैसे एक बिंदु में सिमट आया। मन में कुछ बुरी तरह सुलगने लगा। मन हुआ कि हाथ पकड़कर बंटी को भीतर ले जाए और कहे कि बैठकर पढ़ो, या एकदम निकाल दे कि जाओ अभी जाओ। पर नहीं, वो कुछ नहीं कर सकती। यहाँ आने के बाद से ही वो बंटी पर धीरे धीरे अधिकार खोती रही है। आज तो चाहकर भी वो कुछ नहीं कह सकती, या कि वो कुछ भी क्यों कहे। अजय अकेले बंटी को लेकर घूमने निकला तो ख्याल आया, उस दिन डॉक्टर अकेले बंटी को लेकर लंबी ड्राइव पर जाने वाले थे। उसे समझने और समझाने के लिए, प्यार से उसके मन में एक नया विश्वास जगाने, एक अपनापन। उस दिन वो नहीं हो सका और इसलिए आज ये हो रहा है। और इस समय छत पर अकेले खड़े खड़े उसे ख्याल आ रहा है, कुछ नहीं, सब बेकार की बातें हैं। शकुन ने शादी कर ली और इससे अजय के अहम को कहीं चोट लगी है। बंटी को ले जाकर वो केवल अपने उस आहत अहम को सहलाना चाहता है, वो शकुन को टॉर्चर करना चाहता है। जब अजय ने शादी की थी तो कभी उसने भी ऐसे ही सोचा था कि बंटी को वो कभी अजय के पास नहीं भेजेगी, यहाँ तक कि अब बंटी से उसका मिलना जुलना भी बंद करवा देगी। बंटी को लेकर वो अजय को टॉर्चर कर सकती है, करेगी। सच, हम लोग शायद बंटी को मात्र एक साधन ही समझते रहे, अपने अपने अहम, अपनी अपनी महत्वाकांक्षाओं और अपनी अपनी कुंठाओं के संदर्भ में ही सोचते रहे। बंटी के संदर्भ में कभी सोचा ही नहीं। दो घंटे से खड़ी खड़ी वो बंटी के नाम पर अपने डॉक्टर और अजय से जुड़ने कटने की बातें ही सोचती रही है। एकाएक ही बंटी का टुकुर टुकुर देखता हुआ चेहरा आंखों के सामने उभर आया। बिना बोले मुंह फेरे फेरे ही मानो कह रहा हो, मुझे रोक लो मम्मी, मुझे रोक लो। और फिर तो जैसे हजार हजार चेहरे उसके आगे पीछे घूमने लगे। उसे प्यार करते हुए, उसके गले में बाहें डाले हुए, उसकी बगल में लेटे हुए, नन्हे नन्हे हाथों से क्यारियां खोदते हुए।
और उन चेहरों के साथ ही साथ वो कहीं बहुत गहरे में उतर आई, उतरती ही चली गई। उसने तो अब अपने भीतर झांकना ही छोड़ दिया था। अजय से कटकर वो अतीत में डूब गई थी। डॉक्टर से जुड़कर वो फिर वर्तमान में लौट आई और भविष्य में झांकने लगी। पर आज कितनी बातें हैं, कितने चित्र हैं कि उभरते ही चले आ रहे हैं अपने सारे रंगों रेशे के साथ। उन्होंने जो किया तो आपकी मट्टी पलीद हुई और अब जो आप करने जा रही हैं तो इस बच्चे की मट्टी पलीद होगी। कैसा चेहरा निकल आया है। वो उस निकले हुए चेहरे को क्यों कभी नहीं देख पाई? कहाँ होंगी फूफी? ये पौधे तो सूख रहे हैं माली। नहीं बहू जी साहब, सूख नहीं रहे हैं, अब तो जड़ें पकड़ ली हैं। कहाँ? ये पत्तियाँ तो सूख रही हैं। माली की हंसी, ये तो सूखेंगे ही, उस ज़मीन के खाद पानी की पत्तियाँ हैं, ये तो सूख कर झड़ जाएंगी, फिर न ये पत्तियाँ फूटेंगी। जड़ पकड़ने के बाद कोई डर नहीं। और उसने खुद उन मरी मुरझाई पत्तियों को झाड़ दिया था। आप बागवानी की बात नहीं समझती, बंटी भैया से पूछ लीजिए, सब बता देंगे। बड़ी कम उम्र में सब सीख लिया है हमारे भैया ने। एक ही बात इतने इतने अर्थ भी लपेटे रह सकती है अपने में। शकुन तुम्हारा बेटा तो कलाकार बनेगा। खड़ खड़ झन, शीशियाँ टूटी पड़ी हैं और सारे रंग फैले पड़े हैं। वो रंग की शीशियाँ और ब्रश भी लेकर आई थी वहाँ, और कुछ नहीं तो कम से कम अपनी पेंटिंग ही किया करेगा। पर अपने सब रंग यहीं छोड़ गया। क्यों नहीं उसने बंटी को रोक लिया? एकाएक शकुन फूट फूट कर रो पड़ी। यह आवेग एक या दो दिन का नहीं था, कई दिनों का आवेग था, जिसे वो साधे साधे घूमती थी, कभी भय से तो कभी अपराध से। अब उसे किसी के सामने डरना नहीं है, किसी के सामने अपराधी चेहरा लिए नहीं घूमना है। पर मन है कि इस बात से हल्का और आश्वस्त नहीं हो रहा, सिर्फ रो रहा है, बिसूर बिसूर कर अपने को कोस रहा है। मत रो मम्मी, रो मत। दो छोटी छोटी बाहें लिपट आती हैं, टुकड़ों में बटी शकुन जैसे अपने को समेटने की कोशिश कर रही है, और शकुन है कि और और टूटती चली जा रही है, बिखरती चली जा रही है। वे बाहें जैसे उसे अपने में समेट नहीं पा रही हैं। शकुन, डॉक्टर का स्वर छत के सन्नाटे में यहाँ से वहाँ तक फैल गया। तुम यहाँ हो और नीचे किसी को पता तक नहीं। अरे ये क्या, तुम रो रही हो शकुन? और दो सबल बाहें उसके चारों ओर घेर आईं और धीरे धीरे पूरी की पूरी शकुन उनमें अपने आप ही बंधती चली गई, सिमटती चली गई। बस दो नन्ही नन्ही बाहें उन सबल बाहों के नीचे अनदेखे अनजाने ही शायद मसल गईं। एक और यात्रा। वैसा ही रेल का डिब्बा है, पापा हैं, बंटी हैं, ढेर सारे नए नए लोग हैं। बंटी बैठा बैठा टुकुर टुकुर सबको देख रहा है, फिर भी जैसे उसे कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। पता नहीं कैसे क्या हुआ कि उसके भीतर दो आंखें और उगाईं और उसके बाद से ही सब कुछ गड़बड़ हो गया। बाहर की आंखों से वो एक चीज़ देखता है तो भीतर की आंखें दूसरी चीज़ देखने लगती हैं। कभी भीतर की चीज़ें बाहर की चीज़ों को दबोच लेती हैं तो कभी बाहर की भीतर की चीज़ों को। कभी कभी दोनों एक दूसरे में ऐसी गड्ढमड हो जाती हैं कि फिर तो कुछ समझ में ही नहीं आता।
बस सब कुछ गोल मोल अंडा। भीतर ही भीतर कई कान भी उगाए हैं, तभी तो एक बात को ठेल कर दूसरी बात आ जाती है। आवाज़ के ऊपर आवाज़ तैरने लगती है और सारी आवाज़ें मिलकर बस एक शोर। ये सब बंगाल के जादू से हुआ है, और क्या पहले तो आदमी ऐसा नहीं था? उसने कई बार अपने शरीर को छू छू कर देखा है। कहाँ हैं वे आँखें, कहाँ हैं वे कान, पर दिखते नहीं। जादू की चीज़ें कहीं दिखती हैं? वे आँखें कभी नहीं दिखती, पर उन आँखों से देखे हुए दृश्य बार बार दिखते हैं और दिखते ही चले जाते हैं। ठीक ऐसे जैसे सब कुछ सामने ही हो रहा हो, और जो सामने होता है सब गायब हो जाता है। बाहर की आंखें खुले खुले ही बंद हो जाती हैं। ये भी तो जादू ही है, पर किसने किया जादू, कब किया, यही सब पता लग जाए तो फिर जादू ही क्या। उसने तो पीसी सरकार का जादू भी नहीं देखा। बोटेनिकल गार्डन का बड़ा पेड़, जू, दक्षिणेश्वर, वेलूर मठ, केवल नाम सुने थे। आज भी बस नाम ही जानता है। जब तुम सर्दी की छुट्टियों में आओगे तब सारी चीज़ें दिखाएंगे बंटी बेटे तुमको। उस समय कलकत्ते का मौसम भी बस वाह, क्रिसमस की छुट्टियां भी होंगी। सामान बांधते हुए पापा कह रहे हैं और पापा के भीतर से एक और पापा उभर रहे हैं। कलकत्ते में तुम्हें वो घुमाएंगे बेटे की बस, हर इतवार को पिकनिक पर और रोज़ शाम को सैटरडे क्लब। जाते ही तैरना सिखा देंगे, बस फिर रोज़ तैरना सीखोगे तो। अब लड़कियों वाले खेल नहीं। और शाम को बालकनी में बैठे बैठे उसकी आंखों के सामने दूर दूर तक फैली हुई कोलतार की सड़कें एकाएक लहराने लगती और उन पर दौड़ती हुई ट्रामें, बसें, दौड़ते भागते ढेर ढेर आदमी मछलियों में बदल जाते, पानी को चीरते हुए तीर की तरह इधर से उधर तैरते। अरे तुम इतना चुपचाप क्यों रहते हो बच्चे? ऐसे गुमसुम रहकर मन कैसे लगेगा? आओ मेरे साथ भीतर आओ, चीनू के साथ खेलो, उसे प्यार करो, तभी तो तुम्हें भैया कहेगा। और तभी इस आवाज़ को तैरती हुई एक और आवाज़ तैर जाती, बंटी भैया मैं भी कहानी सुनूंगा। तुम लेटो तो बिस्तर लगा दें, शायद पापा पूछ रहे हैं। एक क्षण बंटी ने पापा की ओर ऐसे देखा मानो कुछ समझ में नहीं आ रहा हो। सचमुच आजकल इतनी चीज़ें एक साथ घुल मिल जाती हैं कि कुछ भी समझ में नहीं आता। तुम लेटोगे? शायद उसे गुमसुम देखकर पापा ने फिर पूछा। बंटी ने धीरे से नकारात्मक सिर हिला दिया और सरक कर खिड़की पर दोनों हथेलियां रखीं और उस पर अपनी ठोड़ी टिका ली। आंखों के सामने दूर दूर तक फैले हुए हरे भरे मैदान बिखर गए। बड़े बड़े पेड़ और छोटी छोटी झाड़ियाँ, बिजली के खंभे और उनमें बंधे हुए तार। कभी ऐसा लगता जैसे सबके सब उसके साथ साथ दौड़ रहे हैं, दौड़े चले आ रहे हैं। कभी लगता बस वो दौड़ रहा है, बाकी सब छूटते चले जा रहे हैं। उसने गर्दन निकाल कर देखा, सचमुच सभी तो पीछे छूट गए, कोई साथ नहीं दौड़ रहा, सब जहाँ के तहाँ खड़े हैं, बस वही आगे आगे जा रहा है। फिर ऐसा क्यों लगता है कि साथ साथ सब दौड़ रहे हैं? मन हुआ पापा से पूछ ले। जरा सी गर्दन घुमाकर देखा पापा किताब पढ़ रहे हैं। हम्म।
शायद ऐसा ही होता होगा। देखते ही देखते झाड़ियों और पेड़ों से भरे हुए उन मैदानों में सड़कें उभर आईं। लंबी लंबी भीड़ भरी एक दूसरे को काटती हुई सड़कें। बंटी की टैक्सी दौड़ी चली जा रही है। बंटी कसकर पापा की उंगली पकड़े चारों ओर देख रहा है। नई जगह आने का डर और नई नई जगह देखने की खुशी। देखा, इतने ऊंचे ऊंचे मकान होते हैं यहाँ। बंटी गर्दन ऊंची करके देखता। ये डबल डेकर बस है दो तल्ले की। जब वो बैठेगा तो ऊपर जाकर बैठेगा। ऊपर की बस कैसे चलती होगी? ये ट्रॉम है, रेल की पटरी पर चलती है। ये मैदान है, इतना बड़ा, इतना बड़ा। ये अपना घर है। सीढ़ी चढ़कर एक गलियारे में खड़े पापा बटन दबा रहे हैं। बंटी दरवाजे पर लगी नेम प्लेट देख रहा है। इस समय उसके और पापा के अलावा वहाँ कोई नहीं है। फिर भी उसने पापा की उंगली पकड़ रखी है, उतनी ही कसकर। इस नई जगह में पापा को छूकर, पापा को पकड़कर कैसा भरोसा भरोसा लगता है, जैसे खट से दरवाज़ा खुला और बंटी की नज़रें नीची हो गईं। अरे आ गए तुम, मैं सोच रही थी शायद एक आध दिन की और देर हो जाए इस बार। एक औरत की आवाज़। नीची नज़रों से सिर्फ पंजों का थोड़ा सा हिस्सा, चप्पल और साड़ी का बॉर्डर दिखाई दे रहा है। पहली बात मन में उभरी, ये मम्मी नहीं है। मम्मी के पैरों को खूब पहचानता है, उनकी चप्पलों को भी और उनकी साड़ियों के बॉर्डर को भी। ओहो, ये हैं बंटी साहब, तुम तो बहुत प्यारे प्यारे हो भाई। और एक बाह पूरी पीठ को घेरती हुई उसके कंधों पर आ टिकी। नए सिरे से फिर उभरा, नहीं ये मम्मी नहीं है। मम्मी की बाहें, मम्मी का छूना और एकाएक ही बड़ी ज़ोर से मम्मी की याद आने लगी। पापा की उंगली की पकड़ और ज़्यादा कस गई। हमारे पास आओ बच्चे, इतना शर्मा क्यों रहे हो? बच्चे, झट से बंटी की नज़रें ऊपर उठी। सामने जो चेहरा था उसमें दीपा आंटी का चेहरा मिलजुल गया। फिर धीरे धीरे सामने वाला चेहरा खूब साफ होकर उभर आया, मुस्कुराता हुआ चेहरा, पर दीपा आंटी से अलग, मम्मी से भी अलग। नज़रें फिर झुक गईं। वो पापा से और ज़्यादा सट गया। पापा रास्ते में जिस मीरा की बात कर रहे थे वो यही हैं शायद। बंटी को अब इन्हीं के साथ रहना होगा। बहादुर, चीनू को इधर लाओ। एक लड़का गोद में एक गोरे गुदगुदे से बच्चे को लेकर भीतर आया। चीनू बेटा, पापा ने हुमस कर बाहें फैलाईं और उस बच्चे को गोद में ले लिया। बंटी बेटा, पापा क्या सबको इसी तरह गोद में लेते हैं? बंटी, ये तुम्हारा छोटा भाई है चीनू, खेलोगे इसके साथ, खूब हंसेगा। तो बंटी को एक बार फिर फूले फूले गाल वाला चेहरा देखने की इच्छा हो आई। उसने आंखें उठाकर देखा तो उस चेहरे के पीछे कहीं अमी का चेहरा भी उभर आया। ये अमी है तुम्हारा छोटा भाई। और साथ ही ख्याल आया, जोत क्या कर रही होगी इस समय? आओ तुम्हें घर दिखा दें, ये तो बैठने और खाने का कमरा हो गया ना, और ये देखो सोने का कमरा। तब उस नीले कमरे से अलग करके ही इस कमरे को देखना पड़ा। डॉक्टर साहब पापा से लंबे हैं।
सोने के कमरे से जुड़ा हुआ ये छोटा सा कमरा अब से ही तुम्हारा कमरा होगा। बंटी छोटा तो बंटी का कमरा भी छोटा। और ये बालकनी, यहाँ खड़े होकर कलकत्ते का शोर शराबा देखो। और घूमकर वो फिर बैठने वाले कमरे में आ गए। बस हो गया घर, इतने से घर में रहते हैं सब लोग, कोई खुली जगह भी नहीं। और इतने दिनों से मन में बसा हुआ लंबा चौड़ा कलकत्ता, कलकत्ते के ऊंचे ऊंचे मकान सब जैसे एक क्षण में ही अड़ा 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 धम हो गए। खाने की मेज पर बैठे हैं सब। बंटी वैसे ही चुपचाप नजरें नीचे किए हुए। आज तो तुम्हारे पापा को ऑफिस जाना था, सो जल्दी जल्दी में कुछ भी बना दिया। अब तुम हमें बता दो बच्चा, तुम्हें क्या क्या पसंद है, क्या क्या खाते हो, फिर वही सब बनाया करेंगे, वे बोल रही हैं। बंटी चुप। बता दो बेटे, शर्माते नहीं, ये तो अपना घर है, अपने घर में कैसा शर्माना। अरे ये अपना घर छोड़कर दूसरों के घर खेलने जाएंगे कैसे? अपने घर जैसी लाट साहबी करने को कहाँ मिलती है? कैसी मार खाकर आए हो बंटी भैया, तुम तो बस अपने घर के ही शेर हो। और वो चार कमरे का बंगला नुमा घर अपने लहलहाते बगीचे के साथ आंखों के सामने तैर गया। पीछे के आंगन में तुलसी के चबूतरे पर टिमटिमाता हुआ दिया, फूफी के हनुमान जी। वहाँ अपना घर होगा बेटा, अपने लोग। तो वो लहलहाता बगीचा एक सूखे बंजर अहाते में बदल गया और छोटा सा घर फैलता ही चला गया, फैलता ही चला गया। ये नीम का पेड़ बाबा ने अपने पापा के जन्म के साथ लगाया था और दोनों घर एक दूसरे में डूबने उतराने लगे और फिर धीरे धीरे सब गायब, बस काले काले धब्बे, गोल गोल अंडा। बंटी कुछ खाओगे बेटे, निकाल दें तुम्हें? बंटी चौंका, पता नहीं पापा कब से उसके पास खड़े खड़े उसका कंधा झकझोर रहे हैं। गर्दन भीतर की तो देखा बैठे हुए लोग किसी बात पर जोर जोर से बहस कर रहे हैं। वो तो सुन ही नहीं रहा था, बाहर के कान बंद थे शायद। भूख लगी है? नहीं। पापा उसी के पास बैठ गए, बाह में समेट कर उसे अपने से सटा लिया। बंटी तुम इतने सुस्त सुस्त क्यों हो बेटे? तुम इस तरह उदास होते हो तो हमें अच्छा नहीं लगता है। बंटी ने पापा की ओर देखा, पता नहीं उसकी आंखों में आंसू हैं या पापा की। बंटी बेटा पढ़ने जा रहा है हॉस्टल में, बहुत होशियार बनकर आएगा वहाँ से। कितनी कितनी तो चीज़ें सिखाते हैं वहाँ पर, तुम तो क्या क्या बोले चले जा रहे हैं पापा। बस वो सुन रहा है पर समझ कुछ नहीं रहा, पता नहीं क्या हो गया है उसे आजकल, कुछ समझ में ही नहीं आता। उस दिन भी पापा की कोई बात समझ में नहीं आई थी शायद, तभी तो सब गड़बड़ हो गया। उसे एडमिशन के लिए इम्तहान देने जाना था और पापा कह रहे थे, देखो घबराना नहीं, जो लिखने को दें लिख देना और जो कुछ पूछे जवाब दे देना, झेपना शर्माना नहीं, बोल्डली एंड स्मार्टली। पापा के चेहरे पर रह रहकर मम्मी का चेहरा उगाता था और पापा की आवाज़ के ऊपर मम्मी की आवाज़, देख बेटे खूब सोच सोच कर करना और सवालों के उत्तर पेपर पर लिख लाना। फिर तैयार करते हुए एक का दाम दिया हो और ज़्यादा का पूछे तो गुणा करना और ज़्यादा का देकर एक का पूछे तो भाग।
खाना खिलाते हुए भी जिस भूमिखंड के चारों ओर पानी हो उसे द्वीप कहते हैं। बस के लिए खड़े खड़े भी अकबर दूसरे धर्मों का आदर करता था। उसने राजपूतों इस घर में पापा मम्मी बन गए। नहीं, मम्मी नहीं बने, बल्कि पापा पापा भी नहीं रहे। दूर रहते थे तो लगता था पापा बहुत पास हैं, पापा की हर चीज़ वो जानता है, पर पास रहकर लगता है पापा को जानता ही नहीं। दूर रहकर भी कई बार उसने पापा को फाइलों में डूबे हुए देखा है, ललाट पर तीन सल और खूब गंभीर चेहरा लिए हुए। कई बार वॉशबेसिन पर शेव करते और नाश्ते की मेज़ पर अखबार पढ़ते हुए पापा उसकी आंखों के सामने उभरे हैं, पर यहाँ जब पापा को मेज़ पर शेव करते हुए और दीवान पर लेटकर अखबार पढ़ते हुए देखता है तो ख्याल आता है वे शायद टीटू के पापा थे, वो शायद डॉक्टर साहब थे। इन पापा को तो भीड़ भरी ट्राम, पापा ने उसे बिठा दिया और खुद डंडा पकड़कर खड़े हो गए। बंटी की आंखें ही नहीं बल्कि रोम रोम जैसे पापा पर अटका है। वो सड़क की ओर भी नहीं देख रहा, कहीं पापा उतर जाएं और वो भीतर ही रह जाए तो। ट्राम तो रुकती है और खट से चल देती है। हर बार ट्राम जब चलती है तो उसे लगता है जैसे वो पीछे छूट गया है और डर के मारे उसकी सांस रुकने लगती है। मन हो रहा है उठकर पापा को पकड़ ले, पर अपनी जगह से हिला तक नहीं गया। पापा का हाथ पकड़कर वो उतर गया। फिर भी दहशत जैसी की तैसी बनी हुई है। कितनी भीड़ है सड़क पर, पर यहाँ के लोग क्या घरों में नहीं रहते, सड़कों पर ही घूमते रहते हैं। पापा को कसकर पकड़े रहने के बावजूद बराबर यही भय बना हुआ है कि पापा का हाथ छूट गया कि वो इस भीड़ में खो गया। इतने नए नए चेहरे, नए नए लोगों की भीड़, इतने सारे लोगों में पापा को ढूंढा जा सकता है? उसने पापा का कोट देखा, वो तो पापा के कपड़ों को भी नहीं पहचानता। हल्के सलेटी पर काले रंग का चारखाना, उसने कोट से गहरी पहचान कर ली। हरी बत्ती हो गई, चलो। याद रखना, लाल बत्ती पर कभी सड़क मत पार करना। वो उंगली पकड़े पकड़े ही सड़क पार कर गया। वो देखो, वो रहा तुम्हारा स्कूल। पता नहीं पापा किधर इशारा कर रहे हैं। बंटी के सामने तो अपना स्कूल तैर गया। आज कौन सा दिन है? शायद बुधवार। इस समय ज्योग्राफी की क्लास हो रही होगी। कौन पाठ पढ़ा रहे होंगे सर? महाराष्ट्र, बंगाल। वो तो बंगाल में ही घूम रहा है। देखो बेटे, डरना नहीं, अंग्रेजी बोल लोगे ना, खूब सोच कर लिखना। सर पूछ रहे हैं, what's your name dear? Arup Batra. Bunty को लग रहा है जैसे उसकी आवाज़ कांप रही है। You have come with your father? Bunty सिर्फ धीरे से सिर हिला देता है। What's your father? Bunty एक क्षण सर की तरफ देखता है, फिर नीचे देखने लगता है। समझ में ही नहीं आता है कि क्या कहे। टेल मी अरूप। पर जवाब तो नहीं आता, उसे मालूम ही नहीं। माय मम्मी इज़ प्रिंसिपल. जाने कैसे उसके मुंह से निकल जाता है और कहने के साथ ही वो खुद रुआंसा हो उठता है। सर हंस रहे हैं। बंटी को लग रहा है कि सर और ज़्यादा हंसें तो वो रो देगा। कागज़ पेंसिल देकर सर ने उसे बिठा दिया। Write a story in your own words, any story you like.
बंटी के सामने ढेर सारी कहानियाँ तैर रही हैं, मम्मी की कहानियाँ, फूफी की कहानियाँ, पर उन सबको कैसे लिखा जा सकता है? वो तो जवाब ही नहीं दे सका। सर ने क्या समझा होगा, पापा क्या कहेंगे? सामने फैले कागज़ पर आंसू टपक पड़ते हैं। शाम को वकील चाचा को आया देखकर एकाएक इच्छा हुई कि दौड़कर उनकी बाह में झूम जाए, जैसे पहले झूम जाया करता था, पर अपनी जगह से हिला तक नहीं गया। बस एक बार चाचा की तरफ देखा और नज़रें ज़मीन में गड़ गईं। अरे ये क्या बंटी, चुपचाप खड़ा है, देखो मैं तुमसे मिलने आया हूँ। चाचा ने पास आकर उसे गोद में उठा लिया और फिर जाने क्यों एकटक उसका चेहरा ही देखते रहे। चाचा की गोद में आकर बंटी को लगा जैसे चाचा अकेले नहीं आए हैं। चाचा के साथ बंटी का अपना पुराना घर भी आ गया है, बंटी की मम्मी भी आ गई हैं। और तभी ख्याल आया, पहले चाचा आते थे तो पापा की खबर लाकर देते थे, पापा की भेजी हुई चीज़ें लाकर देते थे। अब उसने बड़ी उम्मीद से चाचा की ओर देखा। अरे वकील चाचा आप? वे भीतर से आ गईं। क्या हुआ, दे आया टेस्ट, हो गया एडमिशन? चाचा ने बंटी को एकदम अपने से सटा कर बिठा लिया, पर उसका मन हो रहा है उठकर यहाँ से भाग जाए। नजरें हैं कि ज़मीन में धंसती चली जा रही हैं। कहाँ हुआ एडमिशन, कुछ किया ही नहीं, शायद नर्वस हो गया था कि वे बोल रही हैं। और तभी कहीं से उभर कर आया, फूफी आज हलवा बनाओ, बंटी बेटा सेकंड आया है तीनों सेक्शन में। लगता है वहाँ के स्टैंडर्ड और यहाँ के स्टैंडर्ड में बहुत फ़र्क है। ये तो बताते ही थे कि हमेशा क्लास में, पता नहीं अंग्रेजी की वजह से हो, वे ही बोले जा रही हैं और चाचा चुप हैं। चाचा चुप रहें और कोई बोले मतलब कुछ गड़बड़ है। बंटी का मन हो रहा है कि कहीं चला जाए। इस स्कूल में तो थोड़ी जान पहचान भी थी। अब आप ही इनसे बात करिए चाचा, मेरी तो बात ये सुनते ही नहीं, यो भी मेरा बोलना। बंटी को लग रहा है कि चाचा की नज़रें जैसे उसी पर गड़ी हुई हैं। मैंने इतना समझाया कि देखो अभी मत लाओ, पहले उसके एग्ज़ाम्स होने दो, छुट्टियों में लाकर यहाँ रखना, यदि हिल जाए उसका मन लग जाए तो यहाँ भर्ती करा देना, वरना बच्चे के साथ भी तो कितनी ज़्यादती है। पर इनको तो जैसे झक सवार हो गई, रात रात भर नींद नहीं आती थी। चाचा क्यों नहीं कुछ बोल रहे? पता नहीं वहाँ से भेज भी कैसे दिया इस तरह। मैं तो बाबा। और कसकर चीनू को उन्होंने छाती से लगा लिया। चाचा शायद बोलेंगे ही नहीं। बंटी झटके से उठा और बाहर बालकनी में आ गया। किसी ने उसे रोका नहीं, किसी ने उसे बुलाया भी नहीं। वो पापा से कहेगा कि पापा उसे वापस मम्मी के पास भेज दें। वो यहाँ रहेगा भी नहीं, यहाँ पढ़ेगा भी नहीं, वो अपने स्कूल में ही पढ़ेगा। पर बाहर के ढेर ढेर शोर में जैसे उसका अपना सोचना भी दब गया। धुआं उड़ाती हुई बसों का शोर, ट्रामों की टन-टन, मोटरों की पी पी, आदमियों का शोर, शाम का अखबार बेचने वालों का शोर, तरह तरह की चीज़ें बेचने वालों का शोर, कितना शोर हो रहा है चारों ओर।
अरे, ये तो स्टेशन आ गया। थोड़ी देर नीचे उतरोगे बेटा? पापा पूछ रहे हैं। बंटी ने सिर हिला दिया, पर पापा उतर गए तो लगा जैसे वो अकेला छूट गया है। नज़रें पापा के साथ साथ लगी चलने लगी। पापा हाथ में दोने लिए चले जा रहे हैं। लो खाओ, सामने समोसे और नमकीन सेब रखे हैं। बंटी खाने लगा। मिर्च तो नहीं लग रही ना? बंटी ने सिर हिला दिया। पानी दिया तो पी लिया। सीटी, हरी झंडी, फिर सीटी। गाड़ी धीरे धीरे सरकने लगी। प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म की सारी भीड़, सारा शोर पीछे छूटता चला गया। पापा फिर उसके पास आकर बैठ गए। उनका एक हाथ उसके कंधे पर आ टिका। अब बिल्कुल डरने की बात नहीं है बेटा, वहाँ कोई इम्तहान नहीं होगा। मैंने सारी लिखा पढ़ी कर ली है, बस अब तो सीधे क्लास में। पता नहीं कितनी बार पापा ये बात कह चुके हैं और हर बार मन ही मन उसने दोहराया है, my father is divisional manager. पापा की एक एक बात उसने रट ली है, पर हो सका। बंटी ने खिड़की पर ठोड़ी टिका दी और बाहर का कुछ भी तो नहीं दिखाई दे रहा, शायद भीतर की आंखें खुल गई हैं। अपने पास लिटाकर पापा समझा रहे हैं, यहाँ नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, मैंने हॉस्टल के लिए चिट्ठी लिख दी है। बंटी बहुत हिम्मत जुटा रहा है कि कह दे वो हॉस्टल नहीं जाना चाहता। रात भर वो जो सोचता रहा है सब कह दे, पर कुछ भी तो नहीं कहा जाता। हॉस्टल में तुम्हें अच्छा लगेगा, तुम्हारी उम्र के बच्चों को तो हॉस्टल में ही रहना चाहिए। अपने बराबरी के बच्चों के साथ पढ़ो, उन्हीं के साथ खेलो, उन्हीं के साथ रहो। वहाँ तुम्हें अच्छा लगेगा बंटी, वहाँ जोत है, अमी है, उनके साथ रहेगा। यहाँ अकेला अकेला कितना बोर होता है। प्रिंसिपल मेरे दोस्त हैं, लोकल गार्जियन रहेंगे, इतवार को अपने घर ले जाएंगे, उन्हें पापा ही समझना। तैरता हुआ डॉक्टर जोशी का चेहरा सामने से निकल गया। तो इन्हें पापा क्यों नहीं कहता रे? हॉस्टल की कितनी बातें पापा बता रहे हैं। बंटी दिमाग पर बहुत जोर लगाता है, पर फिर भी हॉस्टल की कोई तस्वीर उसके सामने नहीं उभरती। पहले पापा जब कलकत्ते की बातें बताया करते थे तो कलकत्ते की कितनी तस्वीरें उभरती थी उसके मन में, एक एक जगह की अनेक अनेक तस्वीरें। बंटी, तुम अपनी बनाई हुई तस्वीरें नहीं लाए बेटे। मीरा जानती हो ये बहुत बढ़िया पेंटिंग करता है, वकील चाचा को बनाकर देगा कि नहीं एक। तुम हॉबी की तरह बागवानी ले सकते हो, पेंटिंग ले सकते हो। कलकत्ते में तो बागवानी के लिए कोई गुंजाइश ही नहीं है, सारा शौक ही मर जाएगा। हॉस्टल में तो हॉबी, तस्वीरें, बागवानी, कलकत्ता, हॉस्टल सब एक दूसरे पर चढ़ते चले आ रहे हैं, एक दूसरे में घुलते जा रहे हैं। पापा और भी जाने क्या क्या बताते समझाते रहे, दुलारते थपकते रहे, और जब उसने आंखें मूंद ली तो उठकर अपने कमरे में चले गए। नींद में उसने देखा कि वो पापा की उंगली पकड़े पकड़े स्कूल से निकल रहा है और पापा डांट रहे हैं, गुस्सा हो रहे हैं। जोड़ बाकी के मामूली से सवाल तक नहीं आए। सारे समय उंगली पकड़े पकड़े रहते हो चिपकू कहीं के, तभी तो किसी के सामने बोला नहीं जाता। या तो लड़कियों की तरह रोओगे, शर्माओगे, या और उन्होंने उंगली छुड़ाकर उसे अलग कर दिया है। अलग होते ही बंटी जैसे भीड़ में खो गया है। बदहवास सा वो चारों ओर देख रहा है, दौड़ दौड़ कर लोगों को पकड़ रहा है, पर जिसे भी पकड़ता है वही धीरे से हाथ छुड़ाकर आगे चला जाता है। नए नए चेहरे, नए नए लोग, नई नई जगह। वह जोर से चीख पड़ा, पापा! बंटी, बंटी बेटा! किसी ने जैसे उसे गोद में उठा लिया है। उसका नाम कौन जानता है? चेहरा नहीं दिख रहा, सिर्फ आवाज़। डर गए बेटा, सपना देखा था, देखो मैं पापा। वो आंखें फाड़ फाड़ कर देख रहा है, सामने पापा का चेहरा दिखाई देता है। ये क्या, वो रो रहा है? नहीं, उसकी आंखों में नहीं, पापा की आंखों में आंसू हैं शायद। पापा ने उसे फिर से सुला दिया। कमरे में फिर से अंधेरा हो गया है, सिर्फ आवाज़ें तैर रही हैं। अंधेरे की आवाज़ें भी कितनी अलग तरह की होती हैं। क्या हाल हो गया है बच्चे का, कितना सहमा सहमा डरा डरा सा रहता है। कैसे नहीं भेजूं उसे हॉस्टल? जब यह सबसे कटकर रहेगा, अपने बराबरी के बच्चों के बीच में ही रहेगा, तभी नॉर्मल होगा। हो खर्चा, जैसे भी हो, जो भी हो। आप मेरी बात ठीक ढंग से समझ ही नहीं रहे हैं। ठीक है, मैं अब इस बारे में कुछ नहीं बोलूँगी। और फिर आवाज़ें भी अंधेरे में डूब जाती हैं। अब तुम सो जाओ, बाहर भी तो अंधेरा हो चला है। तो पहली बार ख्याल आया कि सचमुच बाहर तो बिल्कुल अंधेरा हो गया है। इतनी देर से खिड़की पर ठोड़ी टिकाए वो देख क्या रहा है। पापा ने खेस बिछाकर तकिया लगा दिया तो बंटी बिना एक शब्द बोले चुपचाप लेट गया। नींद नहीं आ रही हो तो किताब दें, पढ़ोगे लेटे लेटे? नहीं, बंटी को नींद नहीं आ रही थी, फिर भी उसने आंखें बंद कर लीं। आंखें बंद करते ही चारों ओर अंधेरा ही अंधेरा फैल गया और डिब्बे में बैठे नए नए लोग, पापा, सब उसमें घुल मिल गए। रंग बिरंगे तरह तरह के आकार के छोटे बड़े धब्बे उसके चारों ओर तैरते चले जा रहे हैं, अलग अलग एक दूसरे में मिलकर। फिर दृश्य, फिर तस्वीरें एक दूसरे को काटती हुई, एक दूसरे को धकेलती हुई। पापा जल्दी जल्दी खाना खाकर ऑफिस चले गए हैं और बंटी अकेला रह गया है। यूँ घर में वे हैं, बहादुर है, उसकी गोद में लटका हुआ गुदगुदा चीनू है, फिर भी उसे लग रहा है जैसे पापा उसे अकेला छोड़ गए हैं और ये नया घर और भी ज़्यादा नया हो गया है। बंटी कहाँ जाए, कहाँ बैठे, क्या करे? जहाँ जाता है, जहाँ बैठता है, वही जगह जैसे उसे अपने से परे धकेलती है। पापा क्या रोज़ इसी तरह छोड़कर चले जाया करेंगे? वो तो सोचता था वो होगा, पापा होंगे और रोज़ घूमना होगा। बच्चा, तुम्हारे खिलौने, किताबें वगैरह निकाल दें, खेलो पढ़ो। वहाँ छुट्टी के दिन अपनी मम्मी के साथ क्या किया करते थे? जाने क्यों हर बार दीपा आंटी याद आ जाती हैं।
वे मम्मी की उस घर की बातें पूछती जा रही हैं और उसके सामने मम्मी, जोत, अमी, डॉक्टर साहब कोठी घूमते चले जा रहे हैं। क्या बताए, कहाँ से शुरू करे, उससे कुछ नहीं बोला जाता। चलो तुम हमसे बात नहीं करते तो खेलो। खिलौने, बंदूक, किताबें सब बंटी के सामने रखे हैं, पर बंटी बैठा है वैसे ही चुप। इस नए घर में आकर उसकी अपनी चीज़ें भी जैसे नई सी हो गई हैं। आओ हम खेलें तुम्हारे साथ। वे चीनू को लेकर पास आ बैठी हैं। चीनू प्रसन्न हो होकर खिलौनों को इधर उधर पटक रहा है। ख्याल आया वो अमी को अपने खिलौने नहीं लेने देता था। चाबी की मोटर जूं करती हुई निकल गई। फ्लाइंग प्लेट लाल पीली रोशनी दिखा दिखा कर घूम रही है। चीनू किलकारी मार रहा है। चीनू देख वो गिरा, चीनू देख। और चीनू के साथ साथ वे भी हंस रही हैं। एक एक खिलौना चीनू को चला चला कर दिखा रही हैं। बंटी बालकनी में खड़ा है, सामने की भीड़ भाड़ शोर शराबे में डूबा हुआ। ढेर ढेर आवाज़ें हैं पर कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ढेर ढेर शक्लें हैं पर कोई पहचानने में नहीं आ रहा है। और सबके ऊपर है ये बात कि पापा शाम को आएंगे। शाम को पापा आए हैं। कैसे रहे बंटी, क्या किया सारे दिन बेटे? जवाब वे दे रही हैं। सारे समय बालकनी में बैठा रहा, बिल्कुल नहीं बोलता। मैं तो खेलने भी बैठी पर सच मुझे तो तरस आने लगा। और इस चीनू को देखो, पाँच बजे से ही आंखें फाड़ फाड़ कर चारों तरफ ऐसे देखता है जैसे कुछ ढूंढ रहा है, बस तुम्हें ढूंढता है। ये तो अब बिल्कुल तुम्हें बहुत मिस करने लगा है। उन्होंने चीनू को पापा की गोद में लाद दिया। वो हंस रहा है, पापा के बाल नोच रहा है। ले भैया के गाल नोच। पापा ने चीनू को बंटी की ओर मोड़ दिया तो चीनू बंटी के गाल नोचने लगा। लो प्यार करो इसे, इससे खेलो, इससे दोस्ती करो बेटे। तो बंटी ने उंगलियां उसके गुदगुदे गालों पर फिरा दी। चीनू ने पापा की गोद में खड़े होकर पापा के कान पकड़ लिए। चीनू हंस रहा है, वे हंस रही हैं। ये तुम्हारे कान खींचकर तुम्हें ठीक करेगा। पापा भी हंस रहे हैं। बंटी चुपचाप उठकर बालकनी में चला गया। जगमगाती बत्तियां, लाल नीले पीली नियॉन लाइट्स, रात में जैसे सड़क बिल्कुल बदली हुई लग रही है। चीज़ें इतनी बदल कैसे जाती हैं? फिर वही प्रश्न, अकेले में डरोगे तो नहीं, सो जाओगे ना? बंटी का मन हो रहा है कि कह दे, वो बहुत बहुत डरेगा। इस घर में तो वो अकेला सो ही नहीं सकता। वहाँ तो फिर भी अमी और जोत थे, यहाँ तो वो सारे दिन भी एक तरह से डरता ही रहा है। पता नहीं कैसा कैसा डर। अरे बंटी अपना बहादुर बच्चा है, कोई लड़की है जो डरेगा? ना हो तो बहादुर भी यहीं सो जाएगा। क्यों बच्चा, ठीक है ना? और बीच का दरवाज़ा खुला रहेगा बेटे, हम लोग तो उधर हैं ही। वे और पापा ही बोले चले जा रहे हैं, बंटी तो कुछ बोल ही नहीं पाता। सो जाओगे ना? बंटी ने एक बार पापा की ओर देखा। पापा के साथ उनका चेहरा भी था और बंटी ने धीरे से कह दिया, हाँ।
बहादुर तो पड़ते ही सो गया, पर बंटी जैसे कंबल के नीचे भी कांप रहा है। अपने अपने पलंग पर सोते हुए अमी और जोत उस कमरे से आया हुआ रोशनी का टुकड़ा, बातों के टुकड़े सब जैसे पकड़ने की कोशिश कर रहा है। खट, उधर की बत्ती बंद हो गई तो जैसे हाथ से वो रोशनी का टुकड़ा भी फिसल गया। जोत और अमी के पलंग भी जैसे कहीं अंधेरे में डूब से गए, सिर्फ आवाज़ें। और फिर बंटी जैसे बिल्कुल अकेला हो गया। गंदी बात, क्या पापा और ये भी? इच्छा हो रही है कि उठकर देखे। यही दृश्य अंधेरे में से जैसे चारों ओर लटक गया। जाने कैसी हिम्मत आ गई। दबे पैरों बंटी दरवाजे पर आ खड़ा हुआ। झांक कर देखा, अंधेरा घुप, कहीं कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। तभी एक ओर एक छोटा सा लाल तारे जैसा कुछ चमक उठा। लाल सुर्ख, क्या है ये? कौन बंटी? दौड़कर अपने बिस्तर में दुबक गया, पर बिस्तर में लेटकर भी बंटी का दिल धक धक कर रहा है। वो लाल लाल क्या चमक रहा था? पापा ने देखा तो नहीं? फिर वही बात, पापा अपने पास बिठाकर पूछ रहे हैं, एक बात कहें बेटा, मानोगे? बंटी नजरें पापा के चेहरे पर टिका देता है। तुम मीरा को क्या कहते हो? बंटी चुप। मम्मी कहोगे? बंटी डॉक्टर साहब को पापा कहा कर बेटे। और तड़ाक से दिया हुआ अपना जवाब ही कानों में गूंज गया, मेरे पापा तो कलकत्ते में हैं। और पर अब अब जैसे कोई जवाब ही नहीं सूझ रहा, वो सिर्फ पापा की ओर देखता रह गया। छोटी मम्मी ठीक है? तो आंखों के सामने जैसे मम्मी आकर खड़ी हो गई। बंटी की नज़रें झुक गईं। शर्म आती है? शर्म की क्या बात, मम्मी ही तो हैं। वहाँ की मम्मी वे, यहाँ की मम्मी ये, कहोगे ना? बंटी ने धीरे से हाँ कह दिया और कहने के साथ ही जैसे भीतर की आंखें रो पड़ीं। पापा पीठ थपथपा रहे हैं, उन्होंने कहीं देख तो नहीं लिया, लड़की की तरह रोते हो। बच्चे उठो बच्चे, बहुत दिन उगाया। बंद आंखों से बंटी सुन रहा है और भीतर ही भीतर सिकुड़ा जा रहा है, शर्म से, डर से, दुख से। अरे ये क्या पिस्सी कर दी? उसके बाद कुछ पता नहीं। शायद बहादुर कपड़े बदलवा रहा है। कमरे में सिर्फ आवाज़ें तैर रही हैं, उनकी आवाज़ें, पापा की आवाज़ें, बहादुर की आवाज़ें, और सारी आवाज़ों को चीरते हुए कहीं से दो हाथ आकर बिस्तरे को रजाई से ढक देते हैं। उसके चारों ओर शॉल लिपट जाता है, सब गुपचुप। बहादुर ये चद्दर धुलने डाल और गद्दे के उतने हिस्से को धोकर बाहर फैला दे। गद्दा बाहर फैल गया है और सड़क पर चलते हर आदमी को भी जैसे मालूम पड़ता जा रहा है कि अब बंटी कहाँ खड़ा हुआ करेगा। अपने घर में तो कभी कभी बिस्तर में सूसू नहीं की उसने, पर अब शाम को सब जैसे के तैसे हो गए। बस पापा का चेहरा जाने कैसे मम्मी के चेहरे की तरह हो गया है। खाने की मेज़ पर बैठे बंटी को बराबर लगता रहा कि जैसे पापा की आंखें भी उसकी प्लेट पर चिपक कर उसे घूरेंगी। उससे प्लेट की तरफ नहीं देखा जा रहा, उनकी और पापा की ओर भी नहीं देखा जा रहा। अपने में सिमटा सिकुड़ा वो बैठा है और बिना कहीं देखे ही लग रहा है जैसे अ ब स। एकाएक ही लगा जैसे उसे बहुत जोर से सूसू आ रही है।
ओह, पता लग गया। अभी कहीं भीतर ही हो जाती तो रेल में बैठे इतने आदमियों को भी मालूम पड़ जाता। कहीं हॉस्टल में भी हो गई तो? वो झटके से उठा। बाहर सारा डिब्बा रोशनी से भरा हुआ है। सामने बैठे हुए पापा किताब पढ़ रहे हैं। क्या बात है बेटे? पापा पूछ रहे हैं। पापा को देखकर पापा की आवाज़ सुनकर लगा जैसे वो पता नहीं कहाँ से। बाथरूम जाऊंगा। पापा उसके साथ बाथरूम तक चलते हैं। भीतर कोई है। वे दोनों बाहर ही खड़े हो गए। पापा ने एक सिगरेट जला ली और खिड़की की तरफ सरक गए। बाहर खूब अंधेरा। पापा ने सिगरेट का एक कश खींचा तो सिरा चमक उठा। लाल तारा। बाहर के गाढ़े अंधेरे में जाकर वो तारा टक गया। एक रहस्य था जो खुल गया। बंटी जैसे कहीं से हल्का हो आया। हिलती ट्रेन में बाथरूम जाने में उसे थोड़ा डर लगता है, पर हिम्मत करके घुस गया। अब खाना खाकर ही सोना। पापा टोकरी में से डिब्बे निकालने लगे। बंटी खिड़की में से झांकने लगा। स्याह अंधेरे में जुड़े हुए रोशनी के छोटे छोटे चौखटों की पूरी की पूरी कतारें उसके साथ साथ दौड़ी चली आ रही हैं। एक क्षण को बंटी का मन कहीं से पुलक आया। मन हुआ हाथ निकाल कर एक चौखटे को पकड़ ले। सिर आगे किया तो सामने वाले चौखटे पर ही एक काला सा धब्बा उभर आया। बंटी सिर हिला हिला कर, हाथ हिला हिला कर उसमें तरह तरह की आकृतियां बनाने लगा। जोत और अमी होते हुए तो उन्हें दिखाते। मन हुआ पापा को बुलाकर दिखाए, बेटे इधर ही आ जाओ। और खाते हुए बंटी ने पहली बार डिब्बे में बैठे हुए लोगों को देखा। डिब्बे को पूरी तरह देखा। लगा जैसे वो अभी अभी डिब्बे में घुसा है। ये मूंछ वाला आदमी उसके सर जैसा नहीं है। उसने एक पूड़ी और ली। सब्जी उसे अच्छी लगी। खाना खाकर वो पापा को भी रोशनी के चौकटे दिखाएगा। क्यों साहब, हॉस्टल का खर्चा कितना पड़ जाता होगा? तो इस आदमी को मालूम है कि यही करीब ढाई सौ के करीब। लेकिन और पापा ने बात बीच में ही छोड़ दी। हॉस्टल और रोशनी के चौखटों पर जैसे कहीं से एक धुंध की परत छा गई। लेटा तो साथ साथ दौड़ते हुए रोशनी के सारे के सारे चौखटे स्याह अंधेरे में ही घुल गए। वो चमकता हुआ लाल तारा भी डूबा और बंटी उस अंधेरे में डूबता ही चला गया। फिर उस अंधेरे में से ही एक और अंधेरा उभरा। सारा हॉल अंधेरा घुप, केवल आवाज़ तैर रही है। बंटी को अजीब सी धुकधुकी हो रही है। कैसा जादू होगा? देखते ही देखते एक बड़ा फीका हल्का सा प्रकाश फैला और सिर पर नीला आसमान तन गया। झिलमिल झिलमिल सितारे चमकने लगे। बंटी चकित जादू में बंधा हुआ। अलग अलग तारों के नाम और भी जाने क्या क्या, और धीरे धीरे वो भूल ही गया कि वो प्लेनेटोरियम में बैठा हुआ है। बंगाल का जादू, दिन में ही रात, छत में सितारे, सिनेमा वाले नहीं सच्ची मुच्ची के। बंटी पुलकित, उसने जादू देखा। प्लेनेटोरियम से विक्टोरिया मेमोरियल तक बंटी पापा के साथ छलांग लगा लगा कर चलता रहा। वहाँ वे बहादुर और चीनू के साथ बैठी हुई हैं। चारों तरफ ढेर ढेर लोग। यहाँ के लोग घरों में कभी बैठते ही नहीं क्या?
उन्होंने चीनू को पापा की गोद में बिठा दिया। मोशला पूड़ी, चीना बादाम, मुरमुरे और मूंगफली, धत तेरे की, ये भी कोई नाम हुए? बड़ी देर तक बंटी को जैसे हंसी आती रही। पास ही उगी हुई कदली की क्यारियों में कितनी घास फूस उगाई। बंटी गया और क्यारी को साफ करने लगा। छी छी, इतनी गंदी क्यारी। अरे बच्चा, वहाँ मिट्टी क्यों खोदा खादी कर रहे हो, हाथ गंदे हो जाएंगे। झट से बंटी ने हाथ खींच लिए। क्यारी बहुत गंदी थी पापा, पौधे खराब नहीं हो जाएंगे? उसने पापा को जैसे सफाई दी। पापा एक क्षण उसकी ओर देखते रहे, फिर उनका चेहरा जाने कैसा कैसा हो गया। बंटी ने कुछ गलत कर दिया? नहीं, पापा ने तो उसे गोद में बिठाकर प्यार किया। रात में सोया तो छत पर फिर तारे झिलमिलाने लगे। जमीन पर चाबी वाली मोटर दौड़ने लगी, फ्लाइंग प्लेन घूमने लगी, दो पहलवान बॉक्सिंग करने लगे, चीनू की किलकारियां गूंजने लगीं। हम भी चलाएगा साहब, हम भी चलाएगा। अपनी मिचमिची आंखों को झपकते खोलते बहादुर हर चीज़ को बड़े कौतुक से देखने लगा। हवा के बीच में ही कहीं मोगरा खिलाया तो कहीं डहेलिया। तुम बहस मत करो मीरा, इस बात पर कुछ भी मत कहो। एकाएक सारे तारे बुझ गए, मोगरा और डहेलिया गायब हो गए। सारा दृश्य जहाँ का तहाँ स्थिर हो गया। सिर्फ पापा की आवाज़ यहाँ से वहाँ तक गूंजती रही, गुस्से से भरी हुई आवाज़। मुझे किसी और स्कूल में कोशिश नहीं करनी, उसे हॉस्टल ही भेजना है। यहाँ घर में रखने के लिए मैं उसे नहीं लाया हूँ। मैं क्या जानता नहीं कि इस घर में। और फिर बातों के टुकड़े टुकड़े, एबनॉर्मल, महीना कैसे चलेगा, तुम्हारी जिद, मेरा तो कुछ कहना ही गलत। और फिर केवल आवाज़ें, बिना शब्दों की आवाज़ें, कभी जोर जोर की, कभी दबी दबी फुसफुसाती हुई, और फिर सन्नाटा। तो पापा उसे सचमुच हॉस्टल भेज देंगे? हॉस्टल भेजने के लिए ही यहाँ लाए हैं। सन्नाटा और ज़्यादा गहरा हो गया। बंटी ने अपने दोनों पैर सिकोड़ कर पेट से सटा लिए और दोनों हथेलियों को जांघों के बीच दबोच कर अपने को पूरी तरह समेट लिया। न्यू मार्केट की भीड़ भाड़, चहल पहल, बाजार नहीं जैसे कोई प्रदर्शनी हो। पापा के हाथ में लिस्ट है और चीज़ें खरीदी जा रही हैं, बंडल हैं कि बढ़ते ही जा रहे हैं। बंटी कभी दर्जी के यहाँ खड़ा नाप दे रहा है, कभी जूते वाले के यहाँ जूते पहनकर देख रहा है। एक साइज़ बड़ा ही दो, बच्चों को बढ़ते देर नहीं लगती। जूते, मोजे, बनियाइन, पैंट्स, शर्ट्स, जाने कितनी चीज़ें हैं। बंटी को सिर्फ पापा के साथ रहना है, अपना नाप देना है। चुनने का तो कोई प्रश्न ही नहीं। कपड़ा, रंग, डिज़ाइन, संख्या सब कुछ पहले से ही तय है। ये वाला नहीं वो वाला, नीला नहीं ब्राउन, बटन नहीं जिप, एक नहीं दो। मम्मी को तो वो परेशान कर देता था। लिस्ट पर टिक मार्क लगता जा रहा है। सूटकेस, अटैची, एयरबैग, हॉलडाल, सब पर बंटी का नाम पता। पता देखकर ही बंटी को मालूम हुआ कि पापा आजकल चौरंगी रोड पर रहते हैं। वो तो इसे अब तक एल्गिन रोड ही समझे था। बाहर की भीड़ भाड़ से लौटते तो घर बड़ा सुनसान सा लगता, एक अजीब सा सन्नाटा। कहीं भी वे पापा और बंटी बैठते, जाने कहाँ से बंटी के मन में अ ब स उभर आता।
उसके बाद बराबर लगता कि पापा की आंखें भी सब तरफ से बस उसे ही देख रही हैं, पर मम्मी की तरह पापा की आंखों को उसने कभी नहीं देखा, ना प्लेट में ना इधर उधर। मम्मी की आंखों को देखे भी कितने दिन हो गए। बंटी की सारी चीज़ों पर नाम टक गए। आज रात को टांग दूंगी, आज रात को ज़रूर टांग देना, इट इज़ अ मस्ट, मुझे मालूम है। और रात में बंटी बाथरूम जाने के लिए उठा तो देखा अपने चारों ओर ढेर सारे कपड़े फैलाए हुए नाप टाँक रही हैं। बंटी एक क्षण ठिठक कर देखता रहा। जा बेटे, तू जाकर खाना खा ले और सो जा, मैं सब कवर चढ़ा दूंगी। क्षण भर को दोनों चेहरे, दोनों दृश्य एक दूसरे में घुल मिल गए। सामान बंध रहा है, उसके पुराने कपड़े, उसके खिलौने, उसका बक्सा सब अलग अलग करके रख दिए गए। बंटी चुपचाप बैठा बस देख रहा है और कहीं उभर रहा है। ये सब खिलौने इस टोकरी में जमा दो बंसीलाल, ये सब बंटी की पसंद के खिलौने हैं। बंदूक नहीं आ रही तो हाथ में ले जाएगा, ये तो उसकी खास चीज़ है। बहादुर और चीनू उन खिलौनों पर जुटे हुए हैं। टैक्सी नीचे खड़ी है, बहादुर सामान उतार रहा है, सारा नया नया सामान। उसका नाम ना हो तो वो इनमें से एक भी चीज़ को पहचान भी ना पाए। वे नीचे खड़ी हैं, बहादुर चीनू को लिए खड़ा है, पापा पीछे सामान जमा रहे हैं। प्यार करवा कर और नमस्ते करके बंटी टैक्सी में बैठ गया। जाने कैसे मम्मी का चेहरा रह रहकर उनके चेहरे पर चिपक जाता है। पूरा का पूरा दृश्य किसी और दृश्य के साथ घुल मिल जाता है। कभी वे मम्मी बन जाती हैं, कभी वे वे रह जाती हैं। टैक्सी चली तो उन्होंने हाथ जरा सा ऊपर उठाकर हिला दिया। वे बहादुर चीनू सब पीछे छूट गए। एक क्षण को आंखों के सामने वो कमरा उभर आया जिसमें अभी अभी वो अपना सारा सामान और खिलौने छोड़ कर आया है। अब शायद वो कभी अपनी बंदूक नहीं चला पाएगा। बार बार उसे लग रहा है जैसे पापा उसे बाहों में समेट कर अपने पास खींच लेंगे, कुछ कहेंगे। नहीं, ऐसा तो मम्मी करती थी। पता नहीं क्यों पापा का, मम्मी का, उनका, सबके चेहरे एक दूसरे से गड़बड़ होते जा रहे हैं। हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्णा कृष्णा हरे हरे। जोर जोर से कहीं से गाने की आवाज़ें आ रही हैं। बंटी की आंख खुल गई। ओह, वो गाड़ी में है, गाड़ी शायद खड़ी है, डिब्बे में ही कोई गा रहा है। बंटी उठकर बैठ गया। दो लड़के लकड़ी की टिकटी बजा बजा कर गा रहे हैं, झूम झूम कर। पानी पियोगे बेटा? उसे उठा देखकर पापा ने पूछा। पापा के पूछने से ही लगा कि उसे प्यास लग रही है, शायद बहुत देर से प्यास लग रही है। पानी पीकर बंटी फिर सो गया। वे लड़के उतर गए, पर हरे हरे की आवाज़ जैसे सारे डिब्बे में भर गई है। हर तरफ से जैसे वही आवाज़ें आ रही हैं। संगीत की लय गाड़ी के हिचकोलों के साथ साथ बंटी जैसे कहीं गहरे में डूबता जा रहा है।
गाने की आवाज़ में ढेर ढेर आवाज़ें मिलती जा रही हैं, आवाज़ें आकार ले रही हैं। चालबे ना, चालबे ना, हाबे ना, हाबे ना, इंकलाब जिंदाबाद। कतार बांधकर हवा में मुट्ठियाँ उछालते हुए लोग आ रहे हैं, लाल झंडियाँ लिए। ये कम्युनिस्टों का जुलूस है, कलकत्ता जुलूसों का शहर है, पापा बता रहे हैं। बंटी रोज जुलूस देखता है और लोगों के साथ साथ खुद भी चिल्लाता है। उसने चालबे ना, हाबे ना सीख लिया है, बस मन ही मन में। रोज सोचता है कि वो भी जोर से चिल्लाएगा, हवा में मुट्ठियाँ उछालकर, चालबे ना, चालबे ना, पर एक दिन भी चिल्ला नहीं पाया। बोलो हरी हरी बोल, बोलो हरी हरी बोल, साथ में घंटी टुनटुना रही है। मरे हुए आदमी को यहाँ इसी तरह से ले जाते हैं, पापा ने बताया तो बंटी एक क्षण को सकते में आ गया। अनायास ही दोनों उंगलियां जुड़ गईं। स्काउट मास्टर ने बताया था कि डेड बॉडी को देखकर सैल्यूट करना चाहिए। मुंह भी खुला हुआ, मरा हुआ आदमी क्या जिंदा आदमी की तरह ही होता है? कहीं जिंदा आदमी को ही तो नहीं ले जा रहे? दो तीन दिन तक उठते बैठते सोते जागते हरी बोली गूंजता रहा, साथ ही एक अजीब सा डर। धीरे धीरे सारी आवाज़ें भी गायब हो गईं। वो पापा के साथ चला जा रहा है, एकदम नई और सुनसान जगह है। वो सामने तुम्हारा हॉस्टल है, पापा ने कहा तो बंटी की आंखें ऊपर उठ गईं। कहीं भी तो कुछ नहीं, तुम्हें प्रिंसिपल से मिलवा कर सबसे जान पहचान करवा कर शाम को हम चले जाएंगे। और पता नहीं बंटी को क्या हुआ कि पापा जाएं उससे पहले वही पापा को छोड़कर दौड़ पड़ा है। वो दौड़ता जा रहा है बिना पीछे मुड़े, बस आगे ही आगे, नदी नाले पहाड़ मैदान सब पार करता जा रहा है और फिर पता नहीं कहाँ गिर जाता है। सफ़ेद दाढ़ी, सफ़ेद जटा, खड़ाऊँ, कमंडल, एक साधु उसके पास खड़े हैं। वो डर नहीं रहा है। इन साधु को तो उसने कई बार देखा है पर याद नहीं आ रहा है कहाँ कब। तुम कौन हो बेटा, कहाँ से आए हो? बंटी याद करने की कोशिश कर रहा है पर जैसे उसे कुछ याद ही नहीं आ रहा है। बोलो बेटा, बताओ। वो बहुत जोर लगा रहा है। वो कहाँ से आया है, कहाँ से? और उसके मन में एक अजीब सी दहशत भरने लगी है। डरो नहीं, बताओ बेटा। वे उसका कंधा थपथपा रहे हैं। बंटी उठो बेटा, अब उतरना है। कोई उसे कंधों से पकड़े हुए है और वो याद करने की कोशिश कर रहा है कि वो कुछ जवाब दे सके। उसे गोद में उठाकर किसी ने खड़ा कर दिया। सफ़ेद दाढ़ी वाले चेहरे में से एक और चेहरा उभर आया, पापा। जल्दी से मुंह धो लो, नींद उड़ जाएगी। पाँच सात मिनट में ही स्टेशन आने वाला है। तो बंटी धीरे धीरे जैसे अपने में लौट आया। रेल का डिब्बा, डिब्बे में बैठे हुए लोग, सामान बांधते हुए पापा, सवेरे का उजास चारों ओर फैल गया था। पता नहीं क्या हुआ कि इतनी देर में मन पर रखा हुआ पत्थर जैसे एकाएक ही दरक गया और ढेर ढेर आंसू उफन आए। भीतर की आंखों में ही नहीं, बाहर की आंखों में भी। आंसू भरी आंखों के सामने डिब्बे की हर चीज़, बैठे हुए अजनबी लोगों के चेहरे पहले धुंधले हुए और धुंधले हुए और फिर एक दूसरे में मिल गए। पापा का चेहरा भी उन्हीं में मिल गया और फिर धीरे धीरे सारे चेहरे एक दूसरे में गड्ढ-मड्ड हो गए।
अभी आप सुन रहे थे मन्नू भंडारी जी का कालजयी उपन्यास आपका बंटी। बाल मनोविज्ञान का ये एक उत्कृष्टतम उपन्यास है। इसका ऑडियो बुक तैयार करके मुझे बहुत गर्व महसूस हो रहा है। आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मैं फिर मिलूंगी इसी तरह किसी उम्दा कहानी या उपन्यास के साथ। तब तक मुझको आज्ञा दीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।